जब इस पे कार्रवाई करी ना कि भाई आप कागज़ लेके आए उन पे टेस्टिंग करने के लिए 2017 में पहली बार एक बलेरो गाड़ी निकलवाई गई थी, जिसमें ये देखा गया था कि भाई अब असलियत में इन कागज़ों में कितना दम है। तो बैंक क्या करता है, बैंक जैसे ही उसके पास दस्तावेज पहुंचता है बैंक चुप हो जाता है। या तो वो चुप हो जाता है या वो इधर उधर की बातें करने लग जाता है। मतलब जैसे हम तो पूछ रहे हैं कि भाई तुमने हमारे साथ कोई फ्रॉड तो नहीं किया, हमको हमारी बात का जवाब दे दो। वो कहते हैं नहीं नहीं तुमने तो Loan लिया था, तुम्हें तो पैसे जमा कराने पड़ेंगे। ऐसे ही आपके साथ भी हुआ होगा। मतलब उसका जवाब ना, वो बात का जवाब नहीं दे रहे हैं जो हम उनसे पूछ रहे हैं, क्योंकि जो वो असली फ्रॉड है उसके बारे में आम जनता को तो पता ही नहीं है, और पता नहीं है इसलिए सारी की सारी गड़बड़ है। अब इसको समझने के लिए हमको, हम ज़्यादा इधर उधर की बातें करने की बजाय मोटा अगर इसी पे चर्चा करें तो जैसे पहले जो है जब ये बैंक नहीं थे रे, तो जो चलन में था ना सिक्का, वो जो आप पूछ रहे थे ना सिक्का क्या, सिक्का मतलब क्या, सिक्का मतलब पहले रुपया जो था वो सिक्के के रूप में ही चलन में था, नोट नहीं थे। नोट आए जब हमारे पास, अब जब रिजर्व बैंक आया या बैंक ऑफ इंग्लैंड की शाखा पहले आई थी, उस बैंक ऑफ इंग्लैंड जब चला गया तब हमारा भारत का रिजर्व बैंक बना। वो इसलिए बना ताकि लोगों को ये वहम रहे कि ये भारत का है। भारतीय रिजर्व बैंक नाम इसलिए रखा कि ताकि लोगों को ये वहम रहे कि ये भारत का है, जबकि असलियत में वो बैंक ऑफ इंग्लैंड की ही शाखा है।
इसका इंडिया नाम कब दिया गया?
1934 में 1934 में भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम आया।
चौंतीस में।
मतलब रिजर्व बैंक, मतलब इसमें
रिजर्व बैंक आया, भारतीय तो तब हुआ ना, या चौंतीस, भारतीय तो चौंतीस में हुआ, उससे पहले रिजर्व बैंक ही था ना।
है, हाँ भारतीय 34 में हुआ। उस उससे पहले रिजर्व बैंक नहीं था, बैंक ऑफ इंग्लैंड था।
बैंक।
बैंक ऑफ इंग्लैंड का ही से ही चलता था, मतलब रानी के ही सिक्के चलते थे ना। तो भारतीय रिजर्व बैंक बना जब, उसमें आ, मतलब रिजर्व बैंक का जो आरबीआई एक्ट 1934 है ना, reserve bank of India act 34 है, उसके तहत ये बना। अब इस पूरी प्रोसेस में जब ये बनता है तो जो उस टाइम रिजर्व बैंक बनने से पहले चलन में है सिक्के और रुपए, वो यूं के यूं 1934 वाले एक्ट में ले लिए गए। और वो पहले क्या थे उसको समझना बड़ा जरूरी है। भारत में ही नहीं पूरी दुनिया में जो चलन है पेपर करेंसी का, वो चलन है, पेपर करेंसी का नहीं, सॉरी, रुपए का जो चलन है वो स्टैंडर्ड के रूप में चलन है। अब इस बात को समझना, गौर से समझिएगा आप, क्योंकि ये थोड़ी सी टेक्निकल और मतलब ऐसी बात है जिसको ना कभी स्कूल में पढ़ाया गया ना किसी कॉलेज में पढ़ाया गया, तो हमारे लिए थोड़ा सा ये ऑड जैसी हो सकती है। आपने कभी वजन तो तोला ही होगा सब लोगों ने, थोड़ा थोड़ा वजन तराजू के साथ, मतलब उसके साथ नहीं जो आजकल की आती है वो नहीं, जो दोनों साइड जिसमें पलड़े होते हैं, उसमें क्या रहता है, जब हम किसी को घी देना है, मान लो फॉर एग्जांपल उसका डोलू ले आया अगला बंदा और उसके बर्तन में हमको घी डाल के देना है या कुछ भी तोल कर देना है, तो पहले हम डांडी करते हैं उसकी, हम हरियाणा में, में डांडी बोलते हैं उसको, आप पंजाबी में पता नहीं क्या बोलते हैं, उसका सम बराबर करते हैं।
हाँ तो
ਹਾੜ ਲੈਂਦੇ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾੜ ਲੈਂਦੇ ਆ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਸੀਗਾ ਹਾੜ ਲੈਂਦੇ ਆ।
हैं हाड़, हाँ तड़ा वेखना जेड़ा भी तुसी कहते हो, वो सीधा करके बिल्कुल उसमें ना ऐसा होता है कि अगर जो हल्का सा भी इधर उधर हो ना, तो चाहे गेहूं का दाना डालना पड़े, लेकिन बिल्कुल बराबर रखते हैं। और देने वाला बंदा जो है ना, वो देने वाला बंदा मतलब चाहे बाद में आधा चम्मच एक चम्मच की फालतू डाल दे, लेकिन शुरू में जो माप देना शुरू करता है ना, वो बिल्कुल जीरो से शुरू करता है। मतलब वो क्या कहता है कि डांडी नहीं मारनी भाई, बाद में तो फालतू देना दे दो। अच्छा, फिर कम तोलने वाले दुकानदार को मौत की सजा होती थी। उसका कारण क्या था कि अगर कोई आदमी एक किलो में एक ग्राम की ठगी करता है और दिन में वो अगर हजार किलो मतलब बेच देता है, तो एक किलो का तो माल खा जाएगा, वो सब पब्लिक का शोषण होता है उससे। यानी हजार ग्राम का मतलब है हजार ग्राम, एक किलो का मतलब हजार ग्राम, नौ सौ निन्यानवे ग्राम भी हो गया तो जनता के साथ ठगी हो जाएगी, अगर एक हजार एक ग्राम हो गया तो दुकानदार का नुकसान हो जाएगा। तो जो शोषण है किसी का भी ना हो, एक्सप्लॉयटेशन किसी का भी ना हो, इसके लिए जरूरी है कि हजार मतलब हजार। स्टैंडर्ड के साथ दुनिया में कोई भी छेड़छाड़ नहीं कर सकता। और स्टैंडर्ड इसलिए बनाया जाता है कि गड़बड़ ना हो, किसी का शोषण ना हो। मैंने किसी की हाइट नापनी है, मैं बलात से नापूं, मैं कहूं जी पंद्रह बलात है इस फलाने चीज की हाइट या लंबाई, एक छोटा बच्चा है उसके बीस बलात बन जाएंगे तो गड़बड़ हो जाएगी। पंद्रह मानने के बीस मानने, दोनों सच्ची है, झूठा कोई भी नहीं है। तो फिर इस करके स्टैंडर्ड बनाया, भाई एक मीटर बना लो, एक मीटर अमेरिका में भी उतना ही होएगा, एक मीटर इंडिया में भी उतना ही होएगा, चाइना में भी उतना ही, तो गड़बड़ होने के चांस ही खत्म हो गए। ऐसे ही समय का है, समय के अंदर भी यही है कि 60 सेकंड की एक मिनट और 60 मिनट का एक घंटा दुनिया में जहां चले जाओगे वही मिलेगा। इसी प्रकार से रुपया पूरी दुनिया में स्टैंडर्ड था कि रुपए का मतलब यह है, रुपए का मतलब था एक तोला चांदी और 10 रुपयों की बनती थी एक मोहर। मतलब आपने मतलब कुछ भी दिमाग में नहीं रखना है, हजारों सालों से जो चलता आ रहा था वो था एक रुपया बराबर एक तोला चांदी और 10 रुपयों का मतलब एक मोहर, और मोहर होती थी एक तोला सोना। इसका मतलब 10 रुपए बराबर एक मोहर, यानी एक तोला सोना 10 रुपए में आता था। तो एक रुपए में आएगा एक दशमलव एक छह छह चार ग्राम सोना, एक ग्राम सोना एक रुपए में, यानी एक दशमलव एक छह छह। समझ गए ना जी? ये स्टैंडर्ड हमारा सदियों से चलता आ रहा था। शेरशाह सूरी आता है 15वीं सदी में, उसने इस रुपए को लिखित रूप दिया पहली बार। उससे पहले रिटर्न में कहीं नहीं था, उससे पहले चलन में था, यूज करते थे। और रुपया आने से पहले जो चलन में था वो था, अ, बार्टर सिस्टम, जिसमें हम सामान को ही सामान के बदले देते थे। भाई ये चीज इतने सेर दाने के बराबर है, ये चीज इतने सेर गेहूं के चावल के बराबर है, ऐसा करके हम बार्टर में रखते थे। लेकिन बार्टर में दिक्कत क्या होती थी, किसी ने मेहनत की है 4 महीने, किसी ने मेहनत की 4 घंटे, तो वो 4 महीने की मेहनत को 4 घंटे के बराबर रख लेते थे, तो उससे शोषण होने के चांसेस रहते थे कि शोषण किसी का ना हो, इसलिए स्टैंडर्ड रख दो। और वो स्टैंडर्ड रख दिया था रुपया, और फिर वो सदियों से चलता आ रहा था, और उसको पहली बार लिखित रूप दिया शेरशाह सूरी ने। शेरशाह सूरी ने जो चल रहा था उसी को लिखित रूप दिया, कुछ भी बदला नहीं उसके अंदर, ये ध्यान रखिएगा। फिर अंग्रेज आए, अंग्रेजों ने जब बैंकिंग प्रणाली शुरू करी, क्योंकि अंग्रेज बैंकिंग इससे पहले पूरी दुनिया में चालू कर चुके थे, तो अंग्रेजों को पता था कि बैंकिंग एक ऐसा रास्ता है जिससे आप लोगों की पूंजी को लूट सकते हो बैंकिंग से। तो उन्होंने भारत में भी बैंकिंग चालू करी। अब क्योंकि भारत के जो लोग थे वो इंटेलेक्चुअल लोग थे और उनको मालूम था कि माप तोल में गड़बड़ नहीं हो सकती, स्टैंडर्ड में गड़बड़ नहीं हो सकती, तो उन्होंने स्टैंडर्ड के ऊपर लड़ाई लड़ने की जब सोची देखी अंग्रेजों ने कि यार ये लोग मान नहीं रहे हैं, तो उन्होंने जो शेरशाह सूरी ने स्टैंडर्ड बनाया था वो एज it is standard रख लिया अपने अपने नियम में, जो 1835 की बात कर रहा हूं, आरबीआई 1935 में आया, 1934 में आया, ये मैं 1835 की बात बता रहा हूं। जब बैंकिंग आती है, अंग्रेजों की बैंकिंग चालू होती है, रानी का रुपया चलता है, रुपए का वजन वही है, सिक्के का वजन वही है, फर्क सिर्फ क्या है कि उसके ऊपर फोटो किसकी है, बस। वो विक्टोरिया का सिक्का माना जाता है, लेकिन वजन भी उतना ही है, शुद्धता भी 100% है। अब जब यह होता है तो आपको जान के हैरानी होती है, पहली बार उन्होंने, अच्छा उसके बाद उन्होंने क्या किया, पेपर करेंसी, करेंसी छापनी स्टार्ट करी। करेंसी क्या थी बेसिकली? करेंसी एक रसीद थी, मतलब उसको हुंडी भी बोलते हैं कुछ लोग, कुछ लोग उसको रसीद बोलते थे। और वो खादी ग्रामोद्योग भी अपनी बनाता था, 5 रुपए की हुंडी, 5 रुपए की रसीद, और वो रसीद जो है वो उस रुपए में ही चलती थी, मतलब चांदी और सोने में। ये ध्यान रखिए, हाँ वो गारंटी थी।
गारंटी, गारंटी थी ना वो
वो गारंटी क्या थी कि ये रसीद जिसके पास भी है वो जाए और उतना ही सोना या चांदी अपना ले ले। उसमें सोने और चांदी में कोई फर्क था नहीं, क्योंकि सोने और चांदी की जो कीमत का अनुपात है वो एक अनुपात दस है।
था, अभी तो नहीं।
उस, उसी टाइम की बात कर रहा हूं मैं, वहीं की बात कर रहा हूं, उसी टाइम पे। अभी हम वहीं से चलेंगे तो यहां तक आएंगे। अब उसमें देखिएगा कि लूट कैसे होती है, इसको समझिएगा। तो जिस वक्त 1882 का पेपर करेंसी एक्ट आया है उससे पहले की बात बता रहा हूं मैं। 1 रुपए का नोट, 20 रुपए का नोट, 10 रुपए का नोट, कितने ही रुपए का नोट है, उस नोट के बदले में आपका सोना या चांदी दोनों रखे हैं। अब फर्क क्या है, आपने लेने हैं 7 रुपए तो आपको सोना नहीं मिलेगा, 7 सिक्के मिलेंगे चांदी के। आपने लेने हैं 11 रुपए तो आप एक मोहर ले लो सोने की और एक सिक्का ले लो, या फिर 11 सिक्के ले लो, कीमत में कोई फर्क है ही नहीं, क्योंकि 10 रुपए के बराबर एक मोहर है और कीमत भी एक अनुपात 10 की है उसकी, सोने और चांदी की। तो यहां किसी का कोई शोषण नहीं हो रहा है। अब आप सोचिए, मैं एक दिन, मैं उसी टाइम की बात कर रहा हूं जिस दिन 1882 का पेपर करेंसी एक्ट बनना शुरू होता है और पहली बार कूटकरण होता है। कूटकरण का मतलब है रुपए को डिवैल्यूएट करना, रुपए की वैल्यू कम करना। ये पहली बार होता है 1882 में। उसमें क्या होता है, जैसे मेरे पास 150 रुपए रखे हुए हैं, ध्यान रखिएगा इस टाइम पर रुपए का मतलब चांदी का रुपया है। और एक बात ये ध्यान रखिए, मुझे एक सवाल का जवाब दिए जरा, ये मैं बट्टा तोलने वाला हूं, मतलब मुझे घी तोलना है, सोने वाला जो किलो का बट्टा है वो ज्यादा अच्छा तोलेगा या लोहे वाला या लकड़ी वाला या पत्थर वाला?
सेम बराबर होगा।
मतलब बट्टा हमारा सोने का हो, चांदी का हो, लकड़ी का हो या खाली रेत हो, एक किलो मतलब एक किलो, चाहे वो कुछ भी हो, किस चीज का है इससे फर्क नहीं पड़ता है। इसलिए आपने ये नहीं याद रखना है कि वो रुपया चांदी का है कि सोने का है, समझ गए ना? रुपया रुपया है और रुपया स्टैंडर्ड है, उसकी वैल्यू को कम नहीं किया जा सकता। लेकिन उस दिन क्या होता है, एक मोहर के बराबर कितने रुपए हैं? दस। मैं घरवाली से बात कर रहा हूं कि भगवान घर में डेढ़ सौ रुपए रखे हुए हैं और कल जाके मैं इसकी मोहर ले आता हूं, कल जाके मैं इसका सोना ले आता हूं, तो कितनी मोहर आएंगी? पंद्रह मोहर। उसी दिन ऐसे संसद लगी हुई है और उस संसद में निर्णय होता है, अंग्रेज निर्णय लेते हैं कि भाई हम लोग एक स्टैंडर्ड बदलते हैं क्योंकि चलन में थोड़ा दिक्कत आ रही है, तो एक काम करते हैं, एक मोहर पंद्रह रुपए की कर देते हैं। एक मोहर पंद्रह रुपए की कर दी और कानून बना दिया कि एक मोहर पंद्रह रुपए की। तो मेरे घर में डेढ़ सौ रुपए में जब पंद्रह तोले सोना मिल रहा था, वो कानून बनते ही जब मैं अगले दिन बैग उठा के डेढ़ सौ रुपए लेके बैंक में जाता हूं या सुनार के पास जाता हूं या किसी के पास भी जाता हूं, तो मुझे कितनी मोहर मिलेंगी? दस। मेरा पांच तोले सोना गायब हो गया अचानक से ही, है ना? एक तिहाई सोना गायब पूरे भारत का। समझ गए बात आप? क्योंकि रुपया उतना ही पड़ा हुआ लोगों के पास, वो कागज करेंसी, पेपर करेंसी है ना, पेपर करेंसी में रुपया उतना ही पड़ा है, लेकिन उसकी जो वैल्यू है वो सीधा सीधा एक तिहाई मार दी डाउन, तो अपना देश सीधा तीन गुना गरीब हो जाता है एक ही रात में। नहीं समझे बात आप? और वो लेके गायब उतने रुपए का। अब ये उन्होंने छाप दिया और उस दिन के बाद से, ये ध्यान रखना, बिल्कुल लिखित में है पेपर करेंसी एक्ट अठारह सौ बयासी।
ये लिखित में है जो आप ये चीज लिखी हुई है।
अरे जो बात बोल रहा हूं हर चीज का दस्तावेज अपने पास अवेलेबल है, इसलिए ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूं, सारी दुनिया के सामने बोल रहे हैं, खड़े होकर बोल रहे हैं कि गलत साबित करो। बैंकों से सवाल पूछ लिए, आरबीआई से सवाल पूछ लिए, सब पूछ लिए, ठीक है। अब इसको समझिएगा एक दूसरे एंगल से, इसको समझिए सुनार के एंगल से। अब यहीं पर इसी दौरान जब मैं ये बात कह रहा हूं अठारह सौ बयासी में ही, इसको जरा बताइएगा एक रुपया कितने का हुआ? अगर पंद्रह रुपए एक तोला सोना है, एक तोला सोना पंद्रह रुपए का हो गया ना। अब एक तोला में, तोले में कितना वजन होता है?
दस ग्राम भी ज़्यादा ही है।
ग्यारह ना दस ग्राम तो दस ग्राम ही होता है, एक तोले में होता है जी ग्यारह दशमलव छह छह चार ग्राम सोना, यानी ग्यारह ग्राम छह सौ चौंसठ मिलीग्राम इतना सोना होता है पंद्रह रुपए में। जब इसको ग्यारह छह सौ चौंसठ को पंद्रह से भाग दोगे तो निकल के आएगा एक रुपए की कीमत निकल के आएगी सेवन सेवेंटी सेवन मिलीग्राम सोना। ठीक है, ये पेपर करेंसी एक्ट अठारह सौ बयासी बनता है। अभी इसको पूरी कहानी को बहुत गौर से सुनिएगा, क्लैरिटी आएगी कि लूट कैसे होती। पहली लूट समझ में आ गई ठक से। जिस दिन ये लूट होती है कि दस रुपए की बजाय पंद्रह रुपए की मोहर होएगी, उसी दिन सोने की कीमत तीन गुना बढ़ा दी जाती है। ठीक है, तो सोने और चांदी में डिफरेंस आना स्टार्ट हो गया। तो सोने के सिक्के को जब हम देखते हैं पेपर करेंसी एक्ट उन्नीस सौ, कॉइनेज एक्ट उन्नीस सौ छह में, तो वो सिक्का मिलता है चांदी का, और उधर से जब हम पेपर करेंसी एक्ट की बात करते हैं तो वहाँ स्टैंडर्ड है सोना। तो हम स्टैंडर्ड सोने को ही लेके चलते हैं, क्योंकि वो सिक्का तो चाहे कागज का हो चाहे बेशक लोहे का हो, हमें क्या मतलब है, सिक्का तो जिसका मर्जी हो, लेकिन एक रुपए का जो स्टैंडर्ड है वो सोना है, और पंद्रह रुपए का सोना एक तोला है तो एक रुपए का सोना सेवन सेवेंटी सेवन मिलीग्राम सोना है। ये डन होके वो पेपर करेंसी एक्ट बन जाता है और चलन में चालू होता है। उसी दिन कलकत्ता के अंदर बहुत घमासान विरोध होता है, क्योंकि उस वक्त कलकत्ता ही राजधानी है। दिल्ली राजधानी बाद में उन्नीस सौ आठ में बनती है, उससे पहले कलकत्ता ही राजधानी थी। तो कलकत्ता में बहुत विरोध हुआ, जिसमें लाठीचार्ज होकर के बुरी तरह से मारपीट करके आंदोलनकारियों को घर भेज दिया गया और मीडिया में कोई खबर नहीं छपी। तो दुनिया में, क्योंकि ये कलकत्ता में ही बना था, अधिनियम ही कलकत्ता में बना था, इसलिए दुनिया के, भारत के किसी और कोने पर यह खबर नहीं गई। संचार के साधन तो थे नहीं हमारे पास, तो हमारे पास खबर नहीं गई, तो हम लोगों को मालूम नहीं पड़ा कि अब आपका जो रुपया है उसकी वैल्यू क्या है। और हमें जो चीज जितने रुपए की आती थी, सोने में देखें तो वो उतना ही वैल्यू रहती है, लेकिन जब रुपए में देखें तो वो एक तिहाई कम हो गया, यानी एक तिहाई रुपया ज्यादा लगाना पड़ता है अब हमारे को। समझ गए ना? यानी अब वो महँगाई उसको बोलेंगे ना कि अब हमारे रुपए की क्रय शक्ति, खरीदने की पावर, परचेजिंग पावर कम हो गई है, तो इसलिए अब हम ज्यादा रुपया चाहिएगा उतना ही सामान खरीदने के लिए, यानी सोना ही खरीद लो समझो, तो अब ज्यादा रुपया चाहिए सीधा। अब उसी टाइम पर सुनार को रुपए बनाने का पूरा अधिकार होता था। अगर आपको ध्यान हो, हर गाँव में एक सुनार होता था लगभग, और सोने और चांदी के सिक्के उसके पास रखे होते थे। वो बना सकता था, बशर्ते कि उसके सोने और चांदी के सिक्के में कोई मिलावट ना हो। सौ परसेंट शुद्ध चांदी और सौ परसेंट शुद्ध सोने का सिक्का वो बना सकता था।
उसी टाइम पर पेपर करेंसी बनती है, उसी टाइम पर सुनार प्रोमिसरी नोट देना शुरू करता है। प्रोमिसरी नोट जिसमें वो प्रॉमिस करता है। मान लीजिए मैं आज लुधियाना में हूं, मुझे चंडीगढ़ कुछ सामान खरीदने जाना है, तो मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो मैं पाँच हज़ार रुपये लेकर के जाऊं झोले में डालकर, क्योंकि उस टाइम पर सिक्के हैं, रुपए का मतलब तो सिक्का है, कॉइन है, तो पाँच हज़ार रुपये मैं झोले में डाल के ले जाऊं, या फिर सोने की मोहर डाल के ले जाऊं। या एक दूसरा ऑप्शन है कि मुझे सुनार कह रहा है कि तू यहां से प्रोमिसरी नोट ले जा और जाके चंडीगढ़ में वो प्रोमिसरी नोट दे देना, तो क्या होगा, वहां जाकर के तेरे को उसके बराबर का सोना मिल जाएगा, तो जाके ले लेना और अपना काम चलाना। तो मैं प्रोमिसरी नोट लेके चला जाता हूं। बाद में धीरे धीरे क्या होता है कि प्रोमिसरी नोट में दुकान पे जाने की बजाय मैं बैठा था, शेखो साहब के पास बैठा था, इधर रतन के पास बैठा था, भाई ऐसे ऐसे करके मैंने सामान लाना है, पहले मैं सुनार के पास जाके सोना लाऊंगा फिर मैं सामान लाऊंगा। तो फिर इन्होंने सलाह दी, सियाने लोग थे, इन्होंने कहा भाई एक काम करना, पागल है क्या, पहले सोना लेने जाएगा फिर सामान दुकानदार को ही दे दे, वो उस पर कौन सा तेरा नाम लिखा हुआ है, उस पर तो लिखा हुआ है जिसके पास भी ये पर्ची है, मैं धारक को सौ रुपये अदा करने का वचन देता हूं, मैं धारक को पचास रुपए अदा करने का वचन देता हूं। ये प्रॉमिस तो उसने धारक को कर रखा है, देवेंद्र को थोड़ी कर रखा है। तो पर्ची किसी के भी पास हो उसी को सौ रुपए मिल जाने हैं वहां से, समझ गए ना, समझे? तो फिर मैं क्या करता हूं, मैं कहता हूं यार आइडिया तो बढ़िया है, पता नहीं चलेगा कि नहीं चलेगा, दुकानदार तो जो है वो सोना में ही ट्रेड करता है। मैं जाके अपनी पर्ची दुकानदार को दे दी। दुकानदार एक बार हिचकता है, फिर कहता है चल देख लेंगे भाई। मैं कहा जी देखो अपना भाईचारा है, जबान है, नहीं चलेगी पर्ची, ये नहीं देगा तेरे को कोई, तो मेरे से मांग लेना, दोबारा दे दूंगा, ले आकर के मैं दे दूंगा। वो दुकानदार ने देखा, दुकानदार को भी सोना मिल गया उसके बदले में, तो सबको सोना मिल रहा है पर्ची के बदले। तो फिर उसके बाद चलन में पर्चियां ही आने लग गई। अब वो पर्ची को ही हम रुपया मानने लग गए, क्योंकि उस पर्ची पे रुपया देने का वादा लिखा हुआ है कि जिसके पास भी ये पर्ची है मैं उतने रुपए देने का वादा करता हूं। जैसे आप सरदार जी, आप देखो आपकी उम्र होनी साठ पैंठ के आसपास, हाँ जी साठ साल है जी। अब साठ साल की जो जितने भी बुजुर्ग हैं अपने, वो साठ साल के बुजुर्गों की बात देखोगे ना आप गौर से, कभी भी अपने गांव में जाओगे, पिंडों में बात करोगे एक दूसरे से, तो जो अपने बुजुर्ग है ना वो कभी भी सौ रुपया नहीं बोलते, वो हमेशा बोलते हैं सौ का नोट दियो भाई, ऐसे बोलते ना जी, दिए भाई पांच सौ का नोट, दिए भाई हजार का नोट, दिए भाई दो हजार का नोट। वो दो हजार रुपए कभी नहीं बोलते, वो दो हजार का नोट बोलते, क्योंकि उनको मालूम है कि ये नोट है और रुपया हमारा वहां सुनार के पास रखा हुआ है। सुनार मतलब आरबीआई।
समझ गए ना कि ये नोट है और ये नोट कैसे छपता है, ये नोट की पर्ची कब आती है? जब सुनार के पास रुपया रखा हो, उसी के बदले पर्ची मिलेगी ना। ये पर्ची है, ये प्रोमिसरी नोट है कि इसके बदले इतने रुपए का भुगतान बैंक करेगा। यहां पर सुनार बैंक है जो हमारे केस में आज के टाइम पर, लेकिन उस टाइम पर सुनार भी दे देता था ये पर्ची और बैंक भी दे देता था। तो 1934 में जितने भी बैंक थे ना वो सारे प्राइवेट थे। अगर आपको नहीं मालूम हो, बैंक सरकारी नहीं थे। बैंक सरकारी बने जब इंदिरा गांधी ने उनको नेशनलाइज किया। और इंदिरा गांधी की हत्या इसीलिए हुई थी कि सारा सिस्टम जो उन्होंने इतने 100 सालों में बनाया था ना, एक झटके में उसने देश का कर दिया वो। समझे ना बात? यहां एक बात समझिएगा कि जिसने भी गांव को पावर देने की कोशिश की है, जिसने भी रुपया समझाने की कोशिश की है, उसका हश्र वही हुआ जो सुभाष चंद्र बोस का हुआ, जो हिटलर का हुआ, जो सद्दाम हुसैन का हुआ, जो गद्दाफी का हुआ, जो अभी परवेज मुशर्रफ का हुआ, जो आजकल इमरान खान के साथ हो रहा है, जो राजीव गांधी का हुआ, सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फर्स्ट और seventy two, second, twenty, seventy second amendment के लिए, इकहत्तर, बहत्तर और तिहत्तरवीं अमेंडमेंट जो की थी उसके लिए राजीव गांधी की हत्या हुई थी। लोगों को लगता है आतंकी लोगों ने किया, ऐसा नहीं था, ठीक है ना। ले ये लोग इस्तेमाल करते हैं कि जब राजीव गांधी की हत्या के चक्कर में लिट्टे को फंसा लो और इंदिरा गांधी की हत्या में सिखों को फंसा लो।
ਅਬਰਾਹਮ ਲਿੰਕਨ ਦਾ ਵੀ ਹੋਇਆ ਸੀ।
अब्राहम लिंकन का भी हुआ था, जॉन एफ कैनेडी का भी हुआ था, और इसी मुद्दे पर बोलने वाले, अ, लाल बहादुर शास्त्री का भी यही हुआ था, और राजीव दीक्षित का भी यही हुआ था, हैं, नेपोलियन बोनापार्ट का भी यही।
ਨੈਪੋਲੀਅਨ, ਨੈਪੋਲੀਅਨ
यानी जिसने भी इस रुपए के साथ छेड़खानी करने की कोशिश की है, ये रुपया पूरी दुनिया में एक ही परिवार संभालता है, उस परिवार का नाम है रॉथस्चिल्ड परिवार।
ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦਾ ਵੀ ਹੋਇਆ ਜੀ।
भाई उस रंजीत सिंह जी का नहीं पता, ठीक है, समझ आई बात। अब आप सोचिए, जितना पैसा सुनार के पास रखा है उतने की ही पर्ची रिलीज होती है, और वो पता है सबको कि उसके बदले का सोना सुनार के पास रखा हुआ है। अब अचानक से आती है शादी एक घर में सुनार के, और वो कहती है घरवाली कि मेरा ये सोना रखो और मुझे पर्ची दो। और सुनार बोलता है कि तू पागल है भगवान, अपनी पर्ची चलती है यार, लोग अपनी पर्ची को ही सोना मानते हैं, तू घबराती क्यों है, तू बता तो कितना चाहिए तेरे को, भाई बेटी की शादी में कितना दे सकते हैं, तू जितना देना चाहती है बता तो क्या देना चाहती है। कि मेरे को तो 1 लाख देना है। वो तो फिर कोई चक्कर नहीं, ले 1 लाख की पर्ची ले जा, हजार हजार की पर्ची, पाँच सौ पाँच सौ की पर्ची, दस दस की पर्ची, बीस बीस की पर्ची सुनारी को पकड़ा दी। अब सुनारी जाती है बाजार में, बाजार में जाके बोलती है जी लो साइकिल दो, साइकिल के बदले पर्ची दे दी। अब दुकानदार क्या सोच रहा है, इसके बदले सोना रखा है, कोई चक्कर नहीं, जब मर्जी ले लेंगे।
अभी तो ऐसे ही सोचते हो, सौ का नोट है, सौ रुपए रखे हैं, जब मर्जी ले लेंगे। अब ये बात हमारे बुजुर्गों को पता थी, हमारे बुजुर्गों को यह मालूम था, वो उनको ने आपको बताया था, वो आपसे जिक्र करते थे। जब भी इस नोट का जिक्र होता था वो कहते थे कि सरकार उतने ही नोट छाप सकती है जितना सोना उनके पास रखा हो। वो कितना रखा अमाउंट नहीं पता थी बस उनको, उनको यह जरूर पता था कि इस नोट के बदले का सोना वहां रखा है और इस पे लिखा भी है कि मैं धारक को इतना रुपया देने का वादा करता हूं। तो अब क्या होता है कि वो पर्चियां जो सुनारी लेकर के आई, आप सोचो वो चाहे अनाज की बोरी लेके आई हो, वो चाहे साइकिल लेकर आई, घोड़ा गाड़ी लेके आई, घोड़ा खरीद के लाई, गायें खरीद के लाई, या घर खरीद लिया या मकान खरीद लिया, वो सोने के बदले खरीदा या कागज के टुकड़े के बदले? कागज के टुकड़े के बदले असली प्रॉपर्टी हमारी ले ली उसने, उसके बदले में सोना वहां नहीं है। लेकिन अगर वो दुकानदार अपना पैसा लेने जाता है, वो पर्ची लेके सुनार के पास जाता, सुनार के पास तो लाखों लोगों का सोना रखा हुआ है वहां, उसमें से पकड़ा देगा, उसको असली मानने लग जाएगा। नहीं समझे? वो पर्ची असलियत में नकली है, हम मान रहे उसको असली है, उसके बदले का सोना लेने जाएंगे तो थोड़े लोगों को सोना मिल भी जाएगा, लेकिन अगर सारी मार्केट लेने चली जाएगी तो नहीं दे पाएगा सुनार, फिर उसको भागना पड़ेगा, है ना। दस घर लेने चले जाएंगे, सौ घर लेने चले जाएंगे तो सारा सोना ला सकता है। अब भारत में क्या होता है, जब उन्नीस सौ चौंतीस का आरबीआई एक्ट बनता है तो आरबीआई एक्ट की धारा छब्बीस यह कहती है कि आरबीआई अपने पास जो सोने का स्टॉक होगा उसके बदले में ही नोट छापेगा, और जब भी मालिक अपने पैसा मांगने आएगा आरबीआई वो सोना देने का पैसा, पैसा मतलब सोना, वो जो स्टैंडर्ड है उसका, वो देने के लिए, मतलब अब मैं रुपया बोल रहा हूं तो समझ लो सोना है वो जो चलन में है, ये रुपया नहीं है, रुपये का प्रोमिसरी नोट है, रुपया वहां रखा हुआ है आरबीआई के पास। तो आरबीआई क्या कहता है कि छब्बीस धारा कहती है कि आरबीआई जिम्मेदार है रुपया देने के लिए। यानी आज आप अपना रुपया लगाओ, आप करके देखना एक काम, हमने बहुत से आवेदन लगाए, आप में से किसी ने लगाया दो हजार का नोट? आपको यह मालूम है दो हजार का नोट अभी भी चलन में है, पता है ना? लेकिन दुकानदार नहीं ले रहा आपका और बैंक ले रहा है। इतनी बड़ी फ्रॉड कर दिया कि हम लोगों को लगता है दो हजार का नोट चलन में नहीं है। दो हजार का नोट आज भी लीगल टेंडर है, मैं आपको बता दूं, और उसको कोई लेने से मना करता है अगर, तो उसको सजा हो सकती है।
हमारी करेंसी को लेने से कोई मना नहीं कर सकता, भारत की करेंसी को, लेकिन फिर भी एनी how हमने 2000 के नोट का कैलकुलेशन किया था। एक 2000 का नोट यदि हम बैंक में लगा देते हैं और ये कहते हैं कि हमें तुम्हारे से इसके बदले में 500 के या 100 के नोट नहीं चाहिए, हमें इसके बदले में हमारा रुपया चाहिए, हमारे रुपए का भुगतान करो, तो कैलकुलेशन करी थी पंद्रह सौ चौवन ग्राम यानी डेढ़ किलो सोना बनता है एक 2000 के नोट के बदले में। अब हमने आवेदन लगा दिया। कमाल की बात यह है, बैंक मैनेजर कहता है कि हमको मालूम ही नहीं है रुपया क्या है, और ना तो आरबीआई हमको पैसा दे रहा है और ना मना कर रहा है। कमाल की बात यह है, मना भी नहीं कर रहा। क्यों नहीं कर रहा मालूम है? क्योंकि आईपीसी की धारा 489, जो आपको शेखो साहब अभी जो मैंने बोला था, जो वो पढ़ा रहा था, आईपीसी की धारा 489 क ख ग घ अंग क्या कहती है कि यदि आपने जितना पेपर करेंसी एक्ट अठारह सौ बयासी में लिखा हुआ है उससे कम रुपए की वैल्यू बना दी तो तुमको जेल होगी। समझ गए बात आप? यानी आप रुपए का कूटकरण नहीं कर सकते। कूटकरण का मतलब है डिवैल्यूएट नहीं कर सकते, ठीक है। और अगर आपने कर दिया तो सात साल, दस साल आजीवन कारावास, जो भी उसका जैसा भी आपने किया है उसके लिए आपको सजा होनी तय है। ये जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताई बात एक, आपने ध्यान दिया हो अगर, जिसमें सुनारी लेकर के आ रही है सामान, ये आपने अपने जीवन में देखा कभी? नहीं देखा जी? हाँ जी, आपने देखा सरदार जी? ये जो मैंने कहा था कि सुनियारी जो है वो अपने नोट छाप के और सामान लेने चली गई बाजार में, ये वाली आपने देखा? आपने देखी सरदार जी? नहीं देखी? क्यों नहीं देखी आपने? आपने देखी है। आपने उन्नीस सौ अट्ठानवे के दौर में जब सतानवे, अठानवे, नब्बे में एलपीजी आया, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन आया, जिस वक्त मंदी आई थी दो हज़ार आठ में, उससे दस साल पहले, तो आपने एक चीज नोटिस नहीं करी कि दिल्ली से बड़े-बड़े लाले गाड़ियों में, उनमें अटैचियों में नोट भर के लाते थे और बोलते थे जमीन का रेट बोलो क्या है, और अपना रेट होता था, ये दो हज़ार चार पाँच में भी ऐसा होता था, अपना रेट जमीन का दो दो लाख रुपया, एक एक लाख रुपया जमीन का किला था, और वो गांव के ही आदमी को पकड़ के क्या बोलते थे, तू चार लाख में दे, तू पांच लाख में दिलवा, क्योंकि वो पर्चियां बना के ले आए। आप दोनों पर्चियों को असली रुपया मान रहे हैं ना।
नहीं समझे? वो नकली नोटों के बदले आपकी असली पूंजी ले रहे हैं। जमीन का रेट 25 लाख कर दो, आप 50 लाख कर दो, पिंड का आदमी थोड़ी खरीद सकता है 50 लाख का किला, लेकिन आपके खाते में ट्रांसफर तो करने में 2 मिनट लगते हैं। बैंक को कितना मिनट लगता है ट्रांसफर करने में? टक ला हो गया जी। आप जाओ पैसा लेने बैंक में, बैंक के पास 5 लाख के नोट भी नहीं है। बैंक बोलेगा जी कल आना, दोपहर बाद आना, कैश नहीं है जी, कैश कोई जमा कराएगा तो मिलेगा, बैंक के पास कैश नहीं है। तो तुम ये डिजिट कैसे ट्रांसफर कर रहे हो, तुम्हारे पास कैश नहीं है। कैश छोड़ो, अपना रुपया मांगने चले जाओ, 2000 के बदले के सोना नहीं देने को तैयार अपने को। कारण क्या मालूम है? आप खेल समझना पूरा, आपको पता चले। नोट कितने छप सकते हैं? जितना सोना है उससे बाहर अगर नोट छपे हैं तो वो नकली है। सोना कितना पड़ा है भारत के पास मालूम है? 796 टन सोना है सिर्फ। हम इसको 800 टन बोलते हैं। आरबीआई की वेबसाइट पे जाओगे, लाइबिलिटीज और एसेट में जाके सर्च करोगे, कितने टन सोना है? 800 टन। कीमत कितनी बनती है मालूम है? इसके हिसाब से कीमत बनती है इसकी 4.8 लाख टन, सॉरी 4.8 लाख करोड़। कितनी? लगभग लगभग 5 लाख करोड़। कितनी मानेंगे? लगभग 5 लाख करोड़ का सोना सरकार के पास है। तो कितने नोट होने चाहिए? 5 लाख करोड़ का ही नोट हमारे पास होना चाहिए। लेकिन नोट कितने मालूम है? 34 लाख करोड़ के नोट हैं इस टाइम भारत में चलन में। कितने जी? इसका मतलब लगभग 29 लाख करोड़ के नोट नकली है। हम जब अपना आवेदन लगाते हैं, हम बैंक से इतना ही पूछते हैं कि भाई जो तुमने हमको पैसा दे रखा है वो असली है कि नकली है, पहले ये बताओ। देखो भाई, अगर बैंक ने हमको नकली नोट नहीं दिया तो बैंक को सिर्फ इतना ही तो लिखना है ना कि मैंने तुमको नकली नोट नहीं दिया, मैंने असली नोट दिया हुआ है। भाई एक सिंपल सी बात है ना, इसमें कोई दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, इसमें कोई कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं। मैं बैंक से यह पूछ रहा हूं कि आपने मुझे असली नोट दिया है कि नकली नोट दिया है। अगर आपने नकली नोट दिया है तो तुम्हारे खिलाफ एफआईआर होनी चाहिए, क्योंकि वो हमारी आईपीसी की 489 धारा कहती है। और अगर असली दिया है तो मेरे असली के बराबर तो इतना सोना आता है, और तुम्हारे वाले असली, तुम्हारे वाले नोट के बराबर में तो सोना 60,000 का एक तोला आता है, बल्कि 10 ग्राम। नहीं समझे?
तुम्हारे वाले जो ये नोट हैं इसमें तो इतना सोना आता है और मेरा जो असली भारत का रुपया कानूनन है उसमें यह आता है। तो इसलिए तुम्हारा जो 5 लाख रुपए का Loan है ना, इस 5 लाख में जितना सोना आता है उतना ही मेरा 106 रुपए में आता है। और मैं पता होते हुए तुमसे नकली नोट में कारोबार नहीं करूंगा, क्योंकि मैं एक लॉ अबाइडिंग सिटीजन हूं। कानून के हिसाब से चलूंगा ना मैं, तुम्हारा घर का नियम थोड़ी चलेगा। मेरे जो कानून में लिखा हुआ बता दो, क्या तुमको पैसा डिवैल्यूएट करने का अधिकार किसने दिया? अब जैसे मान लो 4 आदमी, मैं आपको बताता हूं हमने जी क्या क्या ट्राई करके देख लिया। हमने गाड़ी लेके देख ली, लगभग 50-60 गाड़ियां हमारे पास हो गई हैं अपने पूरे Janta Sarkar Morcha के लोगों के पास। बैंक वालों को हमने सेकंड हैंड गाड़ियां भी लेके देखी, नई गाड़ी लेके भी देखी, आज तक हमारे किसी साथी ने एक इंस्टॉलमेंट पे नहीं करी है। हम आवेदन लगाते हैं, हम पैरा, पूरा पैसा देंगे, लेकिन पहले हमको ये बताओ हमको जो रुपया दिया वो नकली दिया कि असली दिया, बस। और अगर हमसे पैसा चाहते हो तो हम अपना लीगल मनी देंगे आपको। लीगल मनी लेने में आपको क्या दिक्कत है, क्या तकलीफ है जी बताओ। और यकीन मानिए आज तक एक भी आवेदन में बैंक ने हमसे ये नहीं कहा कि तुम लीगल मनी ही दे रहे हैं हम आपको, बल्कि एक 6 करोड़ का Loan था हमारा साथी का, उस 6 करोड़ के Loan में हमने क्या किया कि जोनल मैनेजर बुला लिए, जोनल हेड बुला लिए 4-6, एक जनरल मैनेजर आ गया, फिर ब्रांच मैनेजर आ गए। वो हमसे बात पूछ रहे हैं कि बात क्या है, तुमने देना बंद क्यों किया? हमने चिट्ठी डाल के बंद किया देना, क्योंकि हम ट्रायल कर रहे थे कि छोटे Loan में शायद बैंक इसलिए नहीं पूछ रहे हैं कि चल थोड़ा Loan है छोड़ो यार क्यों फालतू पड़ो। हम जब मोटे Loan में जाते हैं 6 करोड़ के Loan में, तो वहां हमने जब डाला तो वो बोलते हैं जी आप एक काम करो ना, आपकी बातें देखो हमारी समझ में नहीं आती। बैंक मैनेजर बोल रहा है ये, जोनल मैनेजर, वो बोलता है आपकी बातें हमारी समझ में नहीं आती, आप एक काम करो ना, जो आप कह रहे हो हमने आपसे नकली नोट दिए, मैंने कहा हाँ। बोलते हैं आप एक काम करो, जो नोट हमने दिए ना आपको वही दे दो हमको, भाई जो हमने दिए वही दे दो, आप असली मत दो। मैंने कहा एक काम करो जी मैनेजर साहब, बस यही बात लिख के दे दो कि हमने जो नोट दिए वही दे दो। कमाल की बात क्या है कि आप केवल डिजिट ट्रांसफर कर रहे हो, नहीं समझ आई? आप केवल हमको कागज का टुकड़ा पकड़ा रहे हो और बदले में हमारी प्रॉपर्टी को गिरवी रख रहे हो, असली प्रॉपर्टी। मतलब आपने हमको केवल डिजिट ट्रांसफर किया और हम पूरा दिन मेहनत करते रहते हैं और तुम्हारे को भरते रहते हैं और तुम्हारा भरता नहीं।
एक बार कैलकुलेट करके देखो, आपके आसपास जो जिसने भी Loan ले रखे हैं ना, किसी भी किसान ने Loan ले रखा है, चेक, किसी ने हाउस Loan ले रखा है, चेक करो, 20 लाख का Loan दिया था जी, 5 साल भरते हुए हो गए, अभी भी 24 लाख देने हैं।
कितना के
<laughs> और ये उतने के उतने खड़े हैं, मतलब ज्यादा हो जाते हैं उल्टा, ब्याज भी नहीं उतार पा रहे भाई साहब।
हो जाते हैं।
कैसे नहीं उतार पा रहे, ऐसा क्या कैलकुलेशन है? उसका रीजन है कि आपके रुपए की परचेजिंग वैल्यू, जो जो ये नोट छाप रहे हैं, आपकी रुपए की परचेजिंग वैल्यू घट रही है। तो आप कितना ही मेहनत कर लो, ये उधर छापते जाएंगे, आप पैसे बर्बाद होते जाओगे, आपके पास कोई रास्ता है ही नहीं बर्बादी के अलावा। क्या आपको मालूम है नोटबंदी कब हुई थी? 8 नवंबर 2016 को आरबीआई ने एक बयान दिया था उस दिन, उसने कहा था हमारे देश में 16 लाख करोड़ रुपए की पेपर करेंसी है, जिसमें से 14 लाख करोड़ रुपए 500 और 1000 रुपए की शक्ल में है, यही कहा था। और मोदी जी ने बयान दिया था कि जो कांग्रेस 70 साल में नहीं कर पाई, हम 5 साल में कर देंगे। और उसने किया कि 70 साल में पुरानी सारी सरकारों ने रुपए छापे 16 लाख करोड़, और आज चलन में है 34 लाख करोड़, यानी 5 साल में 18 लाख करोड़ रुपए की नकली करेंसी छाप चुका है वो। और छाप छाप के अडानी को, अंबानी को, बड़े-बड़े उद्योगपतियों को, सारी ई बीज कंपनियों को, ई कॉमर्स कंपनियों को अपने लोकल दुकानदार बर्बाद करने के लिए वो नकली पर्चियां बांट रहा है, ताकि आपने नया दुकान शुरू किया था तो आपने नया वेंचर शुरू किया था, आपने 20 दुकानों की चेन बना ली थी, तो अडानी आएगा, बोल कितना पैसा चाहिए तेरे को इसके बदले में, बोल कितना चाहिए तेरे को इस जमीन का, तो, तो एक बार मुंह तो खोलो कितना चाहिए, क्योंकि अगले छापने की मशीन खोल के बैठे हैं, बिना नियम के रुपए छाप के बैठेंगे, छापते रहो छापते रहो। हमसे टैक्स किस चीज का चाहिए अगर बिना नियम छाप रहे हो तो? नहीं समझे क्या भाई? अगर तुम छाप सकते हो तो हमसे टैक्स क्यों मांग रहे हो, हमसे रिटर्न क्यों मांगते हो? भाई हमारे को घर, घर लेने के लिए हमको तुमने ट्रांसफर किया, उतने ही छाप के रख लो अपने पास। क्यों जी, नहीं आ रही थी समझ बात? आपकी जमीनों की कीमत बढ़ क्यों रही है? पैदावार तो खराब हो रही है, उल्टा पेस्टिसाइड डाल करके, आपने केमिकल डाल के आपने जमीन तो उल्टी खराब कर रखी है, जमीन का पानी तो आपका खराब हो रहा है, फिर कीमत कैसे बढ़ रही है उसकी? असलियत में आपकी जो रुपए की परचेजिंग वैल्यू है वो घट रही है, क्योंकि वो नोट छापते जा रहे हैं, और ये बात हमको नहीं मालूम है।
अच्छा, तीन आंकड़े आपको मालूम पड़ गए। सोना कितना रखा है? 800 टन। कितने रुपए का? 4.8 लाख करोड़ का, यानी 5 लाख करोड़ का। नकली नोट कितने हो गए? लगभग 29 लाख करोड़। अच्छा, एक बात और बताओ जी, मैंने 100 करोड़ रुपया छाप दिया, गौर समझना, 100 करोड़ रुपया छाप दिया और जितने आप लोग बैठे हुए हो इन सब में बांट दिया। यहां से शुरू करते हैं कहानी को। 100 करोड़ मैंने खाते में लिखना है, 100 करोड़ आपको दे दिया, तो मेरी कॉपी में कितना लिखा हुआ है? 100 करोड़। बोल के बताइए, कॉपी में कितना लिखा है? आपके पास कितना है? मैंने बोला मैं 10% का ब्याज लूंगा साल के बाद में। अब साल खत्म होता है तो मैं आपसे कितना लेनदार हूं? 110 करोड़। कॉपी में कितना लिखूंगा? कॉपी में कितना लिखूंगा? आपके पास कितना है?
दस आएगा।
10 करोड़ आ सकता है क्या मेरे पास? जब वो है ही नहीं कहीं पर तो मेरे पास आएगा कैसे वो? इसका मतलब जिस भाई ने भी 10 करोड़ देना है और उसके पास देने के आखिर में, मतलब इन्होंने दे दिया, इन्होंने दे दिया, इन्होंने दे दिया, सबने दे दिया, आखिर वाला अब इनके पास पूरा नहीं था तो इन्होंने इनसे लेके दे दिया, इनसे लेके दे दिया, इनसे ले, आपस में ले दे के ही देते हैं ना। जमींदार आजकल कैसे करता है, जो आपने जो जमीन की वो लिमिट बनाई हुई है, जब 6 महीने बाद जमा कराने का टाइम आता है तो वो कहां से लाता है? रिश्तेदारी से, दोस्त से, भाई तू दे दे यार, महीने वास्ते दे दे, तू ब्याज ले ली है तो ना ले ली, ब्याज ब्याज फिर वापस दे दूंगा तेरे को महीने बाद या 15 दिन, ऐसे ही करता है ना जी। तो हम ऐसे करके एक दूसरे से ले दे के सारे दे देंगे, तो आखिर में जो 3 या 4 लोग बैठेंगे उनका 10 करोड़ वापस नहीं आएगा। तो दो ही रास्ते होंगे, या तो 10 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी बैंक जब्त करेगा, या 10 करोड़ रुपए वो कह देंगे हम नहीं देते, ना प्रॉपर्टी देते ना 10 करोड़ देते। मतलब वो 10 करोड़ रुपया कहीं है ही नहीं, तो या तो वो एनपीए होगा या वो प्रॉपर्टी जाएगी 100%। और किसके बदले में जाएगी? वो जो हवा में 10 करोड़ है, ये जो 100 करोड़ आपने दिए थे ये हवा में, भाई आप मेहनत कर रहे हो, आपका पैसा पैसा थोड़ी बना रहा है, और केवल जमीन है जो पैसा बनाती है, आपको यह पता होना चाहिए। और उनको जमीन चाहिए हर हाल में, समझ गए ना। जैसे फैक्ट्री है, फैक्ट्री पैसा नहीं बनाती है, फैक्ट्री लोहे को दूसरा रूप देती है, लोहा नहीं बनाती। लोहा बनाने का काम जमीन से ही होता है, जमीन से ही निकलेगा लोहे का अभ्रक, उसी को साफ करके लोहा बनेगा। जमीन से ही निकलेगा दाना। किसान है जो एक दाना डालता है उससे 40 दाने पैदा कर सकता है, 400 दाने पैदा कर सकता है, बाजरा है तो 4000 भी कर सकता है, समझे ना जी।
एक दाने का हजार दाना सिर्फ किसान बना सकता है, वो सिर्फ जमीन से हो सकता है। जितनी धातु निकलती है जमीन से निकलती है, पानी निकलता है जमीन से निकलता है। यानी जो असली संपदा है, जो असली मेहनत है, असली जो पूंजी है, वो केवल जमीन से निकलती है। कोई फैक्ट्री, कोई दुकान, कोई ऑफिस, कोई कॉरपोरेट सेक्टर, कोई कुछ भी पैदा नहीं कर सकता किसान के अलावा। इसीलिए किसान जब फसल उगाता है, उसकी फसल की कीमत जितनी होती है उतना ही सोना सरकार को रखना होता है और उसके बराबर के नोट छापकर किसान को देना होता है। यह रुपए का जीडीपी का सर्कल है जो घूमना स्टार्ट होता है वहां से नई फसल के टाइम पर, समझ गए ना जी? उतना ही नोट छाप सकता है। और अगर उसने सोना नहीं रखा है तो वो जितना किसान को देना है उससे पांच गुना कर देगा, छाप लेगा। अगर कोई नियम नहीं होगा छापने का तो मनमर्जी के छाप लेगा, तो किसान को तो देगा एमएसपी से भी कम वाले रेट का पैसा और उद्योगपति को दे देगा पंद्रह हजार करोड़ रुपया कि जा तेरे माफ हुए पंद्रह हजार करोड़, मौज ले, तेरे को नए स्टार्टअप के नाम का एक लाख करोड़ दे दिया, तेरे इस स्टार्टअप के नाम का पचास हजार करोड़, और फिर वो स्टार्टअप को लेके आएगा, फिर किसान की जमीन को जबरदस्ती अधिग्रहण करेगा या किसान की जमीन को खरीदेगा, फिर किसान मरता हुआ जब उसके पास कुछ नहीं बचेगा वो अपनी औलाद को विदेश भेज देगा, क्योंकि विदेश में औलाद चली गई, यहां बूढ़ा बूढ़ी रह गए, थोड़े दिनों में पांच सात दस साल में सटक जाने हैं, वो जमीन फिर इन्होंने काबू करनी करनी है, क्योंकि इनको चाहिए तो जमीन हर हाल में, समझ गए ना जी? और सबसे बड़े लड़ाके ये इलाका है पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश, तीनों का इंतजाम कर रखा है भाई साहब, तीनों का। उधर क्राइम चला रखा है और हिंदू मुसलमान, इधर कैंसर ही कैंसर पंजाब में, इतना पेस्टिसाइड दे रखा है आपकी नसों में, आपके नीचे का अंडरग्राउंड पानी भी जहर हो चुका है। मतलब आपको ऐसा लगता है जैसे खेती करके कोई पाप कर रहे हो आप। और अगर ज्यादा बोलोगे तो इसी एरिया को खालिस्तान बनाने की प्लानिंग पहले ही कर रखी है, किराए पे लोग बिठा रखे हैं, ट्रेनिंग चल रही है कि तुमने एक जाएगा तो दूसरा बोलना स्टार्ट करेगा, दूसरा जाएगा तो तीसरा बोलना स्टार्ट करेगा। मैंने पूरे पंजाब के अंदर खालिस्तान के नाम पर बोलता हुआ एक आदमी ने देखा, लेकिन अचानक से पैदा हो जाता है कोई भी, है ना जी, और उसको पूरी हाईलाइट मिलनी स्टार्ट हो जाती है। किसान मर रहा है उस पर कोई हाईलाइट नहीं है, किसान की एस्टेसी और उस पर कोई हाईलाइट नहीं है। हम सवाल मांग, हम सवालों के जवाब मांगते मांगते पागल हो गए, हमारी बात कोई सुन ही नहीं रहा, लेकिन उनकी बात को सुनने के लिए एकदम सारे मीडिया चैनल खड़े हो जाते हैं। आपके लिए भाखड़ा डैम बना रखा है और हमारे लिए टिहरी डैम बना रखा है। अगर मान लो वो दंगे वाला या खालिस्तान वाला पंगा नहीं चल पाया, मान लो आप भाईचारा इतना जबरदस्त बना लिया कि आप चला ही नहीं पाए, मीडिया को बहिष्कार कर दिया, पैसा कंपनियों का बहिष्कार कर दिया, आखिर में फेल हो गया, तो इन्होंने तो एक बादल फाड़ना इधर, एक बादल फोड़ दिया इधर इस पे डैम पे, सारा पंजाब निपट जाएगा जी एक ही झटके में। इधर से हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश एक ही झटके में। इतना पानी होगा ना जी, पूरे पंजाब को उड़ाने के लिए काफी है।
ऑलरेडी तैयारी कर रखी है आप लोगों की, अपने ने क्या तैयारी कर रखी है? हमारे पास कोई तैयारी नहीं है जी। आपा तो उल्टा गिल्टी फीलिंग में है कि यार कर्जा की में तारी है, और कर्जा नहीं उतर सकता कभी भी। सोचो, बैंक जब Loan देता है तो किस्तें कैसे लेता है, साल में या महीने में? महीने में किस्तें लेता है साहब। तो जो मैंने आपको 10% का रेट बोला था ना, अगर किसी भाई ने मोटरसाइकिल का, कार का या कोई सा भी Loan ले रखा है, उस Loan पे आपने जो पैसा पहले किस्त दी, मान लो आपने Loan लिया था 7 साल का, 84 महीने का, पहली किस्त कितने महीने पड़ी रहेगी बैंक के पास? 83 मंथ्स, दूसरी किस्त 82 मंथ। ऐसा करके कैलकुलेट करना कि बैंक उसके ऊपर फिर चक्रवृद्धि ब्याज में पैसा खाता है, चक्रवृद्धि लगता है बैंक का पैसा। बैंक का जो रिटर्न रेट है ना, ब्याज का जो कर्जा देता है और फिर जो मूलधन को ब्याज, ब्याज को मूलधन ऐसा बनाता रहता है, वो लगभग लगभग 50% है, 48%। यानी अगर मैं 100 करोड़ रुपया आज आपको दूंगा तो साल के अंदर 150 करोड़ का मालिक हो जाऊंगा, और वो 150 करोड़ में से 50 करोड़ कहीं पर भी नहीं है, क्योंकि वो ब्याज का रुपया है, हवा का रुपया। हवा का रुपया कहीं होता नहीं है, और वो हवा के रुपए में आपकी पूंजी, आपकी जमीन को गिरवी रख रहा है। उस हवा के रुपए में जमीन गिरवी है और आप सबकी जमीन उस हवा के रुपए में जबरदस्ती लपेटी जा रही है। समझ रहे हैं आप बात क्या नहीं? यानी एक साल बाद जो मैंने आपको 10 करोड़ रुपए की जमीन, वो 10 की नहीं है, वो 50 करोड़ की है एक्चुअली। तो यानी जितना भी Loan आपने दे रखा है। अब मैं आपको भारत के आंकड़े बताता हूं। एक रुपया अगर असली है और जो ये ब्याज वाला और हवा का जो रुपया, जो डिजिट का रुपया है, ये एक रुपए के बराबर में 9 रुपए है। कितने परसेंट हो गया जी? 90%। इसका मतलब 90% रुपया है ही नहीं। इसका मतलब समझ रहे हो क्या है कि 90% लोगों की जमीन जाने वाली है। जमीन, मकान, दुकान, गाड़ी, घर जो है आपके पास वो सब जाने वाला है। और आजकल तो बैंकों ने आपके डंगरों पे भी Loan देने शुरू कर दिए, पुराने ट्रैक्टरों पे ले लो, पुरानी गाड़ी पे ले लो, और कुछ नहीं तो 10वीं की डीएमसी पे ले लो, 12वीं की डीएमसी पे ले लो, 10वीं पास भी नहीं है तो आधार कार्ड पे ले लो, नहीं जिस पे मर्जी Loan ले लो, Loan, क्योंकि एक बार तुम इस दलदल में फंसो तो सही।
क्योंकि जैसे ही आप हजार का Loan लोगे और आप थोड़ी बहुत मेहनत करके उसकी हजार रुपए की Loan की किस्तें देने स्टार्ट करोगे तो पंद्रह दिन में, महीने में, दो महीने में, तीन महीने में बैंक वालों का फोन आ जाए जी आपका पचास हजार का हो सकता है जी अब। फिर आप पचास हजार की किस्तें देने लग जाओगे, फिर कह जी आपका पांच लाख का हो सकता है जी, फिर आप पांच लाख भी ले लोगे, चलो गड्डी ले ली, वो ले ली, जो चीज आप खरीदोगे उस पैसे से उसकी तो कीमत डाउन हो रही है रोज की रोज, और उनका ब्याज बढ़ रहा है रोज की रोज। तो एक टाइम ऐसा आएगा जब वो आपको Loan आपकी सिबिल को दिखा दिखा के आपको मोटा Loan देते रहेंगे, और एक टाइम ऐसा आएगा जब आप वो किस्तें चुकता ना करने की पोजीशन में आ जाओगे, और अगर आप नहीं आएगा तो लॉकडाउन लगा दिया जाएगा ताकि आप पूरी तरह से बर्बाद हो जाओ। मान लो तरक्की पे चलोगे तो लॉकडाउन आ जाएगा या एकदम से डाउनफॉल आ जाएगा। मार्केट में डाउनफॉल लाना ही लाना है, क्योंकि उसी से आपकी बर्बादी स्टार्ट होती है, उसी से आपकी जमीनों को हड़पना चालू होता है भाई साहब। It's all planned strategy, it's all game. पूरा बैंकिंग सिस्टम इसी चीज पर आधारित है। बैंकिंग का पर्पस ही हवा के रुपए से आपकी असली पूंजी को हड़पना है। अब इससे बचने का आपके पास एक ही तरीका है कि आपको पूरी बात समझ में आ जाए, है ना। दूसरा, आप समझ लो चौंतीस लाख करोड़ रुपए की करेंसी है, आठ लाख करो-, चार लाख, चार पॉइंट आठ लाख करोड़ रुपए के सोना है, और Loan कितना इस देश के ऊपर मालूम है? एक सौ छप्पन लाख करोड़। मतलब पेपर करेंसी चौंतीस लाख करोड़ है, नोट छापे सरकार ने चौंतीस लाख करोड़ के और Loan एक सौ छप्पन लाख करोड़। समझ गए कि नहीं समझे जी? इसका मतलब कितनी प्रॉपर्टी जाने वाली है? एक सौ छप्पन माइनस चौंतीस, एक सौ बाईस लाख करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी या तो जाने वाली है या फिर एनपीए होने वाली है। अगर वो प्रॉपर्टी अदानी अंबानी की हुई तो बैंक डूबेगा, और वो प्रॉपर्टी आपकी हुई तो आप डूबोगे। समझ गए ना? आप हुई तो बेघर हो जाओगे, जमीन से भी हाथ धो बैठोगे। क्यों? क्योंकि आप अकेले अकेले लड़ रहे हो, जहां भी लड़ रहे हो। आप अभी आपको इंस्टॉलमेंट के चक्करों में इतना उलझा दिया गया है कि आपके पास अपने आसपास देखने की भी फुर्सत नहीं है। आपके पड़ोसी का मकान नीलाम हो रहा है और हमें लगता है ये कमा नहीं रहा था, ये तो दारू पीता था, ये तो उल्टे काम करता था, ये तो ये करता था, इसीलिए डब हुआ, इसकी दुकान ठप हो गई थी, इसका लॉकडाउन में हस्तेसी हो गई थी। उनको लगता है ये नेचुरल था और मैं अभी बचा हुआ हूं। वो, वो खुद भी नहीं दिया जा रहा उससे किस्तें।
जो सोच रहे हैं ना कि इसके ये तो डूब गया था, वो पता है वो अगला डूबने वाला नंबर उसका है। तो सबका नंबर आने वाला है जो भी इस चक्कर में फंसा हुआ है, ये तय है। हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहा हूं मैं आपको। अभी भी एक सौ बाईस लाख करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी जाने वाली है, और वो प्रॉपर्टी किसान की है साहब, बैंकों की नहीं है। आपको जानकर बड़ी हैरानी होगी, जो बैंक आपको मकान बनाने के लिए दो दो करोड़ रुपए का Loan दे देता है, आपको फैक्ट्रियां खोलने के लिए सौ सौ करोड़ रुपए का Loan दे देता है, जो आपको बड़ी इंडस्ट्री खोलने के लिए अडानी अंबानी को छह छह हजार करोड़ रुपए का Loan दे देता है, उन बैंकों के पास अपनी एक गज भी जगह नहीं है। समझे ना? सब कुछ किराए पे चल रहा है, एवरीथिंग। या वो आज तक खरीद नहीं पाए भाई, उन्होंने तो डिजिट ही छापनी है, उनको क्या लगना है भाई ले ली इतने डिजिट ट्रांसफर हो गए जी, मालक दे खाते चले भाई चल होगी तेरी प्रॉपर्टी अपनी होगी। उनको जब वो कोई नियम ही नहीं है अगर सोना चांदी रखने का, तो भाई जितने मर्जी डिजिट छापो और उनको खाते में कर दो ट्रांसफर और प्रॉपर्टियां बना लो, लेकिन वो प्रॉपर्टी नहीं बनाएंगे। उसका कारण क्या है कि वो यहां से भागने वाले हैं, ये ऑलरेडी डिजाइन में है। ये भागने वाले थे उस टाइम सत्तर के दशक में, उस टाइम इंदिरा गांधी ने इनको नेशनलाइज करके रोक लिया। उस टाइम पे ये जो एयर इंडिया है ना, ये टाटा का था, उसको भी नेशनलाइज कर दिया था। जो दोबारा वापस दे रहा है ना अब, ये रेलवे थी उसको भी नेशनलाइज कर दिया, रोडवेज को भी नेशनलाइज कर दी, मतलब इस तरह चीजों को नेशनलाइज कर दिया जो नेशनल लेवल की थी। जब जो अंग्रेजों ने अपने फायदे के लिए बना, लोगों को लगता है कि रेलवे का ट्रैक हमारे फायदे के लिए बना था, है ना? कोई बहुत से लोगों को ऐसा लगता है कि अंग्रेजों ने हमारा विकास कर दिया था कि नहीं तो हमसे तो रेलवे की ट्रैक भी नहीं बने थे। आप उस टाइम का गौर करना हो, देखना हो कि अंग्रेजों ने क्यों बनाया था, तो उसके लिए एक बार जो ये नई जो रेलवे का ट्रैक बना है ना आपके स्टेट के अंदर, हर स्टेट में बना है ये, मैं पूरा भारत घूम रहा हूं, पूरे भारत, अगर ये भारत का नक्शा है ना भाई साहब, पूरे भारत को ऐसे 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 तीन हिस्सों में, ऐसे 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 हर स्टेट को दो हिस्सों में, हर जितने भी स्टेट आ रहे हैं हर स्टेट को दो हिस्सों में काट रहे हैं। ये रोड या तो एलिवेटेड हाईवे है बीस बीस फुट ऊंचे, या फिर वो रेलवे के ट्रैक है वो भी इतनी हाइट के हैं। वो रेलवे के ट्रैक पे एक गाड़ी चलती है जिसको आपने लॉलीपॉप दिया था आपको मोदी साहब ने, मोतीलाल ने, वो था बुलेट ट्रेन का। तो वो उसको क्या किया उन्होंने, मतलब उसका नाम दे दिया प्लास्टिक की ट्रेन बना दी। वो अब रोज अपने पुराने वाले गड्ढे उनको खींचती रहती है, वो रोज खराब हुई पड़ी रहती है। वो वाली ट्रेन चलती है एक उस ट्रैक पे, और बीस ट्रेन चलती हैं बड़े डबल डेकर सामान ढोने वाले, जिसके ऊपर सिर्फ अडानी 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 और अंबानी यही लिखा होता है।
इसीलिए रेलवे उस टाइम पे बनाया गया था। अब गौर करना आपके गांव के आसपास, और वो ट्रेन का ट्रैक और वो गाड़ी, वो जो बड़े बड़े हाईवे, वो कहां से जा रहे हैं मालूम है? जहां जहां पंजाब, हरियाणा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, पूरे दुनिया, पूरे देश के में जहां भी साइलोज बने हुए हैं, गोदाम बने हैं, उनके पास से गुजरती है। और ट्रेन का ट्रैक तो उनके बीच में से गुजरता है साहब, हर एक के, समझ गए? अगर इसी ट्रेन की पटरी पर यह कर रहे होते तो हर आदमी को दिख रहा होता चलने वाले को कि देश कहां से बिक रहा है। इसलिए अलग ही बना दिया ताकि आपको दिखाई ना दे। अगर उन रोड पे कैसे कैसे ट्रक चलते हैं, अगर ये देश को दिखाना होता तो देश कैसे चलता है। ज्यादातर देश गरीब है, वो साइकिल पर चलता है, मोटरसाइकिल पर चलता है, बुग्गी में चलता है, जोटा में चलता है, ट्रैक्टर में चलता है। किसान तो ट्रैक्टर में चलता है। और आपको पता चले एलिवेटेड हाईवे के ऊपर किसान का ट्रैक्टर अलाउड नहीं है, पता है ना आपको यह बात? तो तो यानी कि देश को पता ही नहीं है कि उन एलिवेटेड हाईवेज को बनाया क्यों गया है। अब यह बात आप समझ लीजिए कि आपका सब कुछ जा चुका है। आपके बच्चों को ऐसी पढ़ाई दे दी गई है जिसमें 99.9% फेलियर गारंटी है, ठीक है, गारंटी कंपटीशन की जो पढ़ाई है, स्किल नहीं दे रहे हैं आपके बच्चों को, जीवन जीने का स्किल नहीं है। फर्स्ट आ जाए तो किधर अप्लाई करना है ये तो मालूम है, फेल हो जाए तो कहां जाना है ये नहीं मालूम है। क्यों जी? कोई स्कूल, कोई कॉलेज, कोई नेता, कोई मास्टर जी आपके बच्चे को यह नहीं सिखा रहा कि फेल हो गया तो कहां जाना है। सेकंड नंबर, अगर थोड़ी बहुत कसर बचे तो आपके बच्चे के हाथ में मोबाइल पकड़ा दिया। अब मोबाइल में वो तीन काम कर रहा है, सिर्फ सिर्फ तीन काम, ज्यादा करोगे चौथा काम एक और गिना दूंगा। पहला काम कर रहा है वो ड्रीम इलेवन जैसी तीन पत्ती जैसी सट्टेबाजी वाली गेम खेल रहा है, सट्टा लड़ा रहा है, थोड़ा बड़ा है तो, थोड़ा छोटा है तो सिलेबस के नाम पे अश्लील वीडियो देख रहा है, ठीक है जी। और थोड़ा छोटा है तो बंदूक चलाने वाली वीडियो गेम खेल रहा है, बंदूक ही चला रहा है वो, ठीक। और थोड़ा बचा होगा तो वो ओटीटी पे अपनी फिल्में या फिर अपने सीरीज पूरी कर रहा है। यही काम कर रहा है जी आपका बच्चा। या तो वो रेपिस्ट बनने की तैयारी कर रहा है, या वो आतंकवादी बनने की तैयारी कर रहा है, या फिर वो सट्टेबाज बन के सब उड़ाने की तैयारी कर रहा है, या फिर वो इतनी सीरीज देख लेगा कि एक टाइम पे मोबाइल से डोपामिन रिलीज होना बंद हो जाएगा, तो अब उसको खुशी के लिए नशा ही चाहिएगा। और नशे की तस्करी के लिए ये जो एलिवेटेड हाईवे हैं ये सीधे अफगानिस्तान से कनेक्ट कर दिए गए हैं। अफगानिस्तान में कोकीन और हीरोइन अच्छी मिलती है, अच्छी क्वालिटी की। अभी अडानी के मुंद्रा पोर्ट पे पकड़ी भी गई थी छब्बीस हजार करोड़ की। और आपके पंजाब में जो तस्करी होती है सारी सरकार में बैठे लोग ही करते हैं, सबको मालूम है, बिना प्रशासन की ए, मतलब सहायता के पॉसिबल ही नहीं है वो नशे की तस्करी होना।
क्या संभव है जी? सब कुछ प्रशासन में बैठा आदमी करता है। और क्योंकि पोर्ट पे पकड़े जाने के चांस हैं, समुद्र में डूबने के चांस हैं, जहाज में आ नहीं सकते, तो इसलिए रोड के थ्रू कनेक्ट कर दो और वहां से चलने के लिए बिना ड्राइवर की कारें और बिना ड्राइवर के ट्रक भी पॉसिबल हैं चलने। और वे हाईवेज को इसीलिए बनाया गया है कि नॉन स्टॉप बिना ड्राइवर के ड्राइवरलेस ट्रक वहां से आपके बच्चों के लिए नशे की तस्करी करेंगे। ठीक है जी, क्यों जी, दिख रहा है ना आपको? ये सारा कुछ गवर्नमेंट्स कर रही है मिलके। मार्केट आपकी पूरी तरह से बर्बाद हो चुकी है। चार तरह की मार्केट है जो अभी चल रही है। मेडिकल फार्मा से जुड़ा हुआ आदमी है, सिर्फ वो जिंदा है उसकी market. Electronic, mobile, electricals, TV, screen से जुड़ा हुआ कोई बंदा है, चाहे कंप्यूटर इंटरनेट से जुड़ा है, वो जिंदा है। टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से, ड्रोन से, नई टेक्नोलॉजी से जुड़ा सिर्फ वो बंदा जिंदा है। इसके अलावा जितनी इंडस्ट्री हैं सारी बर्बाद होने वाली है। यहां तक कि किराना दुकानदार भी बर्बाद हो रहा है, क्योंकि किराने के अंदर भी बड़े उद्योगपति आ गए हैं, उनको पर्चियां छाप छाप के पकड़ा रहे हैं बैंक, और छोटा दुकानदार जो है वो चीज हजार रुपए में भी नहीं दे सकता जिसको वो बड़ी कंपनी पांच सौ रुपए में, आठ सौ रुपए में दे रही है।
आप शायद इसकी भी देख लेंगे, आपको आइडिया हो जाएगा। यही कह रहे हैं ना आप, ड्रग नीचे आ जाता है सब, सबसे, सबसे नीचे।
हाँ हाँ वही वही वही, ठीक है ठीक है, ठीक कह रहे हो, हाँ वही है। मेरे को भेज भी देना, ये पड़ी हुई थी उसमें ऊपर आ जाएगी। समझ गए आप बात? इधर से दुकानदार गया, इधर से किसान का बने बताई दिया, किसान की सारी जमीन, सुनो, किसान की सारी जमीन कर्जे पे तो पड़ी पड़ी है, साथ के साथ उसके हाथ में कुछ भी नहीं है। कुछ भी मतलब कैसे? बीज उसके पास अपना नहीं है। बाजार अगर जो बांझ बीज दे दे तो सारी औलाद बांझ पैदा होएगी, जो हो रही है। सेवेंटी परसेंट नपुंसकता आ चुकी है ऑलरेडी, बांझपन और नपुंसकता। बाजार बीमार बीज दे दे तो सारी जनरेशन बीमार होएगी, जो कि हो रही है। ठीक, अगर बाजार बीज ही ना दे तो फसल ही नहीं है। क्यों जी? और इन्होंने टेस्टिंग कर रहे हैं पिछले दो तीन सालों से, आपको डीएपी यूरिया के टाइम पर नहीं दे रहे हैं। पहले जो जो चीज आपको इन्होंने फ्री में दी थी और सब्सिडी पे दी थी, आज वो सारी चीज के लिए लाइन पे लगना पड़ रहा है। पेस्टिसाइड हो, खाद हो, बीज हो, ट्रैक्टर हो, आपका बिजली हो, ट्यूबवेल हो, समर्सिबल हो, पानी हो, जितनी भी चीजें आपको पहले सब्सिडी पे दी थी वो आज लाइन में लग रही है और मिल नहीं रही है। सब कुछ लुटा के भी नहीं मिल रही है। तो आज अगर बिजली ना आए तो किसान के पास बोने के लिए एक दाना नहीं है।
अच्छा, कमाल यह है कि देश के पास दो साल का सिक्योरिटी का अनाज रहता था एफसीआई के पास। आज के टाइम एफसीआई के पास अनाज नहीं है। यानी अगर बाढ़ आ जाए, सूखा आ जाए, अगर जो युद्ध हो जाए, महामारी आ जाए, तो एक साल में घुटनों पर होंगे हम। और एफसीआई का जो अनाज था पहले गोदामों में होता था, अब जो लोगों को एफसीआई के ठेके मिले हुए थे ना, उनको पेमेंट तो मिल रही है, लेकिन उनके पास अनाज नहीं है, तो वो बोलते नहीं है इसलिए तो आगे आने वाले टाइम में नया ठेका रिन्यू नहीं होगा और जो अनाज है वो साइलोज में जाया करेगा। और साइलोज की रक्षा के लिए जब आपके पास अनाज नहीं होगा, भूखे मरते बच्चों को देख के जब आप हथियार उठाओगे और जब आप साइलोज के ऊपर अटैक करोगे, तो आप ही के बच्चों को अग्निवीर बना के आपके सामने खड़ा करने वाले हैं। ये चार साल में रिटायर होकर के वो आ जाएंगे, आकर के प्राइवेट कंपनियां उनको हायर करेंगी, उनके हाथों में बंदूक देंगी। श्रीलंका में ऑलरेडी हो रहा है, ये ऑलरेडी हो रहा है, मैं जो हो रहा है वो बता रहा हूं, ये ऑलरेडी तैयारी है, स्क्रिप्ट है, ये सब कुछ चल रहा है। अग्निवीर आएगा। हमारे देश में कानून बन चुका है कि उद्योगपति अपनी पुलिस बना सकते हैं, पुलिस की टुकड़ी, अपनी सेना बना सकते हैं और अपनी अपॉइंटमेंट कर सकते हैं। ये ऑलरेडी कानून में आ चुका है। आप किराए पर पुलिस ले सकते हो, आपको हवलदार चाहिए इतने का मिलेगा, इंस्पेक्टर चाहिए इतने का मिलेगा, पूरा थाना चाहिए इतने का मिलेगा, दिहाड़ी पे रख सकते हो आप, ठीक है जी। तो वो साइल, वो साइलोज की रक्षा करेंगे आप ही के बच्चे, क्योंकि जब वो चार साल में वहां से सिर्फ बंदूक चलाना सीख कर आने वाले हैं, कुछ नहीं करने वाले वो। आर्मी में कोई था क्या पहले? एक्स आर्मी है कोई? एक है। एक्स आर्मी वाले बता सकते हैं कि पंद्रह साल में भी आर्मी रोती है बंदे को रिटायर करते हुए। क्यों जाना है भाई, क्या जरूरत जाड़ी है? क्योंकि जो पंद्रह से पहले रिटायर नहीं करते थे, वो क्या देते थे हवाला कि पंद्रह साल में जो तुम पे जो शुरू में तुम्हारी ट्रेनिंग पर तुमको जो सुविधाएं मिलती है ना, उसका खर्चा पूरा नहीं होता पंद्रह साल में। तो चार साल में किसका खर्चा, कौन सा? हमारे खर्चे पर उनकी ट्रेनिंग होगी और फिर उनको लगाया जाएगा। और आपको शायद नितिन गडकरी का वो बयान याद हो जिसमें उसने कहा था कि हम चार साल में डीजल और पेट्रोल बैन करने वाले हैं। ठीक है जी, चार साल में ही अग्निवीर आएंगे, चार साल में ही अनाज खत्म होगा, चार साल में ही आपके सारे साइलोज तैयार हो जाएंगे और हाईवेज और रेलवेज तैयार हो जाएंगी, चार साल में ही पेट्रोल डीजल बैन हो जाएगा, चार साल में इथेनॉल की फैक्ट्रियां खुल जाएंगी, चार साल में इलेक्ट्रिक गाड़ियां आ जाएंगी जिनको कंपनी से बंद किया जा सकता है, कंपनी से ब्लास्ट किया जा सकता है। आजकल सड़कों पे ट्रायल चल रहा है किसी की भी गाड़ी को कभी भी ब्लास्ट करने का। जलती नहीं है वो, कदे आप सोचते हो आग लगती है, वो इलेक्ट्रॉनिकली वहीं से कंट्रोल होती हैं। मोबाइल है जितने भी, आप देखो आपका मोबाइल हीट होता है, कंपनी को कंप्लेंट करो, कंपनी आपको अपडेट भेज देगी, अपडेट चालू होते ही मोबाइल हीट होना बंद हो जाएगा। इसका मतलब अगर अपडेट से आपका मोबाइल हीट होना बंद हो सकता है तो हीट भी तो हो सकता है।
नहीं समझे? कभी किसी कोई तकिए के नीचे फोन रखा था ब्लास्ट हो गया, कोई चार्जिंग पे लगा फोन लगा था ब्लास्ट हो गया, कोई एवं ही बात कर रहा था ब्लास्ट हो गया, कोई रीजन ही नहीं है ब्लास्ट होने का। ये टेस्टिंग है कि जब फोन अभी थोड़े दिन पहले आपके मोबाइलों पे जिनके पास 5G का था अपने आप ही हिलने लग गए, अपना भी टा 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 ऐसे बोलने लगे थे ना। वो ट्रायल था कि अगली बार इमरजेंसी आपको देनी है, क्योंकि उनको मालूम है कि इस देश के लोग कितने बजे से कितने बजे तक कौन सा सीरियल देखते हैं, कौन सा नाटक देखते हैं, ऐप फेसबुक चलाते हैं कि यूट्यूब चलाते हैं, और इनका ज्यादातर कितने टाइम पे होता है। तो ज्यादातर लोग जब अपने मुंह के आगे लगा करके मोबाइल देख रहे होंगे, ठा बज जाना है, क्योंकि आप, आप जमीन दोगे नहीं, आतंकवादी हमले से बात बन नहीं रही है, इमरजेंसी लगा के इन्होंने देख लिया, किसान आंदोलन चालू हो गया, इसलिए इन सबको वैक्सीन भी नहीं लग पाई, जिनको लग गई उनको पता चल गया कि क्या था इसके अंदर, समझ गए ना। अब काबू आ नहीं रहे हैं, लड़ने वाले लोग हैं, लड़ने वाले लोगों को तो फिर तरीका यही है कि इनको षड्यंत्र से या तो इनको आपस में लड़ा के मारो या इनको कर्जे में दबा के मारो, इनकी हीन भावना होनी चाहिए। आप देखोगे किसी भी कौम को खत्म करना है तो उसकी अगली पीढ़ी अपनी कौम का होने को शर्म महसूस करने शुरू कर दे तो वो पीढ़ी खत्म हो जाएगी। इसीलिए ये क्या अटैक करते हैं कि जाट बलात्कारी और सरदार आतंकी हैं, यही चला है ना इन्होंने। इनको पूरा फ्रेम बनाना आता है। अगर सरदार के ऊपर चुटकुले बनाए गए बकायदा, जो लोग आइडियल होने चाहिए थे संता बंता, उनके नाम पर चुटकुले बने ताकि वो नाम ना रखे अगली कौम, बाय चांस गलती से अगली पीढ़ी जो है ना वो नाम रख लिया तो याद रहेगा ना। बंदा बहादुर नाम रख ले, कोई गुरु गोविंद सिंह नाम रख ले, कोई गुरु नानक नाम रख ले, तो भाई वो नाम रहता है। नाम विचार बड़ी ताकत होती है, इसलिए वो जो भी लड़ने वाले लोग होंगे उन्हीं को, उन्हीं को आतंकी बना देंगे। उधर वो अपनी जमीन बचाने के लिए छत्तीसगढ़ के जो ट्राइबल लोग हैं वो जब बचाने के लिए निकलते हैं तो उनको नक्सली बना देते हैं। जब आप अपनी जमीन बचाने निकलोगे तो आपको ये बना देंगे, किसी को भी कुछ भी बना देंगे वो, लेकिन आपकी जमीन चाहिए उनको हर हाल में, चाहे आपका कुछ भी करना पड़े, चाहे आपके ऊपर एटम बम डालना पड़े, चाहे आप आतंक, अभी चाइना का वॉर होने वाला है, आपको मालूम है ना, वर्ल्ड वॉर थ्री होने वाला है, दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। क्यों? क्योंकि हम लोग सोए हुए हैं। हम बोलना शुरू कर दिया कि वर्ल्ड वॉर लेके आएंगे, वर्ल्ड वॉर लेके आएंगे, फिर सोचेंगे अब क्या लेके आए, कुछ और लाना पड़ेगा। क्योंकि जब सबको मालूम पड़ जाता है ना, जैसे उन्नीस में उन्होंने दंगे कराने थे तो अपन हरियाणा पंजाब सारा चिल्ला चिल्ला के बोलने लग गया, दंगे कराएंगे, दंगे कराएंगे, दंगे कराएंगे। इन्होंने नया पुलवामा करवाना पड़ा इनको।
है ना? और दंगे करवा दिए तो पता है कि इन्हीं का काम है दंगे करवाने का, इसलिए दंगे नहीं करवाएंगे तो कुछ और करवाएंगे। कुछ और क्या होगा, वो कुछ भी हो सकता है। धर्म के नाम पर और जात के नाम पर कुछ भी करवा सकते हैं ये। और आपकी जमीनें तो इनको चाहिए चाहिए। ये तो, ये लाइन तो आप परमानेंट याद रख लो, क्योंकि जमीन ही है। अब आपके बच्चे पगड़ी रखना बंद कर गए, जो नई जनरेशन है ना, क्योंकि इन्होंने ऐसा फ्रेमवर्क बनाया। जैसे हमारे जो जाटों के लोग थे ना हरियाणा के, मैं आपको बताऊं, जब 16 में जाट आंदोलन हुआ तो उन्होंने ऐसे ऐसे एलिगेशन लगाकर मीडिया में चलाया कि दिल्ली में जाटों के बच्चों को कमरा मिलना बंद हो गया। तो इन्होंने क्या, हमारे बच्चे क्या करते थे मालूम है? हरियाणा के जो बच्चे थे, जो जाट परिवार के थे, वो दिल्ली में जाके नाम बोलते थे अपना कि तुम्हारा नाम क्या है, कि जी मेरा नाम है जी देवेंद्र अरोड़ा, ताकि अगला पूछे ही ना कि कौन सी जात का है, भाटिया है, शर्मा, पंडित जी, पंडित फलाना, ताकि वो मतलब अपनी आइडेंटिटी छुपा ले। हर कौम जो भी लड़ेगी उसको इसी तरह बदनाम करेंगे, क्योंकि लड़ने वाली कौम की क्या खासियत है मालूम है? अगर उसको लड़ने के लिए दुश्मन ना मिले तो वो अपने घर में लड़ना शुरू कर देता है। वो कौम ने लड़ना ही है, अपने लड़ना ही है जी, अपन लड़न खातिर पैदा हो रहे, ठीक है ना जी। अपने जो गुरु थे उन्होंने अपने को शिक्षा ये दे रखी है कि अपने दीन दुखी की सेवा करने के लिए लड़ना ही है। अपने लड़ना बंद कर दिया, उधर दुश्मनों से आप आपस में लड़ने लग गए। अब सारे पिंड जो है अपना एक एक पिंड में दस दस पिंड बन गए। कभी उन्होंने राजनीति के नाम पे लड़ा दिया, कभी किसी नाम पे लड़ा दिया। तो जी किसान के पास ना अपना पानी है, ना अपना बीज है, ना डंगर का बीज है, ना आदमी का बीज है, उसके पास कुछ नहीं है। जब चाहे किसान की गर्दन दबोच सकते हैं वो। दुकानदार का मैंने बता दिया, नौकरी पेशा के लिए बता देता हूं, 90% नौकरियां खत्म हो रही हैं या होने वाली हैं, 90%। और ये ऑफिशियल स्टेटमेंट्स हैं कंपनियों की भी और सरकार की भी। तो जी नौकरी भी गई, दुकानदार भी गया, रह गया मजदूर आदमी। मजदूर आदमी को कोटे से राशन मिल रहा है, अभी तेल जा चुका है, दाल जा चुकी है, चावल जा चुका है, एक गेहूं बचा है, या गेहूं जा चुका है तो चावल बचा है, या गेहूं और चावल बचे हैं तो दोनों फोर्टिफाइड हैं, उनके अंदर ऐसा केमिकल स्प्रे करके दे रहे हैं कि वो अगले 5-7 साल में उसको भी कैंसर हो जाएगा। ठीक है जी। तो मतलब कोई तबका बचा क्या आपका गांव का? कोई तबका बचा तो नहीं होगा जी। मिस्त्री हैं, उनके लिए नई गाड़ियां आ रही हैं, वो केवल एजेंसी में ही ठीक हो सकती है, मिस्त्री का कोई काम नहीं बचा जी। ठीक है, रेफ्रिजरेटर है, चाहे ये एसी है, चाहे जितना भी इलेक्ट्रॉनिक का सामान है, इनका जो अंदर जो पार्ट खराब होता है वो सिर्फ कंपनी से ही ठीक होने वाला है, लोकल मिस्त्री बर्बाद होना। तो लोकल मिस्त्री बर्बाद हो गया, लोकल उद्योग बर्बाद हो गए, लोकल किसान बर्बाद हो गया, नौकरी वाला हो गया, दुकान वाला हो गया, राशन वाला हो गया, मजदूर हो गया, बचा क्या जी? फिर आप क्यों चाहिए उनको?
फिर एक दिन जो है अगर सात दिन के लिए लाइट ना आए तो अपने पास क्या जुगाड़ है जी? सोच के देखो भाई। हमने दोबारा लॉकडाउन लगा दिया और शहरों में तीन दिन से ज्यादा का राशन नहीं है किसी भी शहर के पास। अगर लॉकडाउन लगता है और शहर में खाना बंद कर दे आपूर्ति, क्या कह देगी सरकार? है ही नहीं है हमारे पास अनाज, हम पिछले तीन साल से खिला रहे हैं आपको घर बैठे अस्सी करोड़ लोगों को पांच पांच किलो, इतना अनाज कहां से लाएं? अब तो सिर्फ अडानी के पास पड़ा है। अब अडानी तो जो है वो सोना लेता है, अब तो कागज के नोट भी नहीं लेता वो, क्योंकि उसको पता चल गया कि ये नकली नोट है। फिर क्या करोगे जी? क्योंकि अगला टारगेट आपका सोना है। सरकार के पास आठ सौ टन सोना रखा है, देश की जनता के पास पच्चीस हजार टन सोना रखा है। ये अगला सोना, जैसे एग्जीक्यूटिव ऑर्डर आया था उन्नीस सौ तैंतीस में अमेरिका में कि जिसके पास भी सोना है जमा करा दो और उसके बदले में बॉन्ड ले लो, बॉन्ड बाद में रुपए में ट्रांसफर हो जाएंगे, रुपया बाद में कागज के टुकड़े में हो जाएगा। समझे जी? यानी आपकी जमीन भी गई, आपके घर में सोना भी नहीं है, आपके घर में लोहा भी नहीं है। कमाल की बात, आपकी नई गाड़ियों में लोहा नहीं आता। लोहे के जितने इंजन, जितनी गाड़ियां सब वापस मंगा रहे हैं कि कबाड़ हो चुका है। नहीं जी, उनको पता है कि ये लड़ने वाले लोग हैं, गंडासा बनाना होएगा तो ये किसी भी चीज को पिघला के बना लेंगे, इसलिए इनके घर से लोहा निकालो। समझ गए ना? तो लोहा भी, धातु भी नहीं है आपके पास, कोई कुछ नहीं बचा आपके पास जी। आप बिल्कुल खाली हो चुके हो। बड़ी बड़ी कोठियां हैं लेकिन वहां कबूतर ही कबूतर हैं, आदमी नहीं दिखता, बच्चे नहीं है हमारे। पंजाब का भी यही हाल है और हरियाणा पंजाब को बड़ा भाई मान के पीछे पीछे है। ठीक है, ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਉੱਧਰ ਡਰਾਈਵਰ ਬਣਨ ਚੱਲੇ ਹੋ ਗੱਡੀਆਂ ਦੇ, ਸਾਡੇ ਵਾਲੇ ਕੰਡਕਟਰ ਬਣਨ ਚੱਲੇ ਆ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਟਰੱਕ ਲੈ ਲਓ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਸਵੀਪਰ ਲੈ ਬਣ ਜਾਣਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਟਰੱਕ ਹੀ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦਈਏ, ਬਾਕੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ। ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ जी, अपनी अगली पीढ़ी पूरी तरह से खतरे में है। जमीन अपनी सारी जा चुकी, गांव अपना जा चुका। सबसे बड़ा अटैक उन लोगों को अपनी सभ्यता पे करना है। एक चीज मैं आपको बता दूं, शायद आप लोगों को इस बारे में जानकारी नहीं होगी, हमारे संविधान के अंदर उन लोगों के लिए स्पेशल प्रोटेक्शन है जी जो लोग कबीले में रहते हैं। और आपको ध्यान हो, आप कबीलियाई लोग हैं, हम कबीलियाई लोग हैं। जो ये एरिया है ना हरियाणा पंजाब का है, हमारे कबीले की खासियत क्या रहती है, हम गांव में रहते हैं, अपने गांव की कल्चर फॉलो करते हैं, गांव की अपनी न्याय प्रणाली है और गांव पूरी तरह से आत्मनिर्भर है। एक मिनट जी, गांव पूरी तरह से आत्मनिर्भर हैं, गांव किसी से कुछ नहीं मांगते हैं। जब गांव किसी से कुछ नहीं मांगता है और आपका कुछ नहीं चाहिए तो सरकार का कोई कानून कबीले पर लागू नहीं होता है। जो अपनी धोती और अपनी पगड़ी, यानी जैसे आपका जो पहनावा है, जो आपने पहना हुआ है, ये आपका पंजाब का ट्रेडिशनल पहनावा है। ये जो है, ये सलवार पहन ली हम लोगों ने, हमारे बच्चों को पहना दिए।
ਲਾਰਡ ਮਕੌਲੀਅਨ ਹੈ।
हाँ ना, मकौले ने नहीं जी, पूरा सिस्टम। मकौले तो बेचारा बदनाम हो रहा खाम खाई, उसने तो अपनी रिसर्च दे दी जाके, बाकी करने वाले तो पैंट खरीद के लाने वाला तो मैं ही था जी, मेरा बापू ही ले आया जी, या मैं ले आया, मेरा बापू ले आया। अपने बच्चों को आप जो पहना रहे हो, आप ही तो पहना रहे हो, इसमें मकौले क्या गलती है? अपनी संस्कृति को छोड़ा हमने खुद है, धक्के से अपने से कोई नहीं, आपसे क्यों नहीं छुड़वाया जी?
ਬੜਾ ਲੜਨਾ ਪਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ।
हाँ तो फिर लड़े ना, तो हमने लड़ना सिखाना होता है। अभी आजकल क्या कर दिया हमने,
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਗਿਆਨ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ ਜੀ, ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕ ਆਪਣੀ ਕਲਚਰ ਤੇ ਆਪਣੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਦੇ ਬਰਖਲਾਫ ਨੇ।
मैं वही कह रहा हूं, जो किसान आप, इसलिए जो किसान आंदोलन की बात करो ना, अगर आप किसान आंदोलन में लड़ने वाले कौन थे?
ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਕਹਿ ਹਾਂਜੀ।
या तो उधर वो पगड़ी वाले थे या इधर ये पग वाले थे, दो ही लोग तो थे। हम अपने नौजवान बच्चों को क्यों नहीं लेके आए कि पुत्र को मुकदमा हो जाऊंगा तो नौकरी नहीं मिलनी। अपना टारगेट क्या है कि हमारे बच्चे नौकर बन जाएं किसी के, मालक ना रहें। अपने घर में मालक हैं, मतलब सा-, उद-, जिसके पास दस हजार करोड़ रुपया है रोज का कमाई अडानी, उसको तो आपकी जमीन चाहिए, और जिसके पास है जमीन वो छोड़ने पे फिर रहा है। बताओ, ये इतनी कीमती चीज आपके पास है, आप अपने बच्चों को सिखा ही नहीं पाए, बता ही नहीं पाए, और इसके लिए लड़ना है। इसीलिए आपने क्या कहा, पिछले तीस साल से मैं डायलॉग सुन रहा हूं, चालीस साल से, पढ़ ले खेत में कुछ नहीं रखा, पढ़ ले मिट्टी में कुछ नहीं रखा, मिट्टी नाल मिट्टी होके डंगरा नाल डंगर होके कुछ नहीं रखा। अपने को बचाया ही डंगर ने मिट्टी ने था भाई साहब। हम लोग लड़े ही इसलिए क्योंकि मिट्टी से जुड़े हुए थे। मिट्टी से कटे तो हमको काटा जा रहा है अब, तो इसलिए मिट्टी से जुड़ने का दोबारा टाइम है, उस कबीले को दोबारा जिंदा करने का टाइम है, गांव को दोबारा गांव बनाने का टाइम है कि गांव बाहर से कुछ नहीं लेगा। जब तुमसे वो कुछ नहीं ले रहा है तो तुम्हारा कोई कानून नहीं चलेगा, क्योंकि अगर आपने इनके कानून जारी रखे तो आपको मैं बता रहा हूं, आपका आधार कार्ड आपकी सारी सेवाओं के साथ जुड़ रहा है, आपका ड्राइविंग लाइसेंस, आपका बैंक अकाउंट, आपका आईटीआर, आपका पैन नंबर, आपकी गाड़ी के कागज, आपकी जमीन के कागज, चाहे खेत के हों चाहे घर के हों, आपका गैस का कनेक्शन, पानी का कनेक्शन, बिजली का कनेक्शन, सारे कनेक्शन सब कुछ आधार से जुड़े हुए हैं। यानी अगली बार इनको पिछले वाला काम करना होगा ना, पिछली बार भी तो आपके पेट के ऊपर इन्होंने हाथ रख लिया था ना, क्या बोला था, कि अनाज नहीं मिलेगा, तनख्वाह नहीं मिलेगी, पेंशन नहीं मिलेगी, बस में नहीं चढ़ने देंगे, दुकान नहीं खोल सकते, रेल की टिकट नहीं मिलेगी, जहाज की टिकट नहीं मिलेगी, तुमको मार्केट में नहीं जा सकते, मंडी से सामान नहीं ला सकते, सेक्रेटरीट में काम नहीं होगा, कोई डीसी दफ्तर में नहीं घुस सकते, कोर्ट में नहीं घुस सकते, तुमको पहले सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा। यही कहा था ना। अगली बार अगर यही करना होगा तो अनाउंस करने की जरूरत नहीं है, आधार बैन कर दो बस, गैस का कनेक्शन भी बंद, पानी भी बंद, बिजली भी बंद, सब बंद। और उसके बाद फिर जाओ लगवा के आओ, पता है कि गड़बड़ है। आशा वर्कर फिर अब की बार क्या बोलेगी मालूम है कि बाबा जी पिछली बार तो बन गया था सर्टिफिकेट, हुण ते लवाना ही पऊ, वो देखो सीसीटीवी कैमरा लग होया। अरे बेटी पानी वाला लगा दे, इसमें केमिकल खराब है। वो कहेगी ना बाबा जी, वो बाहर स्कैनर लेके बैठी है डॉक्टर पूनम, वो चेक करेगी कि बॉडी में असली मटेरियल गया कि नहीं गया। वो असली मटेरियल जो फाइव जी के साथ जोड़ना है आपका, आपको आदमी नहीं रोबोट बनाना है इन्होंने, इसीलिए ये पूरा गेम चल रहा है। आपकी बॉडी में वो केमिकल जाना ही जाना चाहता है। अब वो क्योंकि फिर उसके बाद आप अपने ही परिवार को अगर कटवाना हो तो आप पे ही कटवा लेंगे, फिर इन्होंने एक बटन दबाना है, आदमी बैठा बैठा ठा। आपने इसका एक्सपेरिमेंट देखा होगा, नॉर्थ कोरिया में ढाई सौ लोग Protest करने के लिए इकट्ठे हुए थे, वहां Protest कर रहे थे, अचानक से डेढ़ सौ लोगों को कार्डियक अरेस्ट आया, ऑन the spot डेढ़ सौ लोग मरे थे एक साथ, एक ही टाइम। सिर्फ क्या करना है, आपकी जेब में जो ये, ये है ना, ये जिसके हाथ में फाइव जी मटेरियल है, फाइव जी है, ये मिलिट्री टेक्नोलॉजी है, मिलीमीटर वेव टेक्नोलॉजी। अगर ये आपने पॉकेट में यहां डाला है, कहीं भी बॉडी में डाला हुआ है, और आपके शरीर में ये केमिकल डाला हुआ है जो पिछले दो साल से डालने के लिए सरकार चली हुई है, तो वो इतना एक्टिव होता है कि वो सीधा अटैक मारता है, या तो ब्रेन स्ट्रोक दिल में या सीधा ब्रेन पे, सीधा स्ट्रोक, हाँ, ऑन the spot. ये टेस्टिंग बहुत जगह हो चुकी है,
पेपर में तो आया हैलोवीन परेड में लाखों लोग थे वहां पे टीवी ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਹੈ ਨਾ।
समझ रहे हैं? लेकिन क्योंकि हमको रिसर्च करने की आदत नहीं, हमको बोलने की आदत नहीं, हमको लड़ने की आदत भूल चुके, लेकिन कुछ लोग हैं अभी भी जिन्होंने तेरह महीने तक बॉर्डर पे बैठ के अपने अगली पीढ़ी को बचाने की लड़ाई लड़ी, वो भी किसी तरह से उस बात को वहां तक नहीं पहुंचा पाए, क्योंकि आपकी पंजाब की जितनी जत्थेबंदियां थी, सभी जत्थेबंदियों को हमने बैठ के बहुत डिटेल में समझाया कि जी ये हो रहा है, ये लड़ाई सिर्फ ज़मीन बचाने की नहीं है, ये लड़ाई सिर्फ तीन कानूनों की नहीं है, तीन कानून तो छोटी सी चीज़ है, इसके अलावा जो अगले कानून आ रहे हैं उनका तो अंदाजा भी नहीं है आपको। मालूम है क्या PendemicTreaty किस किस को मालूम है आप में से? PendemicTreaty मालूम है जी?
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः लोगों को PendemicTreaty मालूम है।
मुझे पता है, आप नहीं बताइए।
यूपीएसएसएफ के बारे में किस किस को पता है? एक, एक बंदे को, दो, तीन।
पेंडेमिक का तो बता दो आप।
मैं आपको बता रहा हूं जी, नए कानून आ रहे हैं और पूरे देश में आ रहे हैं, और ये इस लेवल पर आ रहे हैं कि आप सोच भी नहीं सकते कि कितना भयानक दौर होगा। पहला कानून पानी का, जिसके घर में समर्सिबल है दस हजार रुपया सालाना शुरुआत में टैक्स। अगर कानून, अगर किसान बीज कहां से लाया, अगर ये साबित नहीं कर पाया तो तीन साल की कैद। बिजली प्रीपेड होगी, सबके चिप वाले मीटर होंगे, आधार से जुड़ा होगा, और कंपनी जितना चाहे उतना रेट बढ़ा सकती है। तीसरा, बिजली आदमी की नहीं रहेगी, पानी के ऊपर प्राइवेट कंपनियों को अधिकार दिया जा सकता है, बेचा जा सकता है। आपके डैम, नदियां, तालाब, जोहड़, इनको देने की तैयारी चल रही है। निर्मल सरोवर योजना, निर्मल सरोवर योजना जो है इंडो इजराइल प्रोजेक्ट लाया जा रहा है, इजराइल लेके आया जा रहा है देश के अंदर। इस पूरा जो ये षड्यंत्र जो मैंने आपको पूरा बताया है ना, जो मैंने रॉथस्चिल्ड का नाम लिया था, पूरी बैंकिंग प्रणाली, पूरी दुनिया की बैंकिंग को संभालता है, वो एक जूस है, वो एक इजरायली है, और वो उस पूरी की पूरी गैंग का टॉप पे बैठा हुआ आदमी है जो सबको कंट्रोल करता है, और वही आदमी के नेतृत्व में ये सब कुछ हो रहा है। इसीलिए मैं पूरे इजराइल को नहीं नाम ले रहा हूं, क्योंकि इजराइल की जो जनता है उसका भी हाल हमारे जैसा ही है, लेकिन ये जो तेरह लोग हैं, मैं इन्हीं को इजराइल बोल रहा हूं। इसलिए मैं बार बार बोलता हूं, मैंने आज से सात महीने पहले बोला था, अपने देश में इजराइल आ रहा है, इजराइल आ रहा है, इजराइल आ रहा है। आने वाले वक्त में इजराइल ही इजराइल होगा। आपकी सब्जी की जितनी टेक्नोलॉजी है दोबारा डेवलप करने की, उनमें इंडो इजराइल प्रोजेक्ट है। आपके जोहड़ साफ हो रहे हैं, वो इंडो इजराइल प्रोजेक्ट है। आपके कुछ भी काम हो रहा है वो इंडो इजराइल प्रोजेक्ट है। जितने भी ड्रोन की टेक्नोलॉजी है, जितना सारा इंडो इजराइल है। अब कमाल की बात इस देश की यह है कि प्रधानमंत्री सपोर्ट कर रहा है इजराइल को, विदेश मंत्रालय सपोर्ट कर रहा है फिलिस्तीन को, मतलब ऑफिशियल, क्योंकि प्रधानमंत्री वहीं से चल रहा है आजकल का। फिर इसके बाद आप चले जाइए, यूपीएसएसएफ बनाया उन्होंने, यूपी के अंदर स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स बनाई है उन्होंने, और वो उसकी तर्ज पर पूरे देश में स्पेशल टास्क फोर्स बनने जा रही है आतंकवादियों को रोकने के लिए। उस फोर्स के पास क्या अधिकार हैं कि बिना वारंट के आपके घर में घुस सकते हैं, बिना सर्च वारंट और बिना अरेस्ट वारंट के। आप उस फोर्स ने अगर आपको गिरफ्तार किया है तो छह महीने तक उनको चार्जशीट दाखिल ना भी करे तो चलेगा।
अभी वो था अभी हुआ था हमारे पंजाब में, अमृतपाल वगैरह को उसी में डाला है,
हुआ उसी में डाला है। वो, वो यूएपीए है, वो पूरे देश के लिए यूएपीए है।
एक ही बात,
मतलब जब यूएपीए के खिलाफ अपन खड़े होंगे तो स्टेट की बना देंगे फोर्स। वो यूएपीए का कमाल देखना आप, यूएपीए कब बना मालूम है आप लोगों को?
कुछ साल कुछ साल पहले ही।
अनलॉफुल है, अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट 1965, ये कानून बना 1965 में। इमरजेंसी कब आई? 1975 में, 10 साल बाद। अब दोबारा मोदी सरकार ने यूएपीए को एक्टिव किया, पढ़ा था, दोबारा नोटिफिकेशन, मतलब उसको टाडा वाडा और यूएपीए को बंद कर दिया गया था। जब वो, आ, जेपी का आंदोलन हुआ उस टाइम पर ये लगने बंद हो गए थे, क्योंकि नोटिफिकेशन आ गया कि भाई अब ये इनएक्टिव हो जाएगा, अब इसका कोई काम नहीं। इसने आके एक्टिव किया मालूम कब? 2017-16 के आसपास। इसका मतलब अपन मान सकते हैं कि 10 साल बाद 25-26 में इमरजेंसी के चांसेस हैं। अब की बार फास्ट चल रहे हैं इसलिए 25-24 में भी हो सकते हैं, 25 में भी हो सकता है। 24 के लिए वो पहले ही बोल चुके हैं कि 24 में एक ऐसी बीमारी आ रही है, पिछले वाली बीमारी से 6 गुना मौत होने वाली है। और ये बात हम लोग 2 साल पहले से बोल रहे हैं कि जिस जिसके शरीर में सरकार का भेजा हुआ केमिकल चला गया वो भी ऐसे ही मरने वाले हैं। यानी कि मरेंगे असल में साइड इफेक्ट से और बताएँगे वो लोग नई बीमारी, और उसके नाम पर लगेगा फिर लॉकडाउन दोबारा से। तो जो बचे खुचे Loan वाले बचे हुए हैं उनका भी हो जाएगा बट्ठा गोल, और फिर सबकी जमीनें एक एक करके होती रहेंगी नीलाम। सबके घरों पर ताले लगने हैं, क्योंकि आपके जो लाल डोरे तोड़ करके सबको पुराने घरों पर Loan दिया गया है, सबको दिया गया, दे रहे हैं। मतलब उनकी कोशिश यह है 100% आदमी Loan में आना चाहिए। सोशल क्रेडिट स्कोर लेकर के आना है, जो शब्द है जो आप बार बार सुनोगे, social credit score, credit score याद रखना ये शब्द। अब वो यूपीएसएसएफ के अंदर जो मैं बात बता रहा था कि आपको जबरदस्ती उठा के ले जाएँगे, उसके बाद पहले जो है सिर्फ जेल में जाने वाले आदमियों के लिए ही फिंगरप्रिंट लिए जाते थे, थाने में फिंगरप्रिंट ले नहीं सकता था थानेदार। लेकिन DNAProfilingAct और क्रिमिनल आइडेंटिफिकेशन प्रोसीजर एक्ट के तहत वो आपके थाने में ही आपका डीएनए सैंपल जबरदस्ती ले सकता है। मतलब ये अब मैं आगे कानून बता रहा हूं। उसके बाद जेल में जब आप चले गए और 6 महीने बाद जब, क्योंकि 6 महीने बाद तो उनको देना पड़ेगा कुछ ना कुछ, 6 महीने बाद जब उनको बाहर आए और उनको पूछा कि तुमने हमको किस कानून के तहत या किस गलती के या किस क्राइम के तहत तुमने हमको जेल भेजा था, और वो जवाब नहीं दे पाया, तो आप उसको कोर्ट में नहीं खींच सकते, आप उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। ये उस एक्ट के अंदर है, क्योंकि उसने जो किया वो गुड फेथ में किया।
समझ गए?
मेरे वाला यही हुआ।
हाँ, आप क्या ठीक है। और अगर आप चले गए गलती से, गांव का आदमी था, उसको नहीं मालूम था कि इस कानून में ऐसा कुछ है, उसने कहा ना मैं तो कोर्ट में खींचूंगा, तो कोर्ट ऐसे किसी कानून, किसी ऐसे किसी केस को ले नहीं सकती है, कोर्ट को मनाही है। जो खेती के तीन कानूनों में भी था। खेती के तीन कानूनों में एग्रीमेंट वाले में क्या था कि अगर एडीसी से आप संतुष्ट नहीं होते हो तो आप कोर्ट नहीं जा सकते, और अगर कोर्ट में चले गए तो कोर्ट लेगा नहीं। यही चीज यहां है। क्लियर जी? यही चीज PendemicTreaty के अंदर है। PendemicTreaty क्या कहती है कि जिस दिन पेंडेमिक आएगा WHO घोषणा करेगा और देश ने PendemicTreaty पे साइन किया हुआ है, तो देश का संविधान नल एंड वॉइड हो जाएगा। कोई सुप्रीम कोर्ट नहीं, कोई कानून नहीं, कोई संविधान नहीं, जो WHO कहेगा वही होगा। ये उसमें लिखा हुआ है। और उसमें यह कहा है कौन सी कौन सी बीमारी पे WHO pandemic घोषित कर सकता है। बयालीस बीमारियों की लिस्ट है जो मैंने अपनी वीडियो के अंदर डिटेल दी थी, पब्लिक हेल्थ बिल के बारे में जब वो वीडियो बनाई थी, उसमें लिखा हुआ है, उसमें सिंपल फ्लू भी है, जुकाम हो जाए तो भी, बुखार हो जाए तो भी, कुत्ता काट ले तो भी, चूहा काट ले तो भी, साइड इफेक्ट हो रहा हो तो भी, कुछ भी, मतलब कुछ भी, कभी भी जब मर्जी वो कह सकते हैं आपको। ठीक है जी। उससे बड़ी बात क्या है, आपकी मर्जी के बिना वो आपका टेस्ट कर सकते हैं जो वो चाहें। आपकी मर्जी के बिना आपको कोई भी इलाज दे सकते हैं वो जो चाहें। यानी आपका अगर पक्का इलाज करना है तो पक्का इलाज भी कर देंगे, क्योंकि पहले किया ना इन्होंने, टेस्टिंग किया इन्होंने, बंदे को ले गए इलाज कराने के नाम पे, पक्का इलाज करके सफेद चादर में लपेट के पकड़ा दिया। कईयों को तो पकड़ाया भी नहीं, अपने आप ही फूक आए, जिंदा ही जला दिए बहुत से लोगों को तो संस्कार के नाम पे किया है जी। मैं जो कह रहा हूं वो ये कर चुके हैं, इसलिए मेरी बातों को आप ये मत सोचना कि ये हवाई हवाई बात कर रहा है। मैं ये बातें जब पहले बताता था लॉकडाउन से पहले, तो लोग कहते थे पगला गया मास्टर, सटका गया, सटक गया दिमाग इसका, समझे ना जी। तो ये पहले कर चुके हैं, अब थोड़ा एक इन लोग ज्यादा कर रहे हैं। उसी कानून में, ये कानून है, मैं नहीं कह रहा हूं जी, लिखित में पड़े हुए हैं, पब्लिक डोमेन में पड़ा, पब्लिक हेल्थ बिल 2017 का पड़ा हुआ है, प्रेशर डाल देते हैं। पीछे अवेकन इंडिया मूवमेंट ने दो ढाई लाख ईमेल भेजी पीएम को, तब जाके रुका वो साइन, नहीं तो 2021 में साइन कर रहा था वो, मुश्किल से रुका। अब फिर तैयारी कर रहे हैं वो करने का। 2024 में उसी आदमी को प्रधानमंत्री की कुर्सी दी जाएगी जो आदमी इनके ऊपर साइन करने की हां भरेगा, वो पप्पू हो, खुजलीवाल हो, मोतीलाल हो, कोई भी हो, समझ गए ना।
अब उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि वो उनको इस बात से फर्क नहीं है कि गद्दी पे कौन बैठा है। जब टैक्सेशन हमारा है, पैसा हमारा है, बैंकिंग हमारी है, कर्जे पे जमीन हमारी। अब एक बात बताओ, जमीन कहां पे कर्जे पे पड़ी है, कहां गिरवी पड़ी है? बैंक के पास। बैंक प्राइवेट होने लग जाए और अडानी का हो जाए तो जमीन किसके हो गई? अडानी की। अडानी की शेयर मार्केट का, अडानी का बिजनेस कहां से चलता है? Share market. Share market कहां से चलती है? Wall Street, New York. Wall Street कहां से चलती है? लंदन। लंदन में कौन बैठे हैं? वो इजरायली। तो अडानी की सारी प्रॉपर्टीज के अंदर उन्हीं इजरायलियों की इन्वेस्टमेंट है। यानी कहने का मतलब क्या हुआ, अडानी को जब चाहे मिट्टी में मिला देते हैं। अभी छह महीने पहले हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई और तेरह लाख करोड़ रुपए का नुकसान हो गया। किस लिए हुआ था यह नुकसान? यह सिर्फ अडानी को उसकी औकात याद दिलाने के लिए था कि फालतू हवा में उड़ेगा तो मिट्टी में मिलाना भी जानते हैं। उससे पहले विजय माल्या जैसे बहुत आए, ये सहारा इंडिया वाले बहुत आए, जो, जो भी हवा में उड़ा उसको मिट्टी में मिलाने में दो मिनट लगते हैं। वरना इन्होंने कोई क्राइम नहीं किया हुआ क्या? मुद्रा पोर्ट पे जब इतनी पकड़ी गई थी, अडानी अंदर नहीं होना चाहिए था, लेकिन नहीं, अभी इसराइल का हाथ उसके ऊपर है, अभी उसकी सारी कंपनियों में इसराइल का पैसा लगा हुआ है। तो अभी आपका पैसा उन कंपनियों को लाना है। फिर जो डूबता है तो पैसा आम इंसान का डूबता है, क्योंकि उनको तो पहले मालूम होता है। हिंडनबर्ग रिपोर्ट आने से पहले हमको मालूम था कि रिपोर्ट आएगी और पैसा डूबेगा। हमने तो पूरी वीडियोस बना रखी थी भाई साहब, आपने तो सुने नहीं। हमारा निडर इंडिया चैनल है, उसके ऊपर बोला, मैं जब भी कोई इवेंट होता है तो ये होने वाला है, पहले बोल देते हैं हम लोग। वो हुआ, पैसा डूबा। किसका डूबा? आम इन्वेस्टर का। बड़ी उद्योग उनका नहीं डूबा, उन्होंने तो पहले निकाल के दूसरी कंपनियों में इन्वेस्ट कर लिए। जो पैसा पड़ा था वो हमारा पड़ा था, एलआईसी का पड़ा था, सरकारी कंपनियों का पड़ा था, एचपीएल का पड़ा था, बीपीसीएल का पड़ा था, या आम इन्वेस्टर का पड़ा था, वो सब गया। तो ऐसे ही अंबानी का, ऐसे ही अडानी का। आप अनमोल अंबानी की ट्विटर हैंडल को एक बार सर्च करो ना, देखो दो भाई हैं, अनिल अंबानी और मुकेश अंबानी। एक भाई तो टॉप पे है और दूसरा भाई का कोई बिजनेस नहीं चल रहा। वो जो दूसरा भाई है उसका लड़का अनोल, अनमोल अंबानी है। अनमोल अंबानी की एक बार ट्विटर हैंडल पे देखो, वो सारा बता रहा है आपको, क्योंकि वो तो उसी परिवार का हिस्सा, उसको तो वहां तो बैठ के मीटिंग ही होती थी। तो अब वो एक ने नहीं मानी देश के साथ गद्दारी करना, वो बरकत में जा रहा है, एक गद्दारी कर रहा है तो वो टॉप पे जा रहा है। जो उनके हिस्से में, जो उनके वाले में शामिल हो जाएगा उसको सत्ता भी मिलेगी, उसको पैसा भी मिलेगा, उसको पावर भी मिलेगी। जो नहीं होगा उसको गोली मिलेगी। यह बात हेनरी किसिंगर अपनी किताब में बोल चुका है, इकोनॉमिक हिटमैन, किताब पढ़ के देखिएगा, the economic hitman, उसमें किसिंगर खुलेआम बोलता है कि हम लोग हिटमैन हैं, सत्ता में बैठा हुआ आदमी या समाज में चल रहा आदमी, हम दो ऑप्शन देते हैं दो हाथ में, एक हाथ में है पैसा और पावर, जितनी चाहिए बोलो, पैसा चाहिए कि पैसा, पावर चाहिए तो पैसा, और नहीं दूसरे हाथ में बंदूक है, मरना पड़ेगा जो भी बोलता है।
मतलब आपके पास ऑप्शन ही नहीं है। अभी ये बाबा रामदेव 2011-12 में खूब चिल्ला चिल्ला के बोलता था रॉथस्चाइल्ड रॉकफेलर के बारे में, अचानक 14 में आत्मज्ञान हो गया, चुप हो गया, क्योंकि 6000 एकड़ जमीन मिल गई उसको फ्री में और करोड़ों का कारोबार चल पड़ा और उधर से उसकी मनमर्जी के टिकट और उसकी चलने लग गई, तो बढ़िया ठीक है। इधर से ये जो आप ये अरविंद केजरीवाल 11-12 में जब ये परिवर्तन चलाता था, जब ये उधर आ, बैठा था, हैं इंडिया अगेंस्ट करप्शन में, सारा कहानी पता है इसको, टोटल कहानी कि सरकारें कैसे चलती हैं, लेकिन ये भी बोला गायब, ये भी चुप।
आप, आप कब से बोल रहे हैं ये चीज़?
मैं तो 12 में मुझे पता चला था तो मैंने नौकरी छोड़ दी उसी दिन।
तो जिंदा कैसे हो ये बताओ।
मैं अभी उनके लिए खतर, मैं अभी सत्ता में नहीं हूं ना, ना मैं सत्ता अचीव, अभी इतनी पब्लिक नहीं है ना अपने साथ। अब देखो अरविंद केजरीवाल लाला के साथ इतनी पब्लिक हुई, लाला को डाउन मार दिया। अब लाला चला, लाला मतलब बाबा, लाला रामदेव, वो चला गया बीजेपी के साथ। फिर बीजेपी के अजीत डोभाल ने विवेकानंद फाउंडेशन बनाई और विवेकानंद फाउंडेशन बनाकर आ, सारे क्रांतिकारी जो सो कॉल्ड क्रांतिकारी है, देखो ना, सो अभी हम लोग सारे सो कॉल्ड क्रांतिकारी हैं मेरे समेत, तो उनको बुलाया और ऐसे ही सभा बुला करके ऐसे ही कहा कि हम देश के लिए लड़ेंगे, सारा पैसा आरएसएस वो अजीत डोभाल देगा और जो लोग हैं वो आरएसएस और रामदेव देगा। तब जाकर के अरविंद केजरीवाल को उसका फेस बनाया। अरविंद केजरीवाल को कहा गया एक गांधी जैसा चेहरा लेकर के आओ, उधर से अन्ना को लेकर के आया गया, जिसमें किरण बेदी और ये कुमार विश्वास दोनों जने जाकर के लेके आए थे। सारा स्क्रिप्ट अजीत डोभाल ने लिखा हुआ था, जिसको बाद में एनएसए बनाया गया। अब अरविंद केजरीवाल को एज ए हीरो प्रोजेक्ट किया गया। एज ए हीरो प्रोजेक्ट करने के बाद में आपने नोटिस किया होगा कि एक वेव चली कि दिल्ली में केजरीवाल और सेंटर में मोतीलाल। तो उसके बाद जब ये पूरी वेव चलती है तो दोनों की सरकार लगभग लगभग बराबर बनती है। उसकी चौदह में बनती है मई में और इसकी पंद्रह में बनती है, जो दूसरे वाली सरकार। पहली सरकार में सरकार बनते ही पहले ही दिन, आपको ध्यान हो फरवरी में, सॉरी, बनते ही पहले ही दिन जब इंटरव्यू होता है तो केजरीवाल से पूछा जाता है तुमने जो प्रॉमिसेस किए हैं वो कितने दिन में डिलीवर करोगे। वो सवाल आज तक सेंटर में बैठे मोदी से किसी मीडिया वाले ने नहीं पूछा। ध्यान है ना, सारी मीडिया इसके केजरीवाल के अगेंस्ट खड़ी थी, सॉरी मीडिया। फिर इसने सरकार गिरा दी तो भी अगेंस्ट खड़ी थी, उसके बाद भी ये सरकार बनाया पंद्रह में तो भी अगेंस्ट खड़ी थी। लेकिन दो तीन महीने के बाद मीडिया का जो रुख है वो पलट गया और अब वो इसके गीत गाने लग गई। मतलब मेन स्ट्रीम मीडिया जो केंद्र में बैठी है वहां पर दिल्ली में, वो मीडिया जिसके अगेंस्ट बोल रही है, जिसके फेवर में बोल रही है, वो उनका आदमी है सीधा। हम हैं, हमने बोलना शुरू किया, हमको कौन पूछता। हमने पंद्रह साल सोलह साल तक काम किया इसके ऊपर, ह्यूमन इंटेलिजेंस पे, कि आदमी का बच्चा कैसे सोचता है, कैसे काम करता है, किस काम के लिए बना है। उसी पे मैं एजुकेशन पे काम करता करता लोगों को समझाया करता था। आप सोचिए, जब मैं दो हज़ार बाईस में गिरफ्तार हुआ और तीन दिन जेल में रह के आया, जब मास्क वाले मसले पर, जब मैं बाहर आया, आप जानकर हैरान होंगे कि मेरे पिछले पंद्रह बीस साल का काम जीरो कर दिया उन लोगों ने। मतलब कोई अगर मुझे जानता है, आज अगर आप सर्च करोगे डॉक्टर Devender Balhara, तो सबसे पहले जो वीडियो आती है वो एक दिल्ली के डॉक्टर देवेंद्र की आती है जो सीरियल किलर है। फिर आती है मतलब अपने वाली वाली बात तो कि भाई ये भी कोई मानस है, लेकिन वो भी सिर्फ ऐसा दिखाया जाता है कि ये आदमी केवल गवर्नमेंट का विरोधी है, असलियत में मैं क्या काम करता था वो नहीं। तो अभी क्या है, चौबीस के चुनाव तक हम लोग बचे रहेंगे। चौबीस के चुनाव में हम या तो उनके साथ चले जाएंगे तो भी बचे रहेंगे, अगर उनके खिलाफ हुए और हम उनकी इस व्यवस्था के लिए खतरा बन गए, उस दिन अपन नहीं बचने वाले। अभी हम व्यवस्था के लिए खतरा नहीं है, इसलिए बचे हुए हैं। जब राजीव दीक्षित खतरा बने, जब तक राजीव दीक्षित बोल रहा था, मंचों पे बोल रहा था, कोई बात नहीं, भाषण दे रहा है, लोगों को जगा रहा है, तब तक कोई दिक्कत नहीं थी। लेकिन राजीव दीक्षित ने भारत स्वाभिमान की घोषणा करी, जीवनदानी बुलाए, लोगों को ट्रेनिंग देनी स्टार्ट कर दी, राजनीतिक विकल्प चालू कर दिया और देखा गया तो सब खा जाएगा, चला गया ले गए। यानी कि हम अगर सत्ता के इन्हीं सिस्टम में बैठते हैं, इसी सिस्टम में बैठ के, मतलब हम लोग कोई पॉलिटिकल पार्टी बना लें और वो कर लें तो नहीं है, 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 है। अगर हम कोई पॉलिटिकल पार्टी बना लेते हैं और इन्हीं के सिस्टम में फिट हो जाते हैं और फिर दस बीस पचास मतलब जैसा कैसा एमएलए, मतलब जितना हमारे साथ लोग जुड़ेंगे उसके हिसाब से वो बता देंगे पहले ही तेरे को मिनिस्टर बनना है कि तेरे को सीएम बना देंगे, मतलब पहले से तय करता है। ये ये भगवंत भगवंत मान देखो ना, सब पहले से मालूम है इनको सरकार किसकी बनेगी। आप नहीं सोचे, जब पंजाब में सरकार आती है वो भी लोग हार जाते हैं जिनके हारने का कोई चांस ही नहीं था। वो किस लिए हराए गए मालूम है? कि सदन में असलियत बताने वाला कोई भी बड़ा नेता खड़ा ना हो। यह सिर्फ यहां नहीं हुआ है, गुजरात में भी यही हुआ है और हिमाचल में भी यही हुआ है।
उस टाइम पे आपका जब पंजाब का चुनाव था तो तीन चुनाव थे, वहां फुल मेजोरिटी पप्पू को दे दी, वहां फुल मेजोरिटी मोतीलाल को दे दी, यहां खुजलीवाल को दे दी। फुल एकदम बोलने वाला ऐसा कोई नेता नहीं होगा जो पूरी की पूरा षड्यंत्र बता देगा खिलाफत में। पब्लिक लीडर कोई नहीं होगा, लीडर होगा केवल पॉलिटिकल पार्टी का पालतू रहेगा वहां। मतलब पब्लिक लीडर होगा तो पब्लिक की बात करेगा, ऐसा कोई नहीं है, ना सेंटर में है, ना हरियाणा में है, ना पंजाब में है, ना मध्य प्रदेश में है, ना महाराष्ट्र, कहीं नहीं है। सब बिकाऊ माल तैयार करके रखे हुए हैं। तो उस कानून पे फिर से आते हैं, PendemicTreaty पे। PendemicTreaty में क्या है ये मैंने आपको बता दिया कि आपकी मर्जी के बिना आपको घर से उठाना, आपका टेस्ट करना, आपका इलाज करना, असली इलाज या पक्का इलाज जो सा भी वो चाहें वही इलाज करना, और वो उनके हाथ में है। उससे बड़ी बात क्या है कि यदि सरकार के किसी अधिकारी को शक है कि आपके घर, आपके डंगर, आपके परिवार, आपके कपड़े, आपके डबल बेड, आपकी फसल किसी में भी वायरस है, तो वो उसको डिसइंफेक्ट कर सकता है। और डिसइंफेक्शन की डेफिनेशन जो शुरू में दी हुई है उसमें लिखा हुआ है किलिंग या बर्निंग, फायरिंग, फायर भी कर सकते, आग भी लगा सकते हैं सिर्फ शक के आधार पर।
ਸ਼ੱਕ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ।
और यदि बाद में टेस्ट में नेगेटिव आ जाए, क्योंकि पहले भी हुआ ना कई बार ना कि टेस्ट पहले ले लिया, शक था, ले गए उसको उठा के, बाद में पता नेगेटिव है तो घर छोड़ गए, वो था ना पिछली बार भी। अगर बाद में पता चले कि नेगेटिव आया और उसमें वायरस नहीं था तो आप मुकदमा नहीं कर सकते, क्योंकि उसने जो किया गुड फेथ में किया। वही लाइन बिल्कुल डिट्टो लाइन लिखी हुई है, वही खेती के कानून में, वही यूपीएसएसएफ में, you UAPA में, यही पब्लिक हेल्थ बिल में, यही PendemicTreaty में, सब में यही लाइन लिखी हुई है कि आप मुकदमा नहीं कर सकते। और अगर आप कर दोगे तो कोर्ट को अधिकार नहीं है कि उस मुकदमे को ले ले। ठीक है जी, बढ़िया कानून बन रहे हैं। गांव में आपका अगर धंधा बिल्कुल चौपट हो गया है, रोटी खाने के भी लाले पड़े हुए हैं, कर्जे की किश्त नहीं चुका पा रहे हो, तो अपने घर का एक कमरा ओयो के हिसाब से सेट कर सकते हैं। लड़का लड़की को अगर व्यभिचार के लिए सस्ता कमरा चाहिए तो वो आपके गांव में आके आ जाएंगे दो घंटे के लिए, तीन घंटे के लिए। पूरे गांव के कल्चर को खराब करने की योजना चल रही है।
हिमाचल में तो कर ही दिया।
हिमाचल में नहीं, हरियाणा में भी आ गया ओयो कमरा अपने घर में। ठीक है जी, बढ़िया है ना। लड़की की उम्र अठारह साल नहीं इक्कीस साल कर दी गई है। और कमाल की बात यह है कि हमारी बेटी इक्कीस साल की शादी, इक्कीस से पहले शादी नहीं कर सकती, लेकिन सोलह साल की लिव इन में रह सकती है।
है ना कमाल की बात। लिव इन में 16 साल की रह सकती है, 21 से पहले ब्याह कर दिया तो मां बाप को जेल हो जाएगी। तो 16 से लेके 21 तक अगर बीच में प्रेग्नेंट हो जाए, देखो जी, अगर वो प्रेगनेंसी को गिरा देगी तो जीवन में कभी मां नहीं बन पाएगी, सारी उम्र गिल्ट में रहेगी। और अगर बच्चा नहीं गिराएगी और परिवार जो है वो पालने से मना कर दे तो सरकार ने हर जिले में शिशु पाल, पालन केंद्र बना दिए हैं, आपके नाजायज बच्चों को सरकार रख लेगी, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब क्या बढ़िया इंतजाम, आपसे पूछे बिना आपके लिए कानून बना रही हैं सरकारें, क्योंकि वो कल्चर लेकर के आना है उनको, आपकी अपनी कल्चर को बर्बाद करना ही करना है इन्होंने। और इसको बचने का एकमात्र रास्ता है, अपनी कबीलियाई कल्चर वापस लानी पड़ेगी, बस। कोई नहीं, कोई रास्ता ही नहीं है इसके अलावा आपके पास। अपना बच्चा अपने गांव में रहेगा, हमें कैसा बच्चा चाहिए वैसी पढ़ाई पढ़ाएंगे, हमें जैसा चाहिए, अपने को जो जो गांव की कल्चर के हिसाब से हमको तैयार करना है वैसा बच्चा तैयार करेंगे। ना पढ़ने के लिए बाहर जाएगा गांव से, ना नौकरी करने के लिए बाहर जाएगा, अपने गांव का कल्चर बनाएंगे। लेकिन उससे पहले आपका पक्का इंतजाम इन्होंने कर दिया है। वो क्या कि आपकी अकेले अकेले की जमीन तो ये लोग कर्जे में बैंकों पर गिरवी रख चुके हैं, और जो आपकी सामूहिक जमीन है, अस्पताल की, स्कूल की, जोड़ की, बणी की, शामलात की, या तालाब की, या जंगल की, या बणी या रास्ते की, जो भी उसके चौपाल की, या जो भी आपकी इकट्ठे होने की जगह होती है, वो सारी जमीनें सरकार अपने नाम रजिस्ट्री कर चुकी है। पता आपको ये बात
ਅਰੇ ਠੱਗੀ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਹੈ ਜੀ ਹੁਣ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰਾਈਮ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਤੇ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਜੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ।
है? लगा होया ना, समझ गए ना जी? अब सोचो, आपकी अपनी जमीन भी गिरवी पड़ी है और सामूहिक जमीन सरकार ले गई, पानी आपके पास नहीं है, अनाज आपके पास नहीं है, बिजली इनके हाथ में है, इंटरनेट इनके हाथ में है, इंटरनेट इनके हाथ में है तो बैंक इनके हाथ में है, बैंक इनके हाथ में है तो पैसा इनके हाथ में है, सोना आपके पास बचा नहीं, लोहा आपके पास बचा नहीं, बीज आपके पास बचा नहीं, ना आदमी का, ना खेत का, ना डंगर का, आपके पास अपने पास है क्या? क्यों जी? और ये बात आप सबको पता है जो मैं बता रहा हूं, सिर्फ मैंने ये सारी कड़ी जोड़ के बताई आपको कि ये एक कड़ी पे लड़ने का समय नहीं है, सिर्फ खेती पे लड़ने का टाइम नहीं है। जितने सरकारी रोड हैं हमारी जमीनों पे बने हैं। कमाल की बात क्या पता है, भूमि अधिग्रहण कानून में पहले था कि 70% लोग जब साइन कर देंगे तो वो जमीन अधिग्रहण की जा सकती है।
लेकिन अभी नया कानून क्या कहता है कि अगर सरकार को कोई मकान चाहिए, आपका मकान है और अडानी जी को लगा कि यहाँ पे मॉल बढ़िया बन सकता है, तो वो सरकार को चिट्ठी लिखेगा कि triple P model, public private partnership के मॉडल में ये वाली जगह चाहिए, तो आपका आधार कार्ड सरकार के पास ऑलरेडी है, बैंक अकाउंट ऑलरेडी है, ज़मीन के कागज ऑनलाइन है, आपके अकाउंट में डीसी रेट के हिसाब से पैसे पहुंच जाएंगे, महीने भीतर खाली कर दो। ये प्रैक्टिकल मध्य प्रदेश में चार किसानों के साथ हो चुका है।
जमीन अधिग्रहण हो जाएगी।
हाँ,
लीज पे के परमानेंट?
जो भी करना।
आपकी नहीं रहेगी, बस आपका, आप, आप अपना निकलो बाहर। ठीक है जी, वेरी गुड हो रहा है।
पंजाब 'ਚ ਵੀ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਜੀ, ਇੱਕ ਬਾਗ ਦੇ ਹੋਇਆ ਜੀ।
पंजाब में हो चुका है, हो गया तो हो गया, बढ़िया, अच्छी बात है, मुबारक हो। <laughs> ठीक है जी, तो जी अब आपके पास मौका है इस लड़ाई को लड़ने का। देखो जी, तरीका है और मौका है, दोनों चीजें हैं, क्योंकि जो गांव का आदमी है उसे मालूम नहीं है लड़ना कैसे है। हमने कहा कि Janta Sarkar Morcha पांच मोर्चों पर लड़ने की प्लानिंग कर रहा है। पहला मोर्चा जल, जंगल, जमीन और जानवर, ये चार चीजों के बारे में फैसले गांव लेगा। हम ये अल्टीमेटम जारी करेंगे सरकार को। पानी पे, जमीन पे, जमीन मेरी, मेरा एक मकान है, सरकार ने सौ घर हैं वहां पर, निन्यानवे घरों ने साइन कर दिए, मुझे मेरी जमीन नहीं बेचनी है। मैं कहता हूं मेरे पुरखों की जमीन वहां क्यों बेचना, क्यों आपको विस्थापित करना, मालूम है इनको? केएमपी के पास ढाई लाख एकड़ का पहले से इन्होंने वो कर लिया है, सर्वे कर लिया है कि ये ढाई लाख एकड़ में ग्लोबल विलेज बनाने वाले हैं। आपको मालूम पड़े ग्रुप हाउसिंग सोसाइटी बनाकर ये टेस्टिंग कर चुके हैं कि एक गांव के आदमियों को बसाने के लिए कितनी लंबी, कितनी ऊंची ग्रुप हाउसिंग सोसाइटी चाहिए। तो आपके गांव अगर उजाड़ने हैं तो कितनी ग्रुप हाउसिंग और कितनी जमीन चाहिए, उसके हिसाब से ये केएमपी के आसपास ग्लोबल विलेज के नाम पे बना चुके हैं। तो आपके पास अपनी जमीन नहीं बची, खाने के लिए अनाज नहीं बचा, पैसा आपके पास है नहीं, गोल्ड आपके पास है नहीं। जब आप ऐसी हालत में आ गए तो फिर आप क्या कहोगे, माई बाप रोटी रोटी दे दो, जिधर मर्जी रख लो। क्यों जी?
ਜਿਉਂਦੇ ਲਈ ਚਾਹੀਦੀ।
फिर रोटी रोटी रखने के लिए बोलेगा ये तेरे को कबूतर खाना दे रहे हैं। आप सोनीपत के पास जाओगे ना, खाली पड़े हैं वो, इसीलिए बना रहे हैं। या हर शहर के बाहर दीनदयाल उपाध्याय आवास योजना के तहत छोटे छोटे कमरे बना करके सब्सिडी दी जा रही है, सरकार खूब प्रमोट कर रही है उनको। हर छोटे शहर के बाहर भी आप देखा होंगे ना, मोहाली बन गए, सब जगह बनेंगे ये। तो या तो आपके शहर के नजदीक या वहां पर उसके एमपी पर, तो वहां ये हो रहा है। तो आपको जानकर हैरानी होगी कि आपके सारे गांव को, सारे लोगों को वहां पर रखने के लिए कितने कबूतर खाने चाहिए, ये सब वो टेस्टिंग करके आपके जो जीरकपुर से परली साइड जाओगे तो सिर्फ ये कबूतर खाने ही कबूतर खाने हैं, ठीक है जी। उधर केएमपी के आसपास जाओगे यही है, इधर से जाओगे एंट्री करोगे तो यही है, जिधर से एंट्री होएगी बड़े शहर की वही होगा। आपको गांव से क्यों उजाड़ना है? क्योंकि जिस संविधान के जिस धारा की मैं आपसे बात कर रहा था वो धारा आपके अधिकारों को सुरक्षित रखती है केवल तब जब आप अपनी पुश्तैनी जमीन पर बैठे हो, जब आप अपनी पुश्तैनी जो आपकी पारंपरिक वेशभूषा है उसको आपने पहना हुआ है और आप अपनी कल्चर को मानने वाले हो। यदि आप उन्हें अपना कल्चर मानते हो तो आपके कल्चर ही आपके नियम और आपका संविधान होते हैं। ये वहां पर ऑलरेडी मेंशन्ड है कबीलों को बचाने के लिए। तो जैसे ही आप अपनी जमीन को वापस लेने की लड़ाई लड़ते हो और जमीन पे अपना अधिकार कर देते हो गांव के ऊपर, तो गांव पूरी जुरिस्डिक्शन से बाहर हो जाएगा, नॉन जुडिशियल हो जाएगा, तो सरकार का अधिकार खत्म। हम लोग ऐसे लेवल पे जा सकते हैं। ग्राम सभा के पास इकहत्तरवें और बहत्तरवें संशोधन के अंदर यह मेंशन्ड है कि ग्राम सभा में 70% लोगों ने अगर ये सिग्नेचर करके दे दिया तो जो ग्राम सभा बोलेगी वो सरकार को मानना ही पड़ेगा।
कोर्ट को भी कि सरकार को?
सबको, सरकार को मानना तो कोर्ट कहां जाएगी, उल्टा ये अमेंडमेंट तो संविधान का ही है ना, और कोर्ट तो संविधान से ही चलती है। तीसरा
नहीं, ये गलत कह रहे हो, कोर्ट संविधान से चलती है बिल्कुल भी नहीं, सबसे ज़्यादा संविधान यही तोड़ते हैं।
क्या <laughs> असलियत में तोड़ते पर दिखाते तो यही है ना, लेकिन वो वहां कर नहीं सकते कुछ भी पब्लिक की स्ट्रेंथ के आगे। अब आप देखिए तेरह महीनों में अगर किसान आंदोलन ने मेरे को कुछ सिखाया और जो हमको सीखने की बात है वो ये है कि सरकार भी रींग ली, संसद में पास हुए कानून वापस लिए गए, सुप्रीम कोर्ट भी रो ली कि हम कमेटी बना देते हैं तुम्हारे लिए, हमने सुप्रीम कोर्ट को भी रिजेक्ट कर दिया। ये बड़ी बात है, बड़ी बात कि हम लोगों ने सुप्रीम कोर्ट की भी मानने से मना कर दिया और सरकार की भी, और हमने वो मनवाया जो हम चाहते थे, और जो संसद में पास हुए कानून वो वापस हुए। तो जितने भी संसद में कानून पास हुए हैं आजादी से लेकर के अब तक, तथाकथित जोनसी कैसी मिली है तब से लेकर अब तक, हम अपने वापस करवा सकते हैं ना, है?
हाँ, रा- रास्ता खुल गया। अगर प्रेशर है तो।
हाँ, प्रेशर है तो अगर मेरे को चाहिए, प्रेशर कब आएगा? जब आप इकट्ठे होगे। इकट्ठे कौन हो सकते हैं? दबे कुचले लोग। दबे कुचला कौन है? सब।
प्रॉब्लम क्या है, समाधान क्या है? समाधान यह है, जब मैं गांव वालों को बोलता हूं कि खेत में जहर डालना बंद कर दो, पहली बार पूरी पैदावार बिना केमिकल बिना बाजार। हमारे पास ऐसे साथी हैं कि आपके खेत में आपको कोई केमिकल नहीं डालना पड़ेगा, पहली बार में ही पूरी पैदावार के चांसेस हैं। अब आप कर ही रहे हैं, आप भी कर ही रहे हैं, ठीक है, आपने कर लिया।
मैं कर रहा हूँ छः साल आठ साल से कर रहा हूँ।
अब हमने तरीका बता दिया गांव को, तो गांव वाले क्या बोलते हैं जब हम जाते हैं, वो ये कहते हैं जी हम कर्जे में दबे हुए हैं, नया एक्सपेरिमेंट करने के मूड में नहीं है, हमारे बस की बात नहीं है। तो हम अगर ये ऐलान कर दें कि पूरे गांव के एक एक आदमी को कर्जे से मुक्त करना हमारी गारंटी, फिर तो कर लोगे अपने गांव को तैयार? बताओ भाई। भाई अगर एक भी आदमी हम नहीं छोड़े किसी को भी, कोई शराबी कबाबी नशेड़ी जो है कर्जे से मुक्त करेंगे सबको पहले, फिर अपने गांव की व्यवस्था बना सकते हैं आप। हाँ, नशे से मुक्त अगर कर सकते हैं तो गांव कर सकता है जी, सरकार नहीं करेगी। बच्चे की पढ़ाई का इंतजाम गांव कर सकता है, सरकार नहीं करेगी। बच्चे के रोजगार का इंतजाम गांव कर सकता है, सरकार नहीं कर सकती। गांव सब कुछ कर सकता है, सरकार कुछ नहीं कर सकती। सरकार केवल वो करेगी जो उनके मालिक कहेंगे, और सरकार के मालिक वो हैं जो उनको इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए पैसा देते हैं, और इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए पैसा देते हैं नशे के तस्कर और पूंजीपति लोग, जिनका एक ही नियम है, एक ही धर्म है, एक ही जाति है, और वो है पैसा और प्रॉफिट। उसके बदले में आपकी संतानें बर्बाद होती रहे, आपके गांव के गांव उजड़ जाए, आप कैंसर से मरो, आप लड़के मरो, आप गड़ के मरो, आप जैसे मर्जी मरो, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसलिए सरकार आपके लिए काम नहीं करने वाली है, आपके लिए आपको खुद करना पड़ेगा। जिनकी औलाद बर्बाद हो रही है, जिनके गांव बर्बाद हो रहे हैं, अगर वो नहीं कर रहे तो सरकार ने ठेका नहीं ले रखा किसी का। सीधी सी बात है जी। तो एक एक आदमी को जगाना पड़ेगा। तो जितने लोग अपन बैठे हैं, हमको एक एक आदमी को जगा करके आगे लेके जाना पड़ेगा। क्या हो तुमको करना पड़ेगा। मैं आपको बता रहा हूं, 19 नवंबर को रैली रखी है हमने करनाल में, NaslBachaoRally। 19 नवंबर को लगभग 1 लाख लोग हम इकट्ठा करने का प्लान बना रहे हैं। 1 लाख लोग जब खड़े होकर के ऐलान करेंगे कि पूरे भारत में जिसके जितने मोटे चालान हैं, जितने मोटे जुर्माने हैं और जितना कर्जा है, सब हम भरेंगे। आओ तुम, होएगा जन आंदोलन तैयार। वो भरने के बाद, लेकिन शर्त एक ही होएगी, पूरे गांव का करेंगे, इंडिविजुअल का नहीं करेंगे। तो गांव इकट्ठा हो जाओ, ये ये कागज तैयार करो, आपके गांव में सिखाने आएंगे कैसे होना है कर्जे से मुक्त, आपके पूरे गांव को करेंगे। लेकिन शर्त एक होएगी, उसके बाद अपने गांव को बचाने की लड़ाई चालू करोगे आप। हमारे लिए कुछ नहीं करना, ना हमको वोट देनी, ना हमारी सरकार बनानी, ना हमको अंदर लेके जाना, क्योंकि आपको वहम है कि आप सरकार में जाकर कुछ कर सकते हो। यह प्योर वहम है। हर डिपार्टमेंट के अंदर, हर कंपनी के अंदर, हर मंत्रालय के अंदर इजराइल का और आईएसआई का एक आदमी बैठा है, उसका सॉरी सीआईए का, आईएसआई का नहीं सीआईए का, सीआईए से चलता है ये सारा खेल।
समझ गए ना आप? मोसाद से चलता है ये सारा देश, मोसाद चलाता है, वहीं बैठा हुए हैं सारे के सारे। अनिल माधव दवे का नाम सुना आप लोगों ने? आरएसएस का इतना बड़ा विचारक था, देशभक्त आदमी, जिसने अपना पूरा जीवन देशभक्ति के नाम पर आरएसएस को दिया। उसको मोतीलाल सरकार ने वो बनाया था, पर्यावरण मंत्री बनाया था, और जीएमओ की फाइल उसकी टेबल पर थी। उसी दिन बाय चांस कुछ आरएसएस के संगठन और कुछ लोग किसान संगठन वहां चले गए कि जो जीएमओ है उसकी वजह से हमारी अगली नस्लें नपुंसक और बांझ हो रही हैं, तो ये जो सरसों है और ये जो कॉटन है इसको ना दो आप इसको परमिशन, और इनकी परमिशन वापस ले लो। तो वो फाइल उसने रोक ली कि मैं नहीं करूंगा। उसका पीए जोर लगा रहा है, साहब करनी पड़ेगी, ये तो प्रेशर है बहुत। वो बोला सुन मेरी बात, मैं मंत्री हूं, मैं करूंगा करूंगा, नहीं करूंगा नहीं करूंगा। एक साल का समय देते हैं, रिसर्च करेंगे, जो उसकी फाइंडिंग्स होएंगी साल दो साल के बाद फिर तय करेंगे कि इसको लगना है, लागू करना है कि नहीं करना है। उसके बाद उसको फाइल को होल्ड पे रख दिया गया कि यह अभी नहीं होएगी। यकीन मानिए वो उसका आखिरी दिन था। अगले दिन सुबह बाथरूम में पड़ा हुआ मला।
क्या नाम था पूरा उसका?
अनिल माधव दवे, सर्च करिएगा, रहस्यमय तरीके से मौत। ठीक है। उसके बाद इन जीएमओ कंपनियों ने इधर जो ये बैठे हैं बड़े बड़े अडानी अंबानी के लोग, ये क्या कर रहे हैं मालूम है? बैकडोर एंट्री, जो यूपीएससी के अंदर बैकडोर एंट्री चल रही है, आपको मालूम है कैसे होता है? इस यूपीएससी की जो बैकडोर एंट्री है ना, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी से कम कोई आदमी नहीं बैठता वहां, आईएएस बैठता, बैकडोर से बैठा देते हैं अफसर, वो भी सीधा मंत्रालय के अंदर जाता है, कोई ट्रेनिंग नहीं, कुछ लेने की जरूरत नहीं। क्या कंडीशन है कि किसी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी का डायरेक्टर होना चाहिए। मल्टीनेशनल कंपनियां किसकी हैं? वो इन्हीं की हैं, वो वहीं से चलती हैं। उसका डायरेक्टर ने फिर इधर से रिलायंस के एक डायरेक्टर ने इस्तीफा दिया, इस्तीफा दे के मंत्रालय में जाके बैठा, वहां जाके वो फाइल साइन कराई, साइन करके फिर साल भर बाद इस्तीफा दे के वापस आके रिलायंस ज्वाइन करा। समझे? मतलब ये लोग ऐसा करते हैं, आपके हाथ में कुछ नहीं है। क्यों? क्योंकि व्यवस्था रावण की बनाई हुई है, इस पर राम भी राज करेगा तो यही होगा। व्यवस्था नीचे से बदलेगी, नीचे से, ऊपर से बदल ही नहीं सकती। वहां के लिए उन्होंने पूरा इंतजाम किया हुआ है। गांव बचा सकता है इस देश को, क्योंकि गांव बचेगा तो देश बचेगा, और गांव से देश है, देश से गांव नहीं है। गांव से देश है, गांव की परंपरा का देश है ये। अपनी परंपरा बचानी पड़ेगी आपको। हर गांव की अपनी परंपरा है, अपनी अपनी परंपरा बचा लो, कोई कहीं जाने की जरूरत नहीं है। अपनी अपनी परंपरा, उसके लिए जागरण चलाना पड़ेगा। जागरण का तरीका यह है कि मास्टर जी जब क्लास में समझाते हैं ना जी, तो सिर्फ तीन चार लोगों को ही समझ में आता होता है। उसके बाद तीन चार लोगों को जब रिवीजन कराते हैं तब आता है। फिर अगली रिवीजन, तीसरी चौथी रिवीजन में तीन चार लोगों को आता है। और जो कुछ तो ऐसे होते हैं जो सिर्फ यही कहते हैं, भाई जो बात कह रहा है ठीक है, तू बता दिए करना क्या है।
ठीक है, उनको समझ में कभी नहीं आता। वो तो कहता आप तो मरण कटन की जहां जगह बता दियो बस तू बंदा ठीक है। तो ये, ये पॉपुलेशन जो ज्यादा है ये ऐसे लोगों की है जो तब चलते हैं जब इसमें लीड करने वाले जब चलते हैं। तो गांव में जो लीड करने वाले लोग हैं देश समाज के, उनको ये बात समझानी पड़ेगी। जितने किसान लीडर है ना, सबकी लीडरी निकाल देंगे हम लोग, अगर हम लोग सच में निकल पड़े तो।
बिल्कुल।
इनकी, इनकी सब लीड करते फिरेंगे, यहीं आएंगे, क्योंकि पब्लिक को असली बात नहीं बताते ये लोग। दुकानदारी चलाने के लिए एक टुकड़ा पकड़ाते रहते हैं उनके हाथ में, ये अभी ये टुकड़ा पकड़ लो, अभी ये टुकड़ा पकड़ लो। एज अ होल पूरी कहानी समझाओ कि आप अभी शेखो साहब नशे के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं, कामयाब हो ही नहीं सकते, इनको इतना फ्रस्ट्रेटेड कर देंगे, इनकी टीम को इतना तोड़ देंगे, सवाल ही पैदा नहीं होता। तो इनको बाकी सारे मुद्दों पर लड़ने वाले लोगों के साथ खड़ा होना पड़ेगा कि हम क्या करेंगे कि जहां जहां लूप होल हैं, एक लूप होल आप बंद करोगे, एक आप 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 सब मेरे, फिर जो जहां फंसने की बारी अपन आएंगे, जहां टपने की जा।
सबने सेखों बनना पड़ेगा।
हां, सबको इसी लेवल पे जाना पड़ेगा कि तुम मेरी बात करो, मैं आपकी करूंगा, आप मेरी, आप हेल्थ वाले एजुकेशन वालों की करो, एजुकेशन वाले रोडवेज की करो, रोडवेज वाले रेलवे की करो, रेलवे वाले बैंकिंग की करो, जिसकी करने सब आपस में एक दूसरे की करो, तब जाके बात बनेगी। ये ऐसे नहीं होने वाली। आप चिल्लाते रहना अदरवाइज सबको लठ मार मार के अलग अलग करके हो ही रहा है सबका। अभी जितना भी का, जितना कार्यक्रम है किसके थ्रू हो रहा है? आपके बच्चों को WHO के लाए हुए केमिकल, बत्तीस केमिकल डालते हैं, बत्तीस इंजेक्शन है छोटे बच्चों को लगने वाले। और हमारे पास ऐसे सैकड़ों बच्चों की लिस्ट है जिन्होंने कोई पंद्रह साल का, कोई बारह साल का, कोई चार साल का, छह साल का, जो आज तक डॉक्टर की शक्ल नहीं देखी, और उनकी हेल्थ लेवल देख लो गजब। दस दस साल का बच्चे ने डॉक्टर की शक्ल नहीं देखी, और जो इनके सारे केमिकल डलवा लेता है वो छह महीने से ज्यादा ठीक नहीं रहता बच्चा, वो चौबीस घंटे बीमार रहता है। और ये कौन डालती है, ये काम कौन कर रहा है? हमारी आशा वर्कर। और वो कौन है? हमारी बहन बेटी, जो अभी हमारे ऊपर जबरदस्ती करी गई, जो दो साल में राशन नहीं मिलेगा, कोटे तनख्वाह नहीं मिलेगी, तुमको अभी लगवाना पड़ेगा, सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा। वो मास्टर जी कौन था, वो आंगनबाड़ी वर्कर कौन थी, वो आशा वर्कर कौन, वो ड्राइवर कौन, वो पुलिस वाला कौन था? हमारा ही तो भाई बहन भतीजा था। तो अंग्रेज जब हमारे ऊपर अत्याचार करवाते थे वो अपनी सेना लेके थोड़ी आते थे, हमारे ही लोगों को किराए पर रखते थे। हमने ही नौकरों को तवज्जो देनी शुरू करी। नौकर तो नौकर होता है भैया जी, जो कलेक्टर होता है ना वो जिले का सबसे बड़ा नौकर होता है, लेकिन पब्लिक के अंदर क्या मैसेज गया, वो जिले का मालक होता है, मालक नहीं होता, जिले का सबसे बड़ा नौकर होता है वो। एसपी जो है वो सबसे बड़ा अधिकारी नहीं होता, सबसे बड़ा नौकर है जिले का।
उसको बताना पड़ेगा कि तेरी तनख्वाह, तेरा घर हमारे पैसे से चलता है, और जिस दिन हमारे को गांव में पुलिस की जरूरत पड़नी बंद हो गई उस दिन अधिकारियों को कौन पूछेगा? क्यों जी, कौन पूछेगा बताओ? कौन पूछता है फिर? निकल बाहर। हमारे यहां ऐसे लोग हैं, ट्राइबल लोग हैं, जिनके ट्राइब में जाने के लिए एसपी को, डीएम को, डीसी को परमिशन लेनी पड़ती है। पहले कमेटी को फोन करते हैं, तीन चार लोगों की कमेटी बनाई हुई है गांव ने मिलके कि जी आपके गांव में आना, फलानी चक्कर में बात करना है। नहीं करनी बात हमने, जाओ आप आधार कार्ड रिजेक्ट कर दो, आधार से जितनी चीजें जुड़ी हुई है उनको रिजेक्ट करना स्टार्ट करो। सबसे पहले क्या जुड़ा हुआ है? पैसा जुड़ा हुआ है ना। पैसे का अल्टरनेट नहीं ढूंढ सकते क्या हम? गांव मिलके बात करेगा ना, हमारे पास सब कुछ है। चौदह साल का बच्चा अपना तौलिया बना सकता है, अपनी पैंट बना सकता है, अपना कुर्ता बना सकता है, अपना मकान बना सकता है, अपने खाने का सामान बना सकता है, अपना खेत में अनाज उगा सकता है, अपनी जमीन पड़ी ऐसी तैसी कराओ ना, एक पैसा नहीं देना किसी को, एक इंच जमीन नहीं जाने देनी अपनी। तो जल, जंगल, जमीन और जानवर, इन चार चीजों पे फैसले लेने का अधिकार होना चाहिए गांव का। यह तो हमारी पहली लड़ाई।
जिंदर जी मैं ऐसे करते हैं, चाबी चाह लगा हुआ है ना तो लोग फ्रेश हो जाएंगे। बहुत बढ़िया बात है, फिर जारी रखेंगे इसको।
दूसरी लड़ाई
ਦੁਬਾਰਾ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਗੱਲ, ਚੱਲਣ ਦੇ।
चलो तो फ्लो है।
ना ना दूसरा बस करते हैं जल्दी। दूसरी लड़ाई हमारी क्या है? शिक्षा, स्वास्थ्य, न्याय, राजनीति और खेती। ये पांच चीजें आपको जीवन जीने के लिए चाहिए। शिक्षा, स्वास्थ्य, न्याय, राजनीति और खेती, इन पांच चीजों में से पूंजीवाद निकाल दो, पैसा निकाल दो। शिक्षा जो है ना वो पैसे से नहीं मिलेगी, चाहे दिल्ली पढ़ाए कोई, चाहे गांव में पढ़ाए कोई, चाहे बंबई पढ़ाए कोई। दिल्ली वाले की पढ़ाई और गांव वाले की पढ़ाई बराबर होनी चाहिए। अगर आप नहीं करते तो तुम्हारी पढ़ाई चाहिए नहीं, हमको नहीं चाहिए, क्योंकि शिक्षा अगर पैसे से तोली जाएगी तो केवल अमीरों के बच्चों को ही शिक्षा मिलेगी साहब, ठीक है। अगर स्वास्थ्य पैसे से तोला जाएगा तो केवल अमीरों को इलाज कराना पड़ेगा, गरीब आदमी को आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए लाइन में लगना पड़ेगा, और वो भी थोड़े दिनों में खत्म हो जाता है। एक बार दाखिल हुए सब खत्म, साफ। न्याय अगर पैसे से तोला जाएगा तो जज को, वकील को, पूछे पैसे, पुलिस वाले को पैसा देने के लिए गरीब आदमी के पास पैसा नहीं है जी, फिर न्याय सिर्फ अमीरों को मिलेगा। अगर राजनीति में पैसे को तवज्जो दी जाएगी तो केवल अमीर लोग ही राजनीति करेंगे, और वो केवल उन पॉलिटिशियंस उन्हीं के लिए करेंगे, पूंजीपतियों के लिए। और खेती में अगर पूंजीवाद निकाल सकते हैं, अगर खेती में से पूंजीवाद निकाल दिया तो किसान अपने डंगर, अपनी गाय को दोबारा से वापस घर में ला सकता है। जिस घर में गाय आ गई वो घर बच जाएगा।
जिस गांव ने गाय बीज बचाना शुरू कर दिया वो बच जाएगा। बीज बचाना बहुत जरूरी है, खेत का भी, डंगर का भी, आदमी का भी। और ये बीज बचाने का एकमात्र तरीका है, मशीन निकालनी पड़ेगी घर से बाहर, क्योंकि जितना आदमी खाली रहता है उतना आदमी खाली हो जाता है, जितना आदमी मेहनत करता है उतना आदमी अंदर से भरता है। तो बीज बचाने का रास्ता केवल मेहनत के रास्ते ही निकलता है, क्योंकि जितना आप ये देखो, ये जो मोबाइल है ना, ये कोई इस पॉकेट में डालता है तो ये सीधा सीधा स्पर्म काउंट खत्म करता है, सीधा सीधा नपुंसक करता है ये, अगर इस पॉकेट में डाल रहा है, पैंट की पॉकेट में। अगर ये मोबाइल यहां डल रहा है तो ये सीधा, क्योंकि ये ईएमएफ से चलता है, ये भी इलेक्ट्रिक सिग्नल से चलते हैं, ये सीधा सीधा अटैक कर रहा है, रोज कमजोर कर रहा है। अगर यहां चलता है तो यहां तो सारे न्यूरॉन्स हैं, सारा इलेक्ट्रिकल सिग्नल है, ये सारे सिग्नल को डिस्टर्ब करता है, अंदर के सिग्नल्स को यहां पे लगा हुआ, यानी ये मौत का घर है ये, समझ गए ना? तो जिस ये टाइम बॉम्ब है एक्चुअली, ये जब चाहे जब चाहे ब्लास्ट कर सकते हैं।
टाइम बम बम भी है इसमें।
अब तो वो डाल दिया ना अंदर, अब तो जहां मर्जी रख लो, वो बम ही है, चाहे यहाँ रख लो चाहे यहाँ रख लो।
सर जी मान लीजिए ये नहीं होता तो हम आपको कैसे मिलते?
अगर ये नहीं होता तो मेरी आपको जरूरत ही नहीं पड़ती, ये हालत ही नहीं आती। ये हालत लाने के लिए यही जिम्मेदार है। आपने टीवी देखा, ये मैं इसका इसकी खेल बताता हूं। 1950s के दौर में 47 के आसपास, 45 के आसपास सीआईए ने एक एक्सपेरिमेंट किया था और इस स्क्रीन को, स्क्रीन जो भी स्क्रीन है, उस स्क्रीन की टेक्नोलॉजी का नाम दिया था माइंड कंट्रोल डिवाइस, दिमाग को कंट्रोल करने की डिवाइस। और उस टाइम पर उन्होंने कुछ एक्सपेरिमेंट किए थे दूर बैठे लोगों को हिप्नोटाइज करने के, हिप्नोटाइज करने के एक्सपेरिमेंट थे, जिसमें टीवी चला करके, और कई जगह टीवी नहीं थी तो रेडियो चला करके उन लोगों को हिप्नोटाइज कर दे, क्योंकि आवाज से ही होते हैं, आंख बंद करो और हिप्नोटाइज होते रहो, उसमें देखने का कुछ सीन नहीं है, हिप्नोटाइज करते हैं। तो उसमें उन्होंने ये कह दिया कि जब मैं बोलूंगा, हिप्नोटिज्म खत्म होने का भी एक वर्ड होता है कि जब मैं ये शब्द बोलूंगा तो तुम इस हिप्नोटिज्म से बाहर आ जाओगे, सम्मोहन से। तो वो बाय चांस ऐसा होने से पहले कई जगह लाइट चली गई, तो वो लोग मरे मिले कुर्सी पर, सोफे पर ऐसे बैठे बैठे ही। मतलब ये इतना खतरनाक डिवाइस है, इसका नाम ही इस नाम से था कि जो ये सीधी जो ट्यूब बनती, पहले वो ट्यूब आती थी, उसका पूरा टेक्नोलॉजी को एक्सप्लेन किया उन्होंने उस डिवाइस के जब एक्सपेरिमेंट का जब वो ब्लूप्रिंट बाहर आता है, इसका जो स्क्रीन का जो रेट, जब जब भी हम इसको देखते हैं ना, हमेशा हमेशा हमारा माथा इसके स्ट्रेट में होता है। देखो आप अगर ऐसे करोगे तो भी, ऐसे करोगे तो हम गर्दन झुका लेते हैं, मतलब हमारा माथा डायरेक्ट यहां होता है। तो जो हमारी यहां पिट्यूटरी ग्लैंड है ना, जो जो सोचने समझने की क्षमता देती है, ये उसको डैमेज करता रहता है रेगुलरली। तो आप सोच समझने की क्षमता ही खत्म हो जाएगी, और जब आपकी सोचने समझने की क्षमता हो जाएगी खत्म, तो आप सही और गलत में निर्णय नहीं ले पाओगे। देखो हमारे पुरखों ने एक इंतजाम किया था, हमारे घर में डंगर पाले हुए हैं और जंगल बाहर है खेत गांव के, अब आपको डंगरों के लिए उठना ही पड़ेगा, क्योंकि वो सुबह तीन चार बजे छड़दम तारना स्टार्ट कर देंगे डंगर, तो आपको उठना ही पड़ेगा तीन चार बजे। उठ गए तो लेटरिन करने के लिए आपको बाहर जाना पड़ेगा। तो सुबह सैर वाला सीन खत्म हो गया। डॉक्टर साहब बैठे हुए हैं, ये बता देंगे कि सुबह तीन से लेके पांच तक का टाइम हमारा हार्ट और हमारे लंग्स सबसे ज्यादा एक्टिव होते हैं। जितने हार्ट अटैक होते हैं उसी टाइम पे होते हैं लगभग लगभग, जो रात में सोए हुए बंदों को होते हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा फास्ट पंपिंग वहां तब होती है। उस टाइम अगर आप ताजी हवा में हो और आप सो नहीं रहे हो तो आप कभी भी बीमार होने की स्थिति में नहीं आओगे। और उस टाइम पे केवल वो आदमी उठ सकता है जो तारों की छांव में सो रहा है या बाहर सो रहा है, जो एसी में नहीं है, और उस टाइम बॉडी का टेम्परेचर भी कम नहीं होना चाहिए, ये नियम है। तो अब इन्होंने क्या करता है, ये सबसे पहले इन्होंने आपको सुबह उठने वाले कल्चर खत्म करना है। तो पहले जंगल खत्म करना पड़ेगा, पहले जंगल खत्म करना पड़ेगा। आप बीमार नहीं होते थे क्योंकि आप दिन छिपने से पहले खा लेते हो और दिन छिपते ही आप सोना स्टार्ट कर देते हो। अपनी खाट जो है दिन छिपते ही छत पे चढ़नी स्टार्ट हो जाती थी, हमको याद है बिल्कुल। या जहां अगर ओस पड़ने का टाइम था तो ऐसी जगह रखते थे जहां ओस ना पड़े। तो हमने पूरा इंतजाम करा हुआ था। अब आपका लीवर फैटी है, शहर का सौ परसेंट आदमियों का लीवर फैटी है। लीवर फैटी होने का सिर्फ एक ही कारण होता है, लेट खाना खाना और लेट तक जागना, सिर्फ एक ही कारण। मतलब खान पान कैसा खाया उससे अलग जो कंसिस्टेंट कारण है वो एक ही है। तो शहर के हर आदमी को लेट खाने की आदत है, बाहर का खाने की आदत है और लेट तक जागने की आदत है। तो इन्होंने कल्चर क्या बनाया स्टार्टिंग में, टीवी दिया हमारे को गांव में एक आदमी को, किसको, इससे तीन चार टारगेट हल होते हैं। टीवी किसके घर आया आपने देखा हो तो, टीवी आया या तो अमीर आदमी था जो गांव का सबसे ज्यादा जमीन जिसके पास थी, या जो नौकरी पे था। सिर्फ दो आदमियों के घर पे टीवी आया, उनमें उन्हीं के घर टीवी आया। मतलब टीवी लाने के लिए आपको नौकरी पर होना चाहिए या जमीन होनी चाहिए, मतलब लालच बढ़ना स्टार्ट हुआ। फिर धीरे धीरे वो टीवी पे क्या किया उन्होंने, कुछ काम का नहीं आता था, सिर्फ काम की आती थी दो चीजें, एक चित्रहार और एक फिल्म। फिल्म आती थी शनिवार एतवार, बल्कि पहले एतवार को आती थी, बाद में दो दिन किया, पहले एक ही दिन आती थी इतवार को, और चित्रहार भी एक ही दिन आता था शुक्रवार को। बाद में चित्रहार बुधवार को और शुक्रवार को किया, और फिल्म शनिवार और एतवार करी, दो दिन कर दी पहले। अब जो चौबीस घंटे चलता है ना, वो पहले एक दिन था, और वो कब था याद है आपको? नौ बजे के बाद, जब सारा गांव सो चुकने का टाइम था, उन्होंने फिल्म का टाइम वो रखा नौ बजे के बाद, ताकि आपको बारह बजे तक जागने की आदत पड़नी शुरू हो। उस टीवी के बाद कौन आया? वीसीआर। वीसीआर लाने थे, वो कहते थे एक फिल्म लो या चार लो, बराबर रेट है। तो फिर हम चार लाते थे पैसा पूरा करने के चक्कर में। चार फिल्में आती थी तो पैसा पूरा करने के चक्कर में शाम को शुरू करते थे तो सुबह तक के पूरे बारह घंटे निकालते थे। आठ बजे चालू कर लो, आठ बजे दे के आएंगे।
ठीक है जी, रात भर वीसीआर देखते थे हम लोग, यानी पहली बार हमको रात भर जागने की आदत डली उन लोगों को जो लोग फिल्में देखते थे। फिल्मों के बारे में उधर स्कूल में पढ़ाया जा रहा है, जिस वक्त उधर सिनेमा आया है उस वक्त स्कूल में पढ़ाया जा रहा है सिनेमा समाज का आईना है। बचपन में सबने पढ़ी ना ये लाइन, सबने पढ़ी है क्योंकि पहली लाइन है, पहली लाइन सबको याद रहती है। एक बार एक गरीब किसान था, है ना, <laughs> मतलब किसान का मतलब वो पिज्जा नहीं खा सकता। <laughs> समझ गए जी बात। अब क्या होता है, इसमें दो बूंद अमृत धारा की डाल दियो, भर के लिया। <laughs> अब क्या होता है जी, वो लेट तक जागने की आदत पड़ गई, फिल्म फिर दो दिन कर दी, फिर उसमें जो जो टेस्ट बनता चला गया उस टेस्ट के हिसाब से चीजें ऐड करते चले गए, और फिर आज के टाइम पर उन्होंने देख लिया कि ये आदमी को कंट्रोल करने का बढ़िया रास्ता है। कैसे? पहली बार अनाथ आश्रम का कॉन्सेप्ट टीवी में आया भाई साहब। जिस टाइम फिल्मों में अनाथ आश्रम था उस टाइम गांव में एक भी अनाथ बच्चा नहीं था। हमारे गांव में अनाथ बच्चे का कल्चर नहीं था। जिस टाइम पे विधवा को पेंशन मिलनी शुरू हुई एलआईसी से, उस टाइम पर विधवा को उधर दिखाया गया फिल्मों में, गांव में एक भी विधवा नहीं होती थी। हमारे यहां कोई विधवा थी जी? हमारे बुजुर्ग बता देंगे, एक भी लेडी विधवा नहीं होती थी। ना विधवा थी, ना कोई अनाथ था, ना कोई बुजुर्ग, ना कोई अनाथालय था, और ना ही कोई वृद्धाश्रम था। बूढ़ों को बैठने के लिए अलग जगह की जरूरत नहीं होती थी। बुजुर्गों का सबसे ज्यादा सम्मान होता था हमारे यहां पर। बुजुर्गों को पेंशन के लिए किसी ने नहीं पाला, लेकिन हमारे सिस्टम के अंदर डाला टीवी ने, टेलीविजन ने पैसा घुसाया हमारे परिवार के अंदर। टीवी ने ही बताया कि जब वो बलमा लड़की का रास्ता कैसे रोकना है, पांच लोगों ने लड़की को कैसे उठाना है, उसका रेप कैसे करना है, नाजायज बच्चा पैदा हो तो उसका क्या करना है, ये सब पहले टीवी में आया ना भाई साहब, आपके समाज में थोड़ी ना था ये। मतलब पहले पढ़ाया गया सिनेमा समाज का ही ना, लेकिन असलियत में उन्होंने सिनेमा में चलाया वो जो जैसा समाज बनाना चाहते थे। आज आपके छोटे छोटे बच्चों के कार्टून देखो, लड़का लड़के को किस कर रहा है, लड़की लड़की को किस कर रही है। ये जो डीएनए, सबसे पहले एकता कपूर को ठेका मिला समाज तोड़ने का, है ना, उसी ने बताया कि डीएनए टेस्ट करो बच्चा किसका है। वो उसके पति उसके साथ सेटिंग में है, उसकी सेटिंग उसके साथ है, उसकी सेटिंग में वो उसके घर जा रहा है, उसका बच्चा उसके घर पैदा हो रहा है, उसकी मां उसके साथ सेट, मतलब बच्चे के साथ मां सेट हो रही है, दोस्त के साथ उसकी बेटी सेट हो रही है, पता नहीं क्या हो रहा है। ये सारा गंद पहले टीवी में आया जनाब, उसमें नहीं आया। और अगर आपको इसकी टेस्टिंग करनी है तो मैं आपको इसकी टेस्टिंग करके दिखाता हूं। कमर सीधी करो दो मिनट के लिए, दो मिनट कमर सीधी करो। अभी आपको देखो टेस्टिंग करता हूं। आंख बंद करो जी, आंखें बंद, बिल्कुल आंखें बंद। इतनी कमाल की टेस्टिंग है, आपको मालूम पड़ जाएगा आपके बच्चों को आपने क्या देना है। आंखें बंद करो जी, आंख बंद करके जो मैं बोल रहा हूं सिर्फ मेरे शब्दों पर ध्यान देना है। शब्दों पर ध्यान देने के अलावा आपने कुछ नहीं करना है। अगर आपने कुछ किया तो समझो पापी लोग हो। देखो जी, आप बैठे हुए थे, अचानक से फोन आता है घर में कि घर वालों की लड़ाई हो गई है। आंखें बंद करो जी, आंखें बंद, आंखें बंद, आंखें बंद। काम बताऊंगा का बाद में क्या करना है। आंखें बंद करके सोचो जी, जो मैं बोल रहा हूं सुनो बस, खाली सोचना कुछ नहीं, सुनना सुनना खाली। आपको खबर मिली कि आपके घर वालों की लड़ाई हो गई है, पड़ोसियों के साथ लड़ाई हो गई है, और लड़ाई गाली गलौज से बढ़कर अब जो है, जब आप पहुंचते हो तो आप देखते हो कि लड़ाई जो है गाली गलौज से बढ़कर अब हिंसक होने वाली है। आपके घर का जो सदस्य लड़ रहा है वो पास में पड़ा कोई हथियार उठा करके सामने वाले को मार देता है। सामने वाला भी कुछ ना कुछ हथियार मारता है, दोनों लहूलुहान हैं। इतनी देर में बाकी पूरा परिवार लड़ने की तैयारी कर रहा है, तो आपकी नींद खुल जाती है। अब आंखें खोल लो, खोल लीजिए आपने आंखें। अच्छा, आप एक बात बताओ, आप में से किस किस ने यह सोचा कि घर में जो लड़ने वाला है वो मेरा छोटा भाई है, बड़ा भाई है? हाथ उठा के बताओ। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। छह लोगों ने सोचा। मैंने तो भाई का नाम नहीं लिया था। पत्नी लड़ रही है, ये किस किस ने सोचा कि यार मेरी घरवाली? एक, दो, ठीक है। मेरी बहन या मेरी मां लड़ रही है पड़ोसन से, एक, दो। अच्छा, लेफ्ट वाले पड़ोसी से लड़ाई हो रही है, खब्बे वाले पड़ोसी से, पहले वाले से, एक। राइट वाले से हो रही है, ये कौन कौन थे यार? या तो यार लेफ्ट वाले थे, यार दिमाग में सोचोगे ना पड़ोसी कौन था, सामने वाले पड़ोसी से कौन कौन सोच रहा था? आप अपना बताओ ना, आप जो आप आपने जिस भी कैटेगरी में आप पढ़ते हो बताओ जरा एक बारी, मैं आप देखना इसका कमाल देखना इस बातचीत का। कौन कौन थे जो लेफ्ट वाले पड़ोसी के साथ लड़ रहे थे जिनके घर वाले? हाथ जाए पूरा उठा लो यार। राइट वाले, सामने वाले, पीछे वाले, पीछे वाले पड़ोसी और पीछे वाले भी देखो।
पहले लेफ्ट वाला सोचा था, वो अच्छा बंदा नहीं, वो नहीं कर सकता, इसलिए सामने वाला
<laughs> राइट वाला राइट ले लिया, ठीक है जी, सामने वाला ले लिया बंदा खराब। अच्छा, जब हिंसक होने लगी लड़ाई तो किस किसने सोचा डंडा ठा के मारा? एक, दो, तीन। किसने सोचा गंडासा मारा? तीन। किसने सोचा बंदूक मारी? एक, दो। किसने सोचा वहां ईंट मारी ठा के? एक। देखो ना, अब आप ये सोचो, किस किसने किसी ने लड़ते हुए उन दोनों बंदों की जो भी लड़ रहे थे ड्रेस भी डिजाइन करी दिमाग में। कोई एक बंदा है ऐसा जिसने सोचा कि ऐसा कपड़ा पहन रखा होगा और ब्लड लगा, जब खून आए तो सारे कपड़े धस गए। ये राजी एक देखो दो जने वो। अब आप सोचो, मैंने ऐसी बातें कुछ नहीं बोली जो आपने इमेजिन कर ली है कि नहीं? किताब में और कहानी में यह ताकत होती है कि वो आपकी इमेजिनेशन पावर को बढ़ाती है। आप कैसा कैरेक्टर बन सकते हो बड़े होकर के, आप वैसा डिजाइन कर सकते हो और वैसी कहानियां बता सकते हो कि आपका जीवन कैसे जाएगा। आपने वो लड़ते हुए देखा है अपना परिवार का बंदा जिसको आपने सोचा है, वो कैसे कैसे लड़ता है यह भी देखा है आपने। आपको मालूम है कौन लड़ सकता है मेरे घर में, और भाई ने बताया कि पड़ोसी कौन सा लड़ सकता है, यह भी आपने सोचा।
बड़ी मुश्किल से लड़वाया मैंने, नहीं रहा था कोई भी।
<laughs> समझे ना जी? मेरा कहने का मतलब अब यह है, अब आप सामने देखो स्क्रीन पे, इधर जो है वो एक हीरो गुंडे को या पड़ोसी पड़ोसी को मार रहा है, और वो कौन सा हथियार मार रहा है वो दिखेगा अगर स्क्रीन पे, आप अपनी अकल लगाओगे क्या? तो सामने दिख रहा होते हुए कौन किसको कैसे मार रहा है, तो आप क्यों लगाओगे अपना दिमाग? तो दिमाग को ब्लॉक करने का काम यह करता है जी। इसका काम यह है कि आपकी सोचने की, समझने की, इमेजिनेशन की, सृजनात्मकता, क्रिएटिविटी सब कुछ खत्म कर दी जाए।
ये पानी
हाँ देख लेना एक बार, दो बूंद डाल देना, चेक कर लेना पहले अमृत धारा ये क्या, कहीं कुछ और ही पिला दो। <laughs> फिर कहते बंदा मार दिया साजिशन। <laughs> ये सरकार का आदमी था।
ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਚੈੱਕ, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਓ, ਆਪ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਓ।
<laughs> ना कोई गल पता है इनको सारा, इसी कैटेगरी के है ये।
आ गई स्मेल,
हाँ, पता लग आ जाएगी।
स्मेल आ गई यहीं पर ही।
ठीक है जी, समझे बात आप कि ये चीज क्या करती है। अब आपको दूसरी कहानी, दूसरी बात बताता हूं। मोबाइल जब आप देखते हो, कोई भी स्क्रीन, लैपटॉप, कंप्यूटर या कोई भी, आप सबने फिल्म तो देखी होगी जो होते दो तीन घंटे के अपने मोबाइल में, किस किस ने देखी? हाथ खड़ा करो। अच्छा, अब मेरी बात से कौन कौन सहमत है कि जब आप दो तीन घंटे अपने मोबाइल पर फिल्म देख लेते हो तो उसके बाद कुछ भी काम करने का मन नहीं करता? कोई सहमत है ऐसा? सारे सहमत है जिन्होंने भी देखा है, है ना? मतलब आपका दिमाग ऑटोमेटिकल ऐसा हो जाता है जैसे किसी से बात करने का मन नहीं है यार, अब आराम से या तो सोने दो यार, या फिर ऐसा करके सुस्त हो जाएंगे हम ऑटोमेटिकली। अगली बार आपको वैसी ही फिल्म ढूंढ, फिर आप फिल्म ढूंढते यार कौन सी देखें जिसमें मजा आए, पहले तो किसी में भी आ जाएगा, फिर वैसी वैसी ढूंढेंगे जिसमें मजा आए, फिर मजा आना बीच में देख के बंद करना है इसमें नहीं, फिर कोई और देखो ना यार या नहीं, फिर कोई और देखो। इस तरह करके अब आपका जो कंसंट्रेशन स्पैम है, जो नए बच्चे हैं वो इंस्टा पे मात्र दो या तीस या चालीस सेकंड में ही बोर हो जाते हैं। आगे चलो यार, स्क्रॉल करो, है ना? आपका कंसंट्रेशन स्पैम, जहां हम लोग, आपके वाले लोग एक एक नॉवल को एक सिटिंग में पढ़ते थे, कौन कौन है है ना? एक सिटिंग में मतलब किताब शुरू कर दी तो खत्म करके उठना भाई अपनी, चाहे किसी की हो, जासूसी हो, चाहे प्रेम कथा हो, चाहे जो मर्जी हो। वहां वो लोग अब 30-30 सेकंड के कंसंट्रेशन स्पैम पे आ गए हैं, क्योंकि जब भी हम कोई ऐसा काम करते हैं ना जो हमने फिनिश, जैसे अब आप यहां आए हो, अगर यहां से आपको लगेगा कि यार अच्छी नॉलेज मिली और मेरे को लगेगा यार बंदों से मैं कनेक्ट हो गया, तो मेरे को आनंद आएगा। जब भी हम कोई फीलिंग ऑफ अकम्प्लिशमेंट आएगी कि अच्छा काम किया मैंने, उससे डोपामिन रिलीज होता है। यहां जब डोपामिन रिलीज होता है तो आनंद आता है। मां जब अपने बच्चे को दूध पिलाती है डोपामिन रिलीज होता है। जब प्रेमिका को हम चिट्ठी लिखते हैं डोपामिन रिलीज होता है। जब हम किसी अपनी प्रेमिका के बारे में सोचते हैं वो जो फीलिंग आती है। जब हम प्रेम करते हैं, जब हम किसी की मदद करते हैं, जब हम फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं, जब हम कुछ भी ऐसा करते हैं जो शरीर का काम होता है, जब हम ऐसे काम में डोपामिन रिलीज होता है। बच्चा जब मोबाइल पे गेम खेलता है और उसके पचास हजार पॉइंट बन जाते हैं, मजा आता है उसको। फिर उसको पचपन बनाने पड़ते हैं अगली बार डोपामिन रिलीज करने के लिए, फिर उसको एक लाख बनाने पड़ते हैं, फिर अगली बार उसको दो लाख करने, फिर उसको दस लाख, फिर वो नहीं बनते हैं, फिर उसको मजा नहीं आता। फिर एक फिल्म में आता, फिर दो फिल्मों से, फिर तीन फिल्मों से देख देख के जब आप थक हो जाते हो, डोपामिन रिलीज होना बंद हो जाता है। ना गेम से होता ना मोबाइल से होता। उस दिन आपको आनंद के लिए नशे की जरूरत पड़ेगी। यह असल में आपके बच्चों को नशे की तरफ ले जाने के लिए पहला स्टेप है। और इसीलिए सरकार आपके बच्चे के लिए मास्टर प्रोवाइड नहीं करेगी, लेकिन टैबलेट फ्री देगी, ये आपको मोबाइल फ्री देगी। मोबाइल के लिए सारी टेक्नोलॉजी आपको फ्री देगी, लेकिन आपके बच्चे के लिए किताबें नहीं देगी। इसलिए ये पूरा डिजाइंड स्ट्रक्चर है। तो ये जो आप ये नहीं होता तो ये पूरी बर्बादी भी नहीं होती। पूरी बर्बादी को अमली जामा पहनाने के लिए, आपके गांव में रेप कल्चर लाने के लिए, बाजार लाने के लिए, सुष्मिता सेन और ऐश्वर्या राय को मिस वर्ल्ड इसलिए बनाया गया ताकि हमारी औरतें लाली पाउडर लगाना स्टार्ट करें, ताकि वो कबाड़ शुरू करें, शुरू है ना, उनका केमिकल लाएंगे, पहले होठों पर लाएंगे, फिर चाटती रहेंगी उसी को। हम्म मतलब बाजार बनाया उन्होंने, टेलीविजन ने बाजार बनाया मां बाप के रिश्ते को, त्योहार को टेलीविजन ने बाजार बनाया, भाई बहन के रिश्ते को, रक्षाबंधन को टेलीविजन ने बाजार बनाया, पति पत्नी के रिश्ते को टेलीविजन ने बाजार बनाया। टीवी ना हो तो यह बाजार ही ना हो भाई साहब। और अगर ये नहीं होता और बाजार नहीं होता तो मैं यहां आपको बाजार के खिलाफ, बाजार के खिलाफ ही खड़ा हूं मैं।
बिल्कुल ठीक है।
तो यही है मेरी, इस ये नहीं होता तो मेरी जरूरत नहीं होती।
इसलिए आपको यह भी निकालना है गांव से बाहर, अपने बच्चे की जिंदगी से बाहर। इसलिए आपको रेडिएशन फ्री गांव भी करना है, टेंशन फ्री गांव भी करना है, जहर मुक्त दिमाग करना है, जहर मुक्त गांव करना है, जहर मुक्त खेत करना है, जहर मुक्त घर करना है। घर के अंदर इतना जहर भरा हुआ है, टेलीविजन ने भरा भाई साहब। जिस दिन से एकता कपूर ने दिखाया कि सास और ननंद मिलके भाभी के खिलाफ, बहू के खिलाफ षड्यंत्र रच रहे हैं, तब से हमारी लड़कियों ने कहना शुरू कर दिया, मैं पिंड नहीं रहना, मैं तो मैं तो शहर रहना, और मैं ज्वाइंट फैमिली च नहीं रहना, मैं तो फिर कल्ला ही रहना है। शादी होते ही अलग होने का
ਸਕੂਲਾਂ ਚੋਂ ਕਿਵੇਂ ਕੱਢਾਂਗੇ ਹੁਣ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਟੈਬਲੇਟ ਵਾੜਤੇ।
कट देंगे जी। हरियाणा में गांव ने इकट्ठा होकर ग्राम सभा ने मीटिंग करके सारे टैबलेट फेंक दिए। एक दिन देखो, जिस दिन हमारे को यह यकीन हो गया कि ये जहरीला तत्व है, सारा गांव लाके जिस दिन बच्चों के सामने खड़ा होकर के इनकी होली जलाएगा, उस दिन देखना आप। भाई नास का घर है, चाहे पैसे लगा के लगा दिया हो, जब यह पता लग गया कि आपका बच्चा इसके बाद नशेड़ी होने वाला है, तो क्या आप तब भी रखोगे इसको? भाई मैंने अपने बच्चों को, मैं बताता हूं, मेरा बच्चा बारहवीं क्लास में पढ़ता है जी, मैंने उसको एक बात बोली हुई है, एक तरफ जहर की पुड़िया है और एक तरफ मोबाइल है, तो बेटा जहर की पुड़िया खा लियो, मेरे से पूछने की जरूरत नहीं है, क्योंकि तू मोबाइल उठा लेगा तो आखिर में जहर की पुड़िया तक ही जाना तेरे को, कंफर्म है, ये तय है। कोई कोई दिमाग में if and but की जरूरत ही नहीं है भाई साहब, कुछ कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं, तय, ये डिजाइंड है स्ट्रक्चर। आपको जैसा बनाना चाहते हैं वैसा ही करते हैं वो लोग। तो अभी आपको क्या करना है, जो मैं आपको बता रहा हूं कि शिक्षा, स्वास्थ्य, न्याय, राजनीति। अच्छा सोचो आप, अगर गांव को हमने यह कह दिया कि तुम्हारा कर्जा हम उतारेंगे, व्यवस्था हम आपको बनाने का तरीका देंगे, अपने गांव की न्याय व्यवस्था, शिक्षा व्यवस्था, रोजगार व्यवस्था तो चालू कर लो, बैठ के चर्चा करने लग जाओ। आज बैठ के चर्चा करो, चार दिन में समझ आ जाएगा, चालीस दिन में आ जाएगा, चार साल में आ जाएगा, चालीस साल में आ जाएगा, जिमें मर्जी हो जाए। अपने गांव बर्बाद करने में भाई साहब पचास साल इंतजार किया इन लोगों ने। पहली बार पेस्टिसाइड उन्नीस सौ सत्तर में रॉकफेलर फाउंडेशन ने रिकमेंड किए थे। हरित क्रांति के नाम पे जो जहर पहली बार डलना शुरू हुआ ना, तो चौवन साल हो गए उस कहानी को, चौवन साल लगे यहां बर्बादी तक आने में। तो अगर अगले बीस तीस साल लगा करके हम अपने समाज को बचाने की लड़ाई शुरू करें तो कोई महंगा सौदा है क्या? महंगा नहीं है जी भाई साहब, क्योंकि ये लड़ाई ऐसे नहीं होता कि इलेक्शन में चौबीस में इलेक्शन जीत जाओगे आप बचा लोगे अपनी पीढ़ी को, संभव ही नहीं है भाई साहब। व्यवस्था बना रखी है उन लोगों ने, जो भी बैठेगा यही काम करेगा। ये भगवंत मान के ऊपर कितना भरोसा जताया पंजाब की जनता ने, ये क्या कर रहा है? वो जो गांव में क्लिनिक बना रहा है उनमें सबका मेडिकल डाटा दे रहा है डब्ल्यू एच ओ को, सबका, किस किस को कौन से कौन से इंजेक्शन कैसे लग रहे हैं, किसका क्या क्या जुगाड़ कर रहा है, सब वही कर रहा है वो।
स्कूलों में क्या कर रहा है वो? इलेक्ट टेबलेट ही तो बांट रहा है, पंजाब का तो नाश करना है, और आप ही के आदमी से करवाएंगे। पुलिस वाला आपका, आशा वर्कर आपकी, सब आप ही के आदमी। कबीलिया इलाकों की बताता हूं, मैं जब छत्तीसगढ़ में गया, झारखंड में गया, वहां गया, आज से पांच सात साल पहले गया, उन्होंने क्या किया, पंजा मिनट उन्होंने क्या किया मालूम है? गांव में घुसने के लिए ना उनके पास आधार कार्ड, ना कबीले वालों के पास बैंक अकाउंट, ना उनको तुम्हारे पैसे से लेना। अपनी मछली पालते हैं, अपने डंगर पालते हैं, अपना काम करते हैं, अपने खेत में उगाते हैं, जो उग गया उग गया, अनाज नहीं हुआ उस साल, बारिश नहीं हुई तो अपना मछली पाली रखी है, जैसा जैसा करके अपना वो मस्त जिंदगी काट रहे हैं। ना आपकी शिक्षा चाहिए उनको, ना आपका रोजगार। हर आदमी के पास काम है, हर आदमी के पास हुनर है, सर्वाइवल की स्किल है। डंगर आ जाए, जानवर आ जाए, सांप आ जाए, बिच्छू आ जाए, शेर आ जाए, कोई आ जाए, सबसे लड़ना आता है। बाहर का आ जाए, इधर वाले ये वैक्सीन लगाने पहुंचे तो तीर भाले लेके खड़े हो गए, आ जाओ सालो। अब डीसी की औकात नहीं, अब पंगा पड़ गया कि यार ये तो मानते नहीं, ये तो समझते नहीं। एनजीओ भेजा उन्होंने, एनजीओ वाले गए, पैसा दे के एनजीओ वालों को, और उधर घुसा। उधर जाके अब गांव में एक दो तो लालची मिल ही जाता है। जब अपना जमींदार जो है ना, खेती करने वाला किसान, जब ये कहता था कि जमीन मेरी मां है और मैं इसको बेचूंगा नहीं, उस टाइम पे भी गांव में जमीन बेचने वाले लोग थे जिनको पैसे का लालच था। उन्होंने ही तो रेट बढ़ाने चालू करे ना, उन्हीं की मदद से ही उन्हीं को दलाल बनाया, उन्हीं को प्रॉफिट दिया कि तू पांच लाख में मेरे को दे एक एकड़, चार, तू जितने मर्जी ले। तो उसने सेट कर लिया भाई जी को कि तू चार लाख में दे, तेरा दो एकड़ का रेट है, तो दो लाख का रेट है, चार लाख में दे और मैं महाराष्ट्र में जाके सौ एकड़ खरीद लियो। ऐसा लालच दिया ना कि यार रेट तो दो लाख का है, तो इधर इतना ले, तो अपन सर, अपने लोगों ने, सरदारों ने तो खूब किया, इधर महंगी बेच करके कहीं जाके सस्ती ले ली, वहां जाके ज्यादा जमीन बना ली, खूब हुआ ना जी अपना विस्थापन। क्योंकि जड़ से काटना आदमी को जरूरी है ना। आदमी लड़ने ला, आप जैसे ही गांव से शहर आओगे आप शरणार्थी बन जाओगे, और शरणार्थी का कोई अधिकार नहीं होता। जो आपकी प्रोटेक्शन करेगा वो आपका गांव, आपका नेटिव प्लेस करेगा। इसलिए आपके नेटिव प्लेस से आपको उठाना जरूरी है। पहला काम, आपके बच्चे को पढ़ने के लिए बाहर जाना चाहिए, नौकरी के लिए बाहर जाना चाहिए, विस्थापन शहर में होना चाहिए। नाइनटी, ये डंकल प्रस्ताव की बात बता रहा हूं मैं, नब्बे के दशक में, कि शहरीकरण करना है, गांव में से किसान को खेती करने से हटाना है, टारगेट है पूरा। और जिस टाइम पे प्रोग्रेसिव फार्मिंग की रिपोर्ट है नीति आयोग की, जिसमें बिल गेट्स को पद्मश्री दिया गया था, उस रिपोर्ट में लिखा हुआ है कि हम दो हज़ार बाईस तक पचास परसेंट किसानों को खेती से मिटा देंगे, और किसान की आमदनी दुगनी, क्योंकि जमीन तो उतनी है, उतनी जमीन पे उतनी आमदनी, आधे किसानों की तो डबल दोगुनी हो गया। <laughs> क्या गेम प्लानिंग में दस्तावेज ऑफिशियल है जो मैं बात कर रहा हूं। तो जी क्या करता है, क्या बता रहा था मैं, इससे पहले कौन सी बता रहा था? हाँ, कबीले इलाके में उधर जो ट्राइबल लोग, उन्होंने क्या किया, एनजीओ वाले को पैसा दिया, एनजीओ वाला कबीले में गया, वहां जाके एक लालची आदमी को पकड़ा जो थोड़ा सा ड्रेस, देखो लालची आदमी के अलग ही भाव भाव होते हैं, ब्रांडेड चीजें पहनता है, साफ सुथरा रहता है, चमका रहता है, बाल बिल्कुल टेढ़े नहीं होते उसके, और मतलब उसको उसकी जो अगर चाहे खच्चर रेडी भी होगी तो चिकनी पॉलिश मिलेगी, मतलब समझ गए ना। इसको पकड़ लो, ये अपने आप अपने समाज को तोड़ लेगा, अपने समाज के बर्बादी कर लेगा। पहचान करनी बड़ी आसान होती है इन लोगों के लिए। उन्हें एक बंदा पकड़ा, उसको बोला तेरे सारे बच्चे देखो इतनी दुनिया इतनी तरक्की कर गई और तुम लोग यहीं के यहीं रह गए, जंगली के जंगली। जंगली, गंवार, गामड़ी, ये तीन शब्द जो होने चाहिए गर्व का विषय। गंवार कौन? जिसने गांव को वर लिया। जंगली कौन? जो जंगल की सभ्यता को बचा के रखा, जो कुदरत के नियमों को बचा के रखा, वो जंगली है। समझे ना जी? उनको उन्होंने बुरा पेश किया, टीवी नहीं किया जी। पहले वो बच्चा क्या था, कॉलेज में था, उसका बापू मिलने आता है, वो बच्चा जो अपने दोस्त पूछते हैं ये कौन था, कुछ नहीं हमारे घर का नौकर था। याद है ना डायलॉग, सबको याद है, क्योंकि वो उसके कपड़े जो थे कुर्ता पजामे में था बापू ना, तो वो बच्चा जो है वो शर्मा रहा है कि मेरे मैले कपड़े वाला बापू को बापू कहूंगा तो मेरे बच्चे क्या सोचेंगे। वो दिमाग में डाला ना हमारे बच्चों के वो डायलॉग, सब हमारे सबको मालूम है, इसलिए हमने कपड़े बदल दिए अपने। ये, ये छोड़ो यार कुर्ता धोती कुर्ते वाले कपड़े बदलो और वो पहनो जो शहर वाला पहनता है, जो अपने बच्चे के जहां हमारा बच्चा सेट होता होगा। <laughs> हो क्या खेल खेला, बिल्कुल एक एक चीज पे जाओगे ना जब डिटेल में, हम लोग तीन दिन की ट्रेनिंग करते हैं तो वो सारी चीजें कनेक्ट करते हैं। तो उन्होंने कबीले के लोगों ने क्या किया मालूम है कि उन्होंने तीन चार लोगों ने अपने बच्चे भेजने शुरू कर दिए एनजीओ के पास पढ़ने के लिए कि हम फ्री पढ़ा रहे हैं, एनजीओ को पैसा तो उधर से मिल रहा है, वो फ्री पढ़ा रहे हैं। पढ़ाते पढ़ाते उनको फिर कहा अरे तुम्हारी बेटी बहुत इंटेलिजेंट है, इसको सब कुछ याद हो जाता है, इसके लिए तो दिल्ली में कोचिंग करवाते हैं। अब दिल्ली में कोचिंग करवा दी। अब कमाल की बात यह है, जो एससी है और जो एसटी है, एससी और एसटी समाज की धुरी होते हैं। एससी और एसटी को अगर इनके लोगों को तंत्र में घुसा दिया जाए तो इनको तोड़ना आसान है। इनको ये यकीन दिला दिया कि किसान ने तुम्हारी, तुम्हारा हक मारा इतने साल और तुम, तुम्हारे को ये आगे नहीं बढ़ने देते, तो तुमको रिजर्वेशन देते हैं हम। एसटी का रिजर्वेशन ऐसा है, अगर जितने भी बच्चे एसटी वाले फॉर्म भरेंगे सबका सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि एसटी कम फॉर्म भरते हैं, वो जाते ही नहीं। कबीले का लोग कौन आता है? कबीला ही कोई नहीं आता। शेड्यूल ट्राइब जो है ना, वो शेड्यूल ट्राइब कोई नहीं आता फार्म भरने, क्योंकि उनको नहीं चाहिए तुम्हारी नौकरी है।
ਇੱਥੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਲੂਟ ਐਸੀ ਚਾਹੀਦੇ ਇੱਥੇ ਸਲੂਟ ਸਲੂਟ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਰੇ।
मैं आपको, मैं शेड्यूल ट्राइब की बता रहा हूं अभी फिलहाल। ऐसे ही एससीओ के साथ किया गया। पहले एससी भी नौकरी नहीं करता था, पहले एससी भी नहीं नौकरी करता था ना, पहले तो जमींदार भी नहीं करता था, जमींदार भी नौकरी को नीच बोलता था और खेती को उत्तम बोलता था।
ਐਸਸੀ ਦੇ ਕੋਟਾ ਵਾਲੇ।
अब
ਐਸਸੀ ਨੂੰ ਐਸਸੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਐਸੀ ਵੀ ਧੱਕੇ ਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ।
असली एससी तो धक्के ही खा रहे हैं, वो तो ऊपर मलाई खा रहे हैं जो उन्हीं के लोग हैं, मतलब अपने वाले भी उनके वाले भी, जिसका भी रिजर्वेशन है ना सिर्फ ऊपर वालों के ही खा रहे हैं, नीचे वाले तो सारे का ही एक ही हाल है। अब क्या होता है जी, एसटी बच्चा जब फॉर्म भरता है तो एक लग गई एसडीएम लड़की, एक लग गई फिर डीसी, कबीले की पहली डीसी कलेक्टर लगी है, ठीक। अब उससे दो साल पहले तो जब डीसी और बीआरओ जाता है वहां रोड बनाने के लिए, आर्मी के सामने भी वो तीर भाले लेके खड़े हैं कि आओ तुम रोड नहीं बनने देंगे, हमको पता ही है रोड बर्बादी का रास्ता है, हमको पता ही है तुम हमारा जंगल को खाली करके ले जाने के लिए ही बना रहे हो, ये हमको चाहिए नहीं भाई, कहीं शहर का जरूरत क्या है हमारे को, जरूरत ही नहीं थी। लेकिन वो अब क्या कह रहा है वो एनजीओ वाला आदमी, देखो कलेक्टर बन गई लड़की, अखबारों में छप रही है, टीवी में आ रही है। अब वो बेचारे गांव का आदमी को टीवी को बड़ी चीज मानते हैं ना,
असलियत मानते उसको।
शुरू में तो बहुत बड़ी चीज मानते थे, अब ये बड़ी चीज में आ गई है, इतनी फेमस हो गई है, पूरी दुनिया जानती है। अच्छा अपनी बेटी का स्वागत ऐसे करोगे कच्चे रस्तों से? हाँ भाई बात तो ठीक है। खुद सारे कबीले ने लग के सड़क बनाई अपनी बेटी के स्वागत के लिए, और ये एक्सपेरिमेंट कामयाब होते ही द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति बना दिया गया कि अब सारे जंगल खाने हैं, सारा, सारे जितने ट्राइब्स हैं सबको नाश करना है। जिस भी कौम का नाश करना होता है उस कौम का आदमी टॉप पोजीशन पे बिठाया जाता है। अगर आपको याद करना हो, पंजाब का नाश तब शुरू हुआ जब डॉक्टर मनमोहन सिंह वहां बैठ गए। समझ गए ना?
उससे पहले ज्ञानी जैल सिंह भी था।
हाँ, उससे मतलब स्टार्टिंग वही था, पहले वहां बिठाओ, उसके हाथ से करवाओ, अपने आदमी से।
थोड़ा ब्रेक दीजिए।
समझ आ गई जी कहानी, समझ रहे हो? ये सारी चीजें कनेक्टिंग बड़ी डॉट्स हैं। हम ये मान के चलिए कि अगर आपको ये बातें समझ में आती है और आपकी अगली पीढ़ी को समझ में आती है तो लड़ाई लंबी है, लेकिन ये जीती जाएगी गांव से, खेत से, रसोई से, अपने, अपनी पंचायत से। ये लड़ाई बाहर नहीं जीती जाएगी। और इसलिए जागृति सबसे पहला रास्ता है। जागृति के लिए अपने को निकलना पड़ेगा, पावे एक घंटा निकलो, पावे आधा घंटा निकलो, पावे पूरा दिन निकलो, या मेरी तरह दिन रात चौबीस घंटे निकलो, जैसे आपका मन मानता है, जो आपकी घर की व्यवस्थाएं हैं। क्योंकि मेरे को इतना पता है कि मेरे बच्चे के लिए पूरा समाज नशे के इंजेक्शन लिए खड़ा है, बंदूक लिए खड़ा है, खराब पूरा हो चुका है। मुझे अपने बच्चे के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी बचाने के लिए और उसको अच्छा समाज देने के लिए। आपको अगर लगता है तो आपको भी साथ आना पड़ेगा। हमने Janta Sarkar Morcha में इसीलिए एक प्रोविजन रखा है कि अगर आप Janta Sarkar Morcha से जुड़ते हो तो आपको अपनी आइडेंटिटी खोने की जरूरत नहीं है। आप अपने ही संगठन का विस्तार कीजिए, हमसे जो चाहिए वो ले लीजिए। भाई आप कोई किसान संगठन चलाते हो, आप जो भी चलाते हो, आप अपने लोगों को जागृत करने के लिए हमको बुलाइए और अपने साथ ही लोगों को जोड़िए। आपकी अपनी ही टीम हो, आपकी अपनी ही ग्रोथ हो, आप जो टारगेट अचीव करना चाहते हो, आप में से जिसको राजनीति करनी है राजनीति कर लीजिए, जिसको चुनाव लड़ना है चुनाव लड़ना है, जिसको बिजनेस करना है बिजनेस कर लीजिए, जिसको जो करना है कर लीजिए, पर अपने समाज को बचाने की लड़ाई साथ में लड़ लीजिए। अपन इतना ही है, हमको कोई ये नहीं कि इसलिए Janta Sarkar Morcha में कोई प्रधान नहीं है, कोई पद नहीं है, सिर्फ ये एक ऐसी चीज है कि आज हमारे पास अगर इक्यावन संगठन है और आप में से अगर तीन संगठन बैठे होंगे तो आज अपन चौवन हो जाएंगे, ठीक है ना। तो जिसमें से भी अगर पहले जो है एक के साथ कुछ होता था तो पचास संगठन लगते थे, आज चौवन हो गए तो तिरपन लगेंगे, सीधी सी बात है। किसी के साथ भी गलत होता है। तो ऐसी एक लड़ाई चलाने की मुहिम है ये। उन्नीस नवंबर की रैली है करनाल में। अगर पंजाब इसमें पार्टिसिपेट करता है तो ताकत हमारी कई गुना बढ़ेगी, कई गुना, आप ये मान के चलिए। और जोर शोर से लगना पड़ेगा, रास्ता कोई नहीं है। एक बार तो ऐलान करना ही पड़ेगा कि हमारे लोगों से छेड़ने की जरूरत नहीं है। कई सारी मुद्दे हैं जो वहीं ऐलान करेंगे हम, जो हम चाहते हैं कि वहीं से हों, जो पूरी तरह से हमारी आज़ादी के लिए होंगे। और बाईस तारीख को ये जो संडे आ रहा है, अभी तीन दिन के बाद में चंडीगढ़ में एक सेमिनार रखा है, parenting, education and career counselling, बच्चों को लेकर के। तो पेरेंट्स अगर वहां आते हैं, हम, मैं एक बता देता हूं, मैं पहला आदमी हूं इंडिया का जिसने इस चीज पे काम किया है कि मैं तीन साल की उम्र के बच्चे से लेकर किसी भी बच्चे को यह बता सकता हूं कि इस बच्चे के पास कैसा दिमाग है। तो मान लो आपके पूरे गांव को यह मालूम पड़ जाए कि हमारे बच्चों के पास क्या दिमाग है, ये खेती करने के लिए बना है, डंगरों के लिए बना है, साइंटिस्ट बनने के लिए बना है या इंजीनियर बनने के लिए बना है, तो हम उसको गांव में ही बना लेंगे ना, तैयार कर लेंगे। जो प्रोडक्शन के लिए बना है, बिजनेस के लिए बना, उद्योग के, जिसके लिए बना, हम वहीं तैयार कर लेंगे। तो पूरे गांव की शिक्षा ऐसी हो कि हर बच्चे को उसके टैलेंट के हिसाब से ही रोजगार मिले, ऐसी व्यवस्था कैसे बने, इसका आइडिया लोगों के दिमाग में जाए, इसलिए हम ये सेमिनार रख रहे हैं। पहले ये ट्रेनिंग जो होती थी, जैसे सेमिनार था, पहले मैं ये सेमिनार पेड करता था, असल में प्राइवेट स्कूलों के लिए करता था। मैं प्राइवेट स्कूल में एक सेमिनार करने का साढ़े तीन लाख रुपया लेता था, दो घंटे बोलने का। फिर बच्चे का टैलेंट बताना है तो डेढ़ लाख रुपए फीस है मेरी, ट्रेनिंग देनी है तो साढ़े दस लाख रुपए ट्रेनिंग का था। ये मैं पूरा मौज में रहता था। अब पांच लोगों से मिलो, पूरा महीना समाज के काम करो। लेकिन जब ये षड्यंत्र पता चलता है तो फिर समझ में आता है ये पैसा किसी काम आने वाला है नहीं, ये कागज का टुकड़ा है, पर्चियां छाप छाप के दे रखी हैं। इस पर्चियों के चक्कर में परिवार खराब कर लिए, समाज खराब कर लिया, भाईचारा खराब कर लिया। तो मेरे पास तो जी मैं अगर अपनी बताऊं, 2014 में लास्ट बैंकिंग यूज़ करनी शुरू करी थी अपन ने, तो बैंकिंग ही यूज़ नहीं करते अपन तो, ना कोई कैश डिपॉजिट है, ना ना अपने पास कोई बैंक में डिपॉजिट है, ना आधार कार्ड है, ना गैस का कनेक्शन है, ना एक इंच भी जगह अपने नाम, कोई कागज नहीं है। इसलिए सरकार जो आप कह रहे थे ना, इसलिए कोई कागज नहीं मिल रहा उनको, ठीक है। और लोग साथ हैं बहुत सारे, इसलिए भी डरते हैं। बस आपने क्या करना है, एक तो 22 तारीख संडे के लिए आप अपनी पत्नी को लेकर के ज़रूर आएं, क्योंकि बच्चों के पालने का काम माताओं का है। और अपने अपने सर्कल से अगर पाँच पाँच दस दस लोग ले आएंगे, क्योंकि ये मतलब आप बच्चों के नाम पर खड़े हो जाइए, आप खेती के नाम पर खड़े हो जाइए, आप गाय के नाम पे खड़े हो जाइए, आप संस्कृति के नाम पे खड़े हो जाइए, आप जिस पे खड़े हो जाइए आपको खड़ा होना पड़ेगा। आपको जो लाइन समझ में आती है, हेल्थ की समझ में आती है हेल्थ की खड़े हो जाइए, न्याय प्रणाली की आती है न्याय की, नशे की आती है नशे की, खड़े हो जाइए, अपना अपना हिस्सा निभाना शुरू कर दीजिए। इस उम्मीद में हम लोग 22 तारीख को सेमिनार कर रहे हैं। 22 को टैगोर थिएटर सेक्टर 18 चंडीगढ़ में आप सब लोग पहुंचिएगा, अपने परिवार समेत पहुंचिएगा और लोगों को भी बोलिएगा। एक एक आदमी अगर 10-10 आदमी बोल देगा तो मेरा भी थोड़ा सा वहां आवाज थोड़ी बुलंद होएगी और आपको पता चलेगा कि इस लड़ाई में हम सबको साथ देना पड़ेगा। आप लोग अभी बैठे थे, अभी चाय पानी आपके लिए तैयार है। आप बहुत बहुत धन्यवाद जी, जय हिंद।
आपके बाद अभी सभी बोलेंगे जी आप।